Hello everyone, welcome to the class guys. कैसे हैं आप सभी? मुझे उम्मीद है आप सभी बहुत बढ़िया होंगे, बढ़िया से पढ़ाई लिखाई कर रहे होंगे। और आज हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं Class 12 Physics का chapter 7 alternating current in just one shot. हर बार की तरह बस एक ही बात कहूंगा कि ये वन शॉट आपके इस चैप्टर को पूरी तरीके से खत्म कर देगा। अगर हम प्रीवियस ईयर्स का रिकॉर्ड देखें तो इस चैप्टर में से हमेशा कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस ज़्यादा पूछे जाते हैं। मतलब अगर आप इसके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस उठाएंगे तो आपको मिलेगा कि जिस बच्चे के कॉन्सेप्ट जितने स्ट्रांग होंगे बस उतना ही आसान होगा उसको क्वेश्चंस को सॉल्व करना। मतलब आप इसमें समझे कि ऐसे कोई बहुत रिजिड न्यूमेरिकल, ट्रिकी न्यूमेरिकल्स नहीं आते हैं। इस चैप्टर में से ऐसे क्वेश्चंस आते हैं कि जो बच्चा बढ़िया से चैप्टर को अच्छे से पढ़ चुका होगा वो बच्चा सभी क्वेश्चंस को कर देगा, है ना। मतलब आपको आ, मैं कहूँ केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन आएगा, असर्शन वाला क्वेश्चन आएगा 2 मार्क्स में, 3 मार्क्स में, तो वो ऐसा क्वेश्चन आएगा जो टोटली कॉन्सेप्चुअल बेस्ड हो, कॉन्सेप्ट बेस्ड हो, ठीक है। तो आज इस वीडियो को देखने के बाद वो सारे डाउट्स आपके क्लियर हो जाएंगे जो पहले आपको थे। पहली बार चैप्टर को देख रहे हो तो आज के बाद से आपको कोई भी डाउट नहीं रहेगा, ठीक है। अगर आप सभी चाहते हैं कि आपको बढ़िया बढ़िया से क्वेश्चन मिल जाए इस चैप्टर के प्रैक्टिस करने के लिए, तो इसके लिए आप हमारी जो बुक है डुकाट फिजिक्स क्वेश्चन बैंक, आप इसको परचेज कर सकते हैं। इसके अंदर हमने आपको बढ़िया से क्वेश्चन दिए इस चैप्टर में भी। तो अगर आप इस चैप्टर के अच्छे क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि पेपर में आपके वो क्वेश्चन आए जो आप पहले से उनको सॉल्व कर चुके हैं, तो इसके लिए आपको जो हमारी क्वेश्चन बैंक है इसको प्रैक्टिस करना चाहिए। इसको ऑर्डर करने के लिए जो लिंक है ये मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी है और पिंड कमेंट में, पहले कमेंट में भी मैंने आपको ये लिंक दे दी है, आप यहाँ से ऑर्डर कर सकते हैं, आपको डिस्काउंट भी मिल जाएगा। ओके, तो आप इस बुक के क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करेंगे तो आप पाएंगे कि आप बहुत अच्छा फिजिक्स में स्कोर कर रहे हैं। इस चैप्टर में भी हमने अच्छे खासे क्वेश्चंस दिए हुए हैं, चाहे वो केस स्टडी बेस्ड हो, असर्शन रीजनिंग हो, एमसीक्यू टाइप हो, 3 मार्क क्वेश्चन, 4 मार्क क्वेश्चन, सभी हमने इसके अंदर इंक्लूड करा है, ठीक है। चलिए, तो अगर आप चाहते हैं कि इस चैप्टर के आपको ईजिएस्ट वन शॉट नोट्स मिल जाएं तो इसके लिए आप हमारे और आपके प्यारे से Telegram channel Abhishek Sahu sir physics को भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर आप सभी के प्यार और सपोर्ट से 1,08,000 स्टूडेंट्स जुड़ चुके हैं। कितनी अच्छी बात है ना ये। तो आप भी यहाँ पर अभी जाकर के जुड़ जाओ। यहाँ पर आपको जो नोट्स हैं हर एक चैप्टर के, जो नोट्स हैं हर एक चैप्टर के और जो भी पीडीएफ कंटेंट होता है वो सारा का सारा मैं यहाँ पर आपको प्रोवाइड कराता रहता हूं। तो इतने सारे बच्चे अगर जुड़ चुके हैं तो आप भी ज़रूर से चैनल को ज्वाइन करें और जो है हमारे साथ अपने इस एग्जाम की सफलता की जर्नी में जुड़ जाएं। चलिए स्टार्ट करते हैं, चैप्टर की शुरुआत करते हैं।
तो देखते हैं जरा, सबसे पहले क्या है भाई, अभी तक हम पढ़ते थे इलेक्ट्रिक करंट, है ना, और इलेक्ट्रिक करंट में सिर्फ एक करंट था, डायरेक्ट करंट। लेकिन अब से हमारे साथ जुड़ने वाला है एक और करंट, मतलब Alternating Current. तो आसान भाषा में अगर आपसे कहूं तो याद रखिए कि जो करंट जो है इलेक्ट्रिक करंट, ये दो टाइप का होता है, एक है डायरेक्ट करंट और दूसरा है Alternating Current. अभी डायरेक्ट करंट क्या होता है, कैसा होता है, समझिए बात को। देखो एक्चुअल में क्या होता है कि अगर मैं कहूं कि डायरेक्ट करंट का सोर्स क्या है सर, तो सिंपल सी बात है, डायरेक्ट करंट जो है ये हमें बैटरी से मिलता है। जो हमारी बैटरी जो सेल होती है वहां से हमें डायरेक्ट करंट मिलता है। क्लियर है ना? अभी समझिए। और Alternating Current कहां से मिलता है, जैसे आप ये मान के चलें कि जो पावर प्लांट्स है जहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी बन रही है वहाँ पर Alternating Current अभी बनाया जा रहा है। जो जनरेटर जो घुमाए जा रहे हैं एसी जनरेटर, वहाँ से आपको Alternating Current मिल रहा है। फिर वो आता है हमारे पावर स्टेशंस पर, हाँ, फिर यहाँ से हमारी डीपी पर आएगा, डिस्ट्रीब्यूशन पैनल, Transformer तक, फिर जो है अपने घरों में आता है। तो आप ये मान के चलें कि Alternating Current का जो सोर्स है वो है Alternating Current generator, मतलब एसी जनरेटर, जिसको आज हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं। और डायरेक्ट करंट का जो सोर्स है वो है डीसी, डीसी जनरेटर भी आप कह सकते हैं और बैटरी भी आप कह सकते हैं। क्लियर है? ठीक ना, समझिए। तो देखो एसी और डीसी में क्या डिफरेंस होता है। बेसिकली जो बैटरी से जो करंट निकल रहा है वो डायरेक्ट करंट है। डायरेक्ट का मतलब वो नहीं होता कि आपने अपने घर के सामने से जो है लाइट डाल दी और मीटर का कनेक्शन नहीं लिया तो वो डायरेक्ट हो गया। हाँ, डायरेक्ट का मतलब क्या है यहाँ पे कि सीधा सीधा करंट। कैसा? सीधा सीधा करंट, ठीक है। और Alternating Current का मतलब क्या है? उल्टा सीधा करंट। समझते हैं, देखो जैसे मैं आपको बताता हूं, जैसे बैटरी हमारी एक डायरेक्ट करंट का एक कॉमन सोर्स है, क्लियर है। तो मान के चलिए ये हमने अगर यहाँ पर डीसी बैटरी लगा रखी है, मतलब बैटरी है तो डीसी होगी, तो अगर हमने यहाँ पे बैटरी लगा रखी है तो आप ये देखेंगे कि बैटरी से जो चार्जेस निकलते हैं वो चार्जेस सिर्फ एक डायरेक्शन में ऐसे फ्लो करते रहते हैं, वो एक डायरेक्शन में ऐसे फ्लो करते रहते हैं। बात समझ में आ रही है? तो बैटरी से जो चार्जेस निकल रहे हैं वो एक फिक्स डायरेक्शन में फ्लो करते रहते हैं। लेकिन अगर हमारे यहाँ पर यहाँ पर एसी जनरेटर का एक सोर्स लगा है, अगर हमारा हमारे पास कोई एसी सोर्स लगा है या कहूँ एसी जनरेटर लगा है, जैसे हमारे घरों में डायरेक्ट जो पावर स्टेशन से करंट आता है, तो हमारे घरों में आप किसी भी सर्किट में उंगली डाल देंगे जो कि आपको नहीं करना है, तो वो कैसा करंट अपन को लगेगा? वो एसी करंट अपन को लगेगा, ठीक है ना। ध्यान देना जरा। तो Alternating Current जो होता है, जो एसी सोर्स है, ये जो एसी सोर्स है, ये आप समझिए जरा कि इसके अंदर इससे जो करंट निकल रहा है वो करंट कैसा होता है। तो एक्चुअल में जो एसी सोर्स होता है वो क्या करता है कि जहां पर जो इलेक्ट्रॉन्स जो प्रेजेंट हैं उनको वहीं पर ऑसिलेट कराता है। मतलब आप ये समझिए कि डायरेक्ट करंट से इलेक्ट्रॉन्स या चार्जेस चल के जाते हैं, अपनी साइकिल को पूरा करते हैं। जबकि Alternating Current में क्या होता है, Alternating Current में इलेक्ट्रॉन जहां है वहीं रहता है, अपनी ही पोजीशन पे ऐसे ऑसिलेट करता है, एक बार यहां एक बार यहां, एक बार यहां, एक बार यहां, समझे? तो ऑल्टरनेटिंग क्यों बोला, पहले एक बार यहां आ, पहली हाफ साइकिल में, ठीक है, फिर उसके बाद घूम के अगली हाफ साइकिल में यहां जाएगा और उसके बाद फिर यहां आएगा। तो मतलब इसका नंबर थोड़ी बाद में आ रहा है, ठीक है, गैप में आ रहा है। पहली फर्स्ट हाफ साइकिल, फिर सेकंड हाफ साइकिल में यहां रहेगा, फिर थर्ड हाफ साइकिल में फिर वापस आ जाएगा। तो ये ऑल्टरनेटिंग चल रहा है ना, तो इसको हमने Alternating current बोला। ठीक, समझिए, मैं आपको सारी बातें समझाता हूं। जैसे मैं आपसे क्या कह रहा हूं, मैंने आपसे कहा कि डायरेक्ट करंट में जो चार्जेस होते हैं, ये चार्जेस पूरी साइकिल कंप्लीट करते हैं, ऐसे घूमते हैं। मतलब ये इलेक्ट्रॉन यहां है, ये इलेक्ट्रॉन घूमते हुए घूमते हुए घूमते हुए ऐसे चक्कर लगाएगा। जबकि Alternating current में क्या होता है, Alternating current में ये इलेक्ट्रॉन यही है, अब ये इलेक्ट्रॉन क्या कर रहा है, ऐसे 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 ऑसिलेट कर रहा है। बात समझ में आ रही है? ठीक है। अभी क्या हो रहा है कि अभी हर जगह पर, जैसे अगर इस बल्ब को ग्लो करना है, बल्ब को ग्लो करना है, तो अगर बैटरी से कनेक्टेड है तो इलेक्ट्रॉन जो है इसके अंदर से जाएंगे, करंट बनेगा। लेकिन लेकिन क्या हो रहा है, अगर एसी सोर्स है तो इस बल्ब के अंदर ही ऐसे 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 इलेक्ट्रॉन ऑसिलेट करेंगे अपनी ही जगह पे, ठीक है। तो ऐसे करंट को हमने Alternating current बोला। अच्छा, तो सर आप ये बताइए थोड़ा सा कि क्या हम ऐसा बोल सकते हैं, हमने तो ये बोला था ना करंट वाले केस में कि जब भी कि जब भी हमारे पास एक कंडक्टर से, यदि ये ये हमने एक एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन मान लिया, जब इस पर्टिकुलर एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन से कुछ नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स पास होंगे तभी हम मानेंगे, एक फिक्स डायरेक्शन में पास होंगे तभी हम मानेंगे करंट बन रहा है। तो क्या Alternating current में करंट जो चार्जेस हैं वो फिक्स डायरेक्शन में फ्लो होते हैं? आंसर है फ्लो नहीं होते। लेकिन क्या होता है, मान के चलो कि हमने ऐसा कहा कि एक करोड़ इलेक्ट्रॉन एक बार इस डायरेक्शन में गए तो इस डायरेक्शन में करंट बन गया, फिर एक करोड़ इलेक्ट्रॉन एक बार इस डायरेक्शन में गए, वही इलेक्ट्रॉन्स, तो इस डायरेक्शन में करंट बन गया। समझो कि भाई इलेक्ट्रॉन अपनी ही जगह पे ऑसिलेट कर रहा है, एक नंबर का क्वेश्चन ही बनता है, इलेक्ट्रॉन अपनी ही जगह पे ऑसिलेट कर रहा है, लेकिन एक बार में एक इलेक्ट्रॉन थोड़ी ना जा रहा है, एक बार में कई हजारों करोड़ों इलेक्ट्रॉन खिसक रहे हैं, तो इस साइड करंट बना, ठीक है। फिर फिर एक बार में कई हजारों करोड़ इलेक्ट्रॉन इस साइड ऑसिलेट करेंगे तो इस साइड करंट बनेगा। तो इसका मतलब है कि जिस जिस बल्ब की हम बात कर रहे हैं, अगर हमारे पास ये एक बल्ब है, अगर हमारे पास ये एक बल्ब है, ठीक है, तो आप क्या पाते हैं कि इस बल्ब में अगर डीसी सोर्स है तो फिर क्या होगा, तो तो भाई ये लगातार जी चलता रहेगा। लेकिन अगर इसमें एसी सोर्स है, कैसा सोर्स है, इसको एसी सोर्स से कनेक्ट करा गया है, इसके अंदर Alternating current आ रहा है, तो इसका मतलब ये हुआ कि चार्जेस पहले इसके अंदर आएंगे, क्योंकि ऑल्टरनेटिंग में तो ऐसे होता है कि इलेक्ट्रॉन इसके अंदर आए फिर बाहर गए, आए बाहर गए, आए बाहर गए।
तो ऐसा करने से ऐसा नहीं होगा कि जब इलेक्ट्रॉन अंदर गए तो ये बल्ब ग्लो करा, जब इलेक्ट्रॉन बाहर आए तो ये बल्ब जो है फिर बुझना नहीं चाहिए, बिल्कुल बुझना चाहिए, बिल्कुल ये बंद बल्ब जो है बंद होना चाहिए। आंसर है कि होता भी है। क्या कहा? होता भी है। इस चीज को हम Alternating Current की फ्रीक्वेंसी समझते हैं, ठीक है। लेकिन मैं आपको बहुत कॉमन कॉमन सी बातें बताता हूं, जैसे कि जैसे कि मान के चलिए एक मिनट का टाइम दे जरा, जैसे कि आप ये देखें कि मेरे पास, अरे नीचे भी एक चार्जर रखा था, देखो जैसे मान के चलो कि ये मेरे पास एक एडेप्टर है, ठीक है, मान के चलना ये मेरे पास एक चार्जर है, इसमें केबल लगी होती है। अब मान के चलो कि मुझे ना इस इस चार्जर से इस मोबाइल की बैटरी को चार्ज करना है, ठीक। लेकिन होता क्या है कि हमारे घरों में जो करंट आता है वो कैसा करंट आता है, हमारे घरों में जो करंट आता है वो Alternating Current आता है। कैसा आता है? Alternating current. और कोई भी बैटरी Alternating Current से चार्ज नहीं होती, कोई भी बैटरी Alternating Current से चार्ज नहीं होती। तो इस इस एडेप्टर के अंदर, इस सादा से मोबाइल के एडेप्टर के अंदर आप ये देखेंगे कि सारा फीचर है। इसके अंदर Transformer भी लगा है, इसके अंदर रेक्टिफायर भी लगा है, इसके अंदर जीनर डायोड भी लगा है। बात समझिए, इसके अंदर क्या हो रहा है, इसके अंदर सबसे पहले जैसे आप ये जानते हैं कि अगर मैं सीधे सीधे अपने स्विच में उंगलियां ऐसे इंसर्ट कर दूं तो मुझे करंट लग जाएगा, ठीक है। या मैं सिर्फ सीधे दो वायर लूं और अपने इस तरह इस तरीके से आ, जो है वायर लूं, इसमें से बाहर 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 निकला, मैंने ऐसे पकड़ लिया तो मुझे करंट लग जाएगा। लेकिन वहीं पर अगर इस डेटा केबल, इसको मैंने इंसर्ट करा इसके अंदर और इससे डेटा का केबल निकल रही है, अगर मैं उसको पकड़ लेता हूं तो मुझे करंट नहीं लगता, है ना। उसमें कट भी लगा फिर भी मुझे करंट नहीं लगता। क्यों? क्योंकि उस करंट की वैल्यू बहुत ज्यादा वीक है। बात समझ में आ रही कैसी है? बहुत वीक। तो सारा खेल क्या है कि हमारे सर्किट में इसमें कुछ करंट हमें मिल रहा है और इसमें से करंट कुछ और आ रहा है, लेकिन हम तक कुछ और पहुंच रहा है। इसका मतलब है कि इसमें Alternating Current आ रहा है, पहली चीज। तो इस छोटे से चार्जर के अंदर, इस छोटे से चार्जर के अंदर सारी चीजें लगी हैं कि पहले Alternating Current इसके अंदर आता है, ठीक है, फिर उस करंट के वोल्टेज को कम करा जाता है Transformer की हेल्प से, फिर उसके बाद वोल्टेज को कम कर दिया, ठीक है, वोल्टेज को कम कर दिया और उस Alternating Current को फिर डायरेक्ट करंट में कन्वर्ट करा जाता है ताकि हमारी मोबाइल की बैटरी उससे चार्ज हो जाए। सिंपल सी बात है कि कोई भी मोबाइल की बैटरी या कोई भी बैटरी हम कह सकते हैं कि Alternating Current से चार्ज नहीं होती, उसको डायरेक्ट करंट ही चाहिए। क्योंकि बैटरी के अंदर क्या होता है, बैटरी के अंदर चार्जेस पूरी एक चक्कर लगाते हैं और चक्कर कौन से करंट में लगाई जाती है, डायरेक्ट करंट में। तो अब आपको यहां पर कुछ चीजें समझ में आई होंगी, जैसे कि ये देख रहे हो, जस्ट वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैंने कहा एक फोटो खींच लेते हैं ताकि ज़्यादा अच्छा लगेगा, आपको समझा पाऊंगा प्रॉपर तरीके से। जैसे ये हमारे घर की बैटरी है और ये हमारे घर का इन्वर्टर है। बात समझना, अभी होता क्या है कि देखो बैटरी किसका सोर्स है? बैटरी सोर्स है डायरेक्ट करंट का। बैटरी देती भी डायरेक्ट करंट है और लेती भी डायरेक्ट करंट है, ठीक है। लेकिन हमारे घर के सभी डिवाइसेस और आपके घर के भी सभी डिवाइसेस चलते हैं Alternating Current पे। किस पे? एसी करंट पे चलते हैं। उनको डिजाइन ही एसी करंट के लिए करा गया है। तो अगर लाइट चली जाए, अगर इलेक्ट्रिसिटी कट हो जाए, तो ऐसे केस में हम इन्वर्टर का सहारा लेते हैं। इन्वर्टर क्या करता है जरा मुझे बताओ, इन्वर्टर क्या करता है? देखो बैटरी, बैटरी के अंदर केमिकल रिएक्शन हो रही है, ये इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर देता है केमिकल रिएक्शंस को, है ना, केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। तो जब लाइट चली जाती है तो ये जो बैटरी जो है, ये बैटरी डायरेक्ट करंट का सोर्स है। किसका सोर्स है? या सॉरी मुझे ऐसा बोलना चाहिए, बैटरी जो है ये इलेक्ट्रिकल एनर्जी का सोर्स है। जब इससे करंट निकलता है तो डायरेक्ट करंट के फॉर्म में निकलता है। लेकिन हमारे घर के सभी डिवाइसेस, पंखा, कूलर, टीवी, ये सारी चीजें चलती हैं Alternating Current पे। तो अभी हमारे घर में जो इन्वर्टर लगा है, इसका काम क्या होता है? इसका सीधा साधा सा काम है, ये जो इन्वर्टर जो है, ये जो इन्वर्टर है, ये क्या करता है कि बैटरी से डायरेक्ट करंट लेता है और हमारे घर के सभी डिवाइसेस के लिए उसको Alternating Current के फॉर्म में इन्वर्ट कर देता है। क्या कर देता है? पलट देता है। अच्छा, बैटरी को चार्ज होना होता है तो बैटरी को तो चाहिए भी डायरेक्ट करंट, लेकिन हमारे घर की सर्किट में कौन सा करंट आ रहा होता है? Alternating current. तो ये इन्वर्टर और क्या करता है, ये वहां से स्विच जो आया हुआ है, या आप पीछे स्विच देख पा रहे हैं, ये क्या करता है, इसको चार्ज करता है। मतलब आपको लगता है कि इन्वर्टर इन्वर्टर सारा काम कर रहा है। इन्वर्टर का काम तो सिर्फ कितना है, इन्वर्टर का काम यह है कि जो करंट बैटरी को दिया जा रहा है वो डीसी चाहिए और सर्किट से मिल रहा है एसी, तो एसी को कर रहा है ये कन्वर्ट डीसी में, ठीक है। फिर वापस सर्किट को, हमारे घर के सभी डिवाइसेस को क्या चाहिए, एसी, तो बैटरी के पास है डीसी, तो डायरेक्ट करंट को ये कन्वर्ट कर रहा है Alternating Current में। तो ये Alternating Current और डायरेक्ट करंट के साथ हम डेली डील करते हैं। तो इन्वर्टर काम आपको समझ में आ गया। ये डीसी बैटरी से डीसी लेकर के हमारे घर के लिए एसी में कन्वर्ट करता है, और, और हमारे घर के या स्विचेस से एसी लेकर के बैटरी के लिए ये डीसी में कन्वर्ट करता है। ये काम होता है इन्वर्टर का, है ना। तो ये सारी बातें मैंने आपको समझा दी। ये क्या है, ये लगा दी हमने यहाँ पर बैटरी, जो कि जो कि एक डीसी करंट का सोर्स है। ये इन्वर्टर है, इन्वर्टर इन्वर्टर क्या करेगा, इन्वर्टर काम क्या है, एसी को डीसी में कन्वर्ट करना, डीसी को एसी में कन्वर्ट करना और एसी को डीसी में कन्वर्ट करना। क्लियर है? ये बात आपको समझ में आ गई होगी। तो इस तरीके से हम अपनी डेली लाइफ में एसी और डीसी के साथ डील करते हैं। क्लियर है? थोड़ा सा हम और आगे बढ़ जाते हैं, है ना। चलिए थोड़ा सा हम और आगे बढ़ जाते हैं।
तो यहाँ पर शायद से एक आध स्लाइड मिस अगर हो गई होगी तो चलो मैं आपको बता देता हूँ। हाँ जी, थोड़ा स्लाइड्स मिस हो रही हैं अभी, तो हम यहाँ पर देख लेते हैं। हाँ जी, ध्यान देंगे ज़रा। तो सबसे पहले हमें पढ़ना है, इतना तो आपको Alternating Current के बारे में समझ में आया ना कि Alternating Current क्या होता है, ऐसा करंट, बात समझना। अब मैं आपको बताता हूं कि एक्चुअल में इलेक्ट्रॉन्स कैसे ऑसिलेट करते हैं। तो Alternating Current में क्या होता है कि इलेक्ट्रॉन्स ऑसिलेट करते हैं, मतलब चार्जेस ऑसिलेट करते हैं, ठीक है। अब चार्जेस के ऑसिलेट करने की रेट क्या होती है, तो हमेशा याद रखो, मान के चलो कि पहले जो चार्ज है वो, या ये इलेक्ट्रॉन जो है ये पहले इस साइड गया, ठीक है, और फिर ये घूम के आगे फिर ये इस साइड गया, ठीक। तो यहां से यहां तक जो है ये इसकी फर्स्ट हाफ साइकिल हुई। क्या हुई? फर्स्ट हाफ साइकिल, ठीक है। फिर ये घूम के आया इस साइड, और यहां से यहां तक इसकी जब ये वापस से अपनी मीन पोजीशन पे हो जाएगा तो ये हो जाएगी इसकी सेकेंड हाफ साइकिल। तो इस तरीके से यहां से स्टार्ट करा था, घूमने फिरने के बाद ये दोनों साइकिल के बाद ये यहां आ जाता है, तो ये इसकी एक साइकिल कंप्लीट हो जाती है। तो इस तरीके से हम ये देखें कि जो चार्जेस जो हैं Alternating Current में जो फ्रीक्वेंसी जो रखी गई है वो है 50 हर्ट्ज इंडिया के अंदर। तो अगर हम ऐसा बोलें कि इलेक्ट्रॉन्स एक सेकंड में कितना ऑसिलेट कर जाते हैं, तो इसका मतलब है इलेक्ट्रॉन्स एक सेकंड में या चार्जेस एक सेकंड में 50 साइकिल पूरा कर लेते हैं। कितनी? 50 cycle in one second, 50 cycle in 50 cycle in one second. और इसी को हम क्या बोलते हैं कि Alternating Current की जो फ्रीक्वेंसी है यह है 50 हर्ट्ज। कितनी है? 50 हर्ट्ज। अब इंडिया के अंदर 50 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी है, जबकि अमेरिका के अंदर जो सिस्टम्स डिजाइन, मतलब यूएसए के अंदर जो सिस्टम्स डिजाइन करे गए हैं, यूएसए के अंदर जो AC generator जो चल रहे हैं वो चल रहे हैं, आ, मतलब वो जो जनरेटर जो हैं वो एक सेकंड में 60 साइकिल पूरे कर लेते हैं। तो ये इंडिया की अगर हम बात करें तो इंडिया में जो Alternating Current की फ्रीक्वेंसी है वो 50 हर्ट्ज है, ठीक है। जबकि यूएसए की हम बात करें तो यूएसए के अंदर क्या है, यूएसए के अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो एक सेकंड में 60 साइकिल पूरी करते हैं। मतलब जो AC generator जिससे बनाया जाता है वो एक सेकंड में 60 बार ऐसे घूम जाते हैं पूरे, ठीक है। तो आप यहाँ पर देखें यूएसए में जो फ्रीक्वेंसी है वो क्या है, 60 हर्ट्ज। ऐसा क्यों हुआ सर, अलग अलग जगह पे अलग अलग क्यों? क्योंकि उस जिस टाइम पर जो करंट की जो रिवॉल्यूशन जो हो रहा था उस टाइम पे आप ये देखें अलग अलग कंट्रीज में वॉर चल रहा था, बोला हम इसका सिस्टम यूज नहीं करेंगे, ठीक है, ब्रिटिश सिस्टम हम यूज नहीं करेंगे, अमेरिका वाले बोला हम अपना अलग बनाएंगे, ठीक है। तो बस उन सारी चीजों के कारण से अमेरिका ने मतलब यूएसए ने अपना अलग बनाया और इंडिया, इंडिया क्योंकि इंडिया ने खुद का तो नहीं बनाया था, लेकिन ब्रिटिश जो सिस्टम था उन्होंने उसको तैयार करवाया, ठीक है। तो इंडिया में, पाकिस्तान में, आसपास की जो कंट्रीज हैं इनमें चलता है 50 हर्ट्ज करंट, जबकि अमेरिका में चलता है और उससे जुड़ी हुई कंट्रीज में चलता है ऐसे 60 हर्ट्ज करंट, ठीक है। तो अभी आप समझ गए होंगे कि इस तरीके देखें तो आप ये समझो कि एक साइकिल में, एक साइकिल में ये कंप्लीट एक साइकिल में पहले इलेक्ट्रॉन इस डायरेक्शन में जाते हैं, फिर इलेक्ट्रॉन इस डायरेक्शन में जाते हैं, फिर वापस इस डायरेक्शन में। तो अगर आप ये देखें कि एक साइकिल में करंट की कितनी डायरेक्शन बदल जाती हैं, तो आप ये देखिए कि एक साइकिल में कितनी, मतलब सॉरी, एक सेकंड में कितनी साइकिल, 50 साइकिल, ठीक है। अच्छा, एक सेकंड में 50 साइकिल होती है ना, ठीक है। अब ये बताओ कि एक साइकिल में कितनी बार डायरेक्शन बदली, तो आप ये देखिए एक सेकंड में या एक साइकिल में दो डायरेक्शन बदली, इसका मतलब है कि 50 बार करंट इस साइड जाएगा एक साइकिल में। देखो एक बार करंट इस साइड गया, एक बार करंट इस साइड गया, ऐसे ही हो रहा है ना। हाँ, तो याद रखिए कि एक साइकिल में, एक साइकिल में 50 बार करंट इस साइड जाएगा और सॉरी साइकिल नहीं बोलना चाहिए, सेकंड बोलना चाहिए, सॉरी सॉरी सॉरी। हाँ, तो एक सेकंड में, क्योंकि अपनी जो फ्रीक्वेंसी है करंट की वो 50 हर्ट्ज है, कितनी है, 50 हर्ट्ज, ठीक। तो समझिए एक बार फिर से बोलूंगा, एक सेकंड में 50 बार करंट इस साइड जाएगा और 50 बार करंट इस साइड जाएगा, 50 बार इस साइड आएगा, फिर 50 बार इस साइड आएगा, एक सेकंड के अंदर ऐसा हो रहा है, इसी को हम 50 हर्ट्ज बोल रहे हैं, ठीक है, बात समझना। तो जो हम अपने बल्ब वगैरह जो चला रहे हैं, जो अपने बल्ब वगैरह जो चला रहे हैं, इनके अंदर ये 50 बार करंट एक डायरेक्शन में, फिर 50 बार करंट एक डायरेक्शन में, एक सेकंड के अंदर ऐसा होता है। तो इसका मतलब ये बल्ब जो है 50 बार बुझता है और 50 बार बंद होता, मतलब चलता है, लेकिन फिर भी हमें ये बल्ब हमेशा ग्लो करता है, चमकता हुआ ही दिखाई देता है। इसका कारण है विजन परसिस्टेंस। क्या कारण है? विजन परसिस्टेंस। मतलब जो जैसे एक बार ये बल्ब ग्लो करा तो उसकी इमेज ही हमारे दिमाग में लंबे टाइम तक बनी रहेगी, है ना। इससे पहले कि ये बल्ब जो है, इससे पहले कि इस बल्ब की चमकती हुई इमेज हमारे दिमाग से गायब हो, ये दूसरी बार फिर से ग्लो कर जाता है, है ना। फिर इससे पहले कि इसकी चमकती हुई हमारे दिमाग में फिर से गायब हो, ठीक, ये तीसरी बार ग्लो कर जाता है। तो विजन परसिस्टेंस के कारण, है ना, हमें हमेशा ये बल्ब ग्लो करता ही दिखाई देता है, ठीक। इनर्शिया के कारण हमेशा पंखा चलता ही रहता है, बात समझ में आ रही है, ठीक। तो आप ये चीज समझेंगे। अगर हम बात करते हैं डायरेक्ट करंट की, इसकी बात करते हैं, अगर हम बात करते हैं डायरेक्ट करंट की, तो डायरेक्ट करंट का जो मैग्नीट्यूड होता है ये टाइम के साथ बदलता नहीं है। डायरेक्ट करंट का जो मैग्नीट्यूड है ये टाइम के साथ बदलता नहीं है। डीसी की हम बात करते हैं, टाइम के साथ जो डायरेक्ट करंट है ये कांस्टेंट रहता है। कैसा रहता है? कांस्टेंट रहता है। लेकिन, लेकिन आप ये समझिए करंट क्या होता है, rate of, rate of Flow of charge, rate of flow of charge, समझना। जब इलेक्ट्रॉन्स जब फ्लो करते हैं तो यहां से गए, यहां से गए, समझना, यहां से गए साइन, एंड तक जाके जीरो होना है। देखो जितनी रेट से इलेक्ट्रॉन्स फ्लो होंगे उतना ही ज्यादा करंट बनेगा। तो इलेक्ट्रॉन जैसे मान के चलो यहां सेंटर से, सेंटर से ऐसे गए साइन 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 साइन, बात समझना, इलेक्ट्रॉन जब ऐसे जा रहे हैं तो जब समझो कि जब वो यहां से सेंटर से यहां से ऐसे गए तो उनकी जो वेलोसिटी है एंड पे जाके जीरो होनी है, ठीक, और यहां पर आके मैक्सिमम होनी है, फिर एंड पे जाके जीरो होनी, फिर मैक्सिमम होनी है। तो आप ये समझिए कि Alternating current का जो मैग्नीट्यूड है, मतलब उसकी जो वैल्यू है, करंट की इंटेंसिटी है, ये लगातार बदल, ये लगातार चेंज होती रहेगी, साइन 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 साइन, ये लगातार चेंज होगी, ठीक। लेकिन इसकी डायरेक्शन क्या लगातार बदल रही है? नहीं, डायरेक्शन एक फिक्स टाइम इंटरवल के बाद बदल रही है ना। तो आपको यहां पे समझना है कि Alternating current की का जो मैग्नीट्यूड है, Alternating current का जो मैग्नीट्यूड है, ये लगातार मतलब कंटिन्यूअसली बदलता है, जबकि इसकी जो डायरेक्शन है ये पीरियोडिकली मतलब फिक्स टाइम इंटरवल के बाद बदलती है। एक सेकंड में 50 बार डायरेक्शन बदल जाती है, ठीक है, क्योंकि एक साइकिल में ऐसा होता है, ठीक है, दो हाफ होते हैं ना। अब देखिए, तो क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं कि डायरेक्ट करंट में तो डायरेक्शन बदलती ही नहीं है, डायरेक्ट करंट में तो ऐसा कुछ है ही नहीं। हाँ, डायरेक्ट करंट में तो ऐसा कुछ है ही नहीं, तो डायरेक्ट करंट की डायरेक्शन नहीं बदलती, डायरेक्ट करंट एक ही डायरेक्शन में चलता है, इसकी ऐसी कोई साइकिल नहीं होती। तो हम क्या बोलेंगे कि डायरेक्ट करंट की जो फ्रीक्वेंसी है ये कितनी है? डायरेक्ट करंट की फ्रीक्वेंसी जीरो हर्ट्ज है, Alternating current की फ्रीक्वेंसी इंडिया में हंड्रेड हर्ट्ज है। अच्छा, अगर हम बात करें कि डीसी डायरेक्ट करंट का जो मैग्नीट्यूड है ये टाइम के साथ बदलता नहीं है, इसलिए हमने बोला कि टाइम तो बढ़ रहा है लेकिन डीसी की जो वैल्यू थी वही है, ये कांस्टेंट है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं Alternating current की, तो Alternating current की बात करें तो उसमें दो चीजें होती हैं, एक होता है करंट और एक होता है वोल्टेज। तो किसी की भी बात करें तो Alternating current के लिए जो ग्राफ जो बनता है ये इस तरीके का ग्राफ बनता है ऐसा, इसको हम बोलते हैं साइनोसोइडल ग्राफ या कहें इसको साइन वेव। क्या कहते हैं? साइन वेव कहते हैं। आंसर है सर अब ये ऐसा ग्राफ क्यों बनता है, इसका भी रीजन समझा दिए, मतलब ऐसा क्यों बनता है। तो मैंने कहा ना आपको, मैं सब सारी चीज समझाऊंगा एक एक बात। मैंने आपसे क्या कहा कि Alternating current का जो मैग्नीट्यूड है, करंट की जो वैल्यू है, ये लगातार बदल रही है, ये लगातार बदल रही है और डायरेक्शन पीरियोडिकली बदल रही है, है ना, एक फिक्स टाइम इंटरवल के बाद। तो आप ये यहां पर देखो कि करंट का जो मैग्नीट्यूड है, करंट या वोल्टेज की जो वैल्यू है, ये लगातार बदल रही है, पहले बढ़ रही है, पहले बढ़ रही है, मैक्सिमम हुई, फिर ये जीरो हुई। हाँ, क्योंकि देखो सेंटर से एकदम यहां से आई, ये पहले मान के रेस्ट में होंगे, फिर अचानक से बढ़ी, फिर एंड पे जाके जीरो हुई, फिर एकदम जो है बढ़ेगी ऑपोजिट डायरेक्शन में। बात समझना। तो अभी क्या हो रहा है कि ये जीरो हुई, ठीक है, फिर ये ऑपोजिट डायरेक्शन में ये मैक्सिमम, फिर ये जीरो। तो क्या मैं इसको ऐसे भी, इस ग्राफ को तो मैं ऐसे भी बना सकता था ना, इस ग्राफ को मैं ऐसे भी बना सकता था, ये यहां से ये करंट की वैल्यू मैक्सिमम और ये फिर मैक्सिमम, डायरेक्शन भी चेंज हो गई। तो फिर ये ग्राफ ऐसे क्यों नहीं बना, ये ग्राफ ऐसे ही क्यों बना, तो इसका रीजन भी हम आपको बताते हैं। क्लियर है? ठीक है, आगे बढ़ते हैं। थोड़ा सा आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर थोड़ी सी आज दिक्कत हो रही है, मैं आपको बताता हूं कि how sine wave is form. तो जो वेव हमने बनाई, इस वेव को हम क्या बोलते हैं, इस वेव को हम बोलते हैं साइन वेव। क्या बोलते हैं? साइन वेव कहा जाता है इस वेव को। तो देखो सिंपल सी बात है, अगर मैं बात करूं Alternating Current में तो तीन टाइप का करंट होता है। एक होता है इंस्टेंटेनियस करंट, एक होता है एवरेज करंट और एक होता है आरएमएस करंट। ठीक है, जैसे शायद मैं आपको यहाँ पर स्लाइड्स में बता बताऊंगा भी कि भाई Alternating Current में तीन टाइप का करंट होता है। एक होता है इंस्टेंटेनियस करंट, ठीक है, इंस्टेंटेनियस वैल्यू ऑफ करंट हम बात करते हैं। एक होती है करंट की एवरेज वैल्यू और एक होती है करंट की आरएमएस वैल्यू, जिसको हम रूट मीन स्क्वायर बोलते हैं। समझना, इंस्टेंटेनियस का मतलब आप समझते हैं किसी पर्टिकुलर इंस्टेंट पे। आप इतनी बात तो जानते हैं कि करंट की वैल्यू लगातार बदल रही है, लगातार करंट की वैल्यू बदल रही है Alternating Current में। तो किसी पर्टिकुलर इंस्टेंट ऑफ टाइम पर करंट की जो वैल्यू है उसको हम कहते हैं इंस्टेंटेनियस वैल्यू ऑफ करंट या सिंपल इंस्टेंटेनियस करंट। तो आई क्या है हमारे पास? इंस्टेंटेनियस करंट है। तो इसकी जो इक्वेशन होती है वो क्या होती है? इसकी इक्वेशन होती है I is equal to I naught sine omega t, I naught sine omega t. ये सर ओमेगा क्या है यहाँ पे? तो ओमेगा है यहाँ पर एंगुलर फ्रीक्वेंसी। क्या है? Angular frequency. जिस फ्रीक्वेंसी से एसी जनरेटर की कॉइल घूम रही है उसको हमने कहा एंगुलर फ्रीक्वेंसी। जिस फ्रीक्वेंसी से एसी जनरेटर की कॉइल घूम रही है उसको हमने कहा एंगुलर फ्रीक्वेंसी। ठीक है, तो करंट में भी हम बोल देते हैं ओमेगा क्या है, एंगुलर फ्रीक्वेंसी, समझना। तो ये क्या है एक बार और समझिए, ये क्या है, आई नॉट क्या है सर? आई नॉट है मैक्सिमम करंट। आई नॉट क्या है? Maximum current. देखो Alternating Current में क्या होता है, Alternating Current का जो मैग्नीट्यूड है मैंने कहा लगातार बदल रहा है। डायरेक्ट करंट में क्या होता है कि डायरेक्ट करंट में आप ये समझिए कि डायरेक्ट करंट में कुछ ऐसा होता है कि मैंने कहा बैटरी से अगर 10 एम्पियर करंट निकल रहा है तो ये 10 एम्पियर ही निकलता रहेगा। जबकि Alternating Current में क्या होता है, आप समझते हैं Alternating Current में एक फिक्स वैल्यू नहीं होती। लेट से हमने कहा करंट की वैल्यू 10 एम्पियर, जैसे करंट की वैल्यू लगातार बदल रही है तो जीरो से लेकर 10 एम्पियर करंट की कुछ भी वैल्यू हो सकती है। तो किसी पर्टिकुलर इंस्टेंट पर 0.1, 0.2, 0.3, 0.5, 1.2, 1.3, 9.8 कुछ भी वैल्यू हो सकती है ना। तो किसी पर्टिकुलर इंस्टेंट ऑफ टाइम पर करंट की जो वैल्यू है उसको हमने कहा इंस्टेंटेनियस वैल्यू, और इसको हम बताएंगे कैसे, तो फॉर्मूला होता है आई नॉट मतलब maximum current, that means alternating current ये 10 एम्पियर तक मैक्सिमम जा सकता है, तो उसकी जगह पर हम ये आई नॉट रखेंगे। साइन ओमेगा टी, तो ओमेगा टी जो ओमेगा जो एंगुलर फ्रीक्वेंसी की वैल्यू होगी हमें गिवन होगी, या हम जो है उसको सॉल्व करेंगे, कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। तो ये होता है इंस्टेंटेनियस वैल्यू ऑफ करंट। आगे हम डायरेक्ट करंट वगैरह पर भी आएंगे, लेकिन अभी मैं आपको बता रहा हूं, अभी मैं आपको क्या बता रहा हूं कि साइन वेव जो है ये कैसे बनती है। मतलब ये जो वेव आप देख रहे हैं ये ऐसी ही क्यों बन रही है, ये ऐसी ही क्यों बन रही है, क्लियर है। तो देखो जरा, बहुत सिंपल सी बात है। मैंने क्या कहा कि इंस्टेंटेनियस वैल्यू ऑफ करंट को किससे बताया गया, I is equal to I naught sine omega t. I naught क्या है, मैक्सिमम करंट। तो अभी देखिए सिंपल सी बात है, आ, इसी तरह से ईएमएफ की इक्वेशन ही बनती है, E is equal to E naught sine omega t या V is equal to V naught sine omega t voltage के लिए। तो अगर आप ये देखिए कि जो इंस्टेंटेनियस करंट है ये साइन का फंक्शन है, साइन एंगल पर डिपेंड कर रहा है। तो मान के चलो अगर ये ओमेगा टी, देखो एक्चुअल में ओमेगा टी क्या है, एक्चुअल ओमेगा को हम एंगुलर वेलोसिटी बोलते हैं। तो जो ये आप ये जो ओमेगा जो देख रहे हैं ये क्या है एक्चुअल में, ये ओमेगा टी जो आप देख रहे हैं ये पूरा साइन के बाद थीटा ही तो है, साइन थीटा ही तो है। तो अगर आप ये देखें कि अगर मैं ऐसा बोलूं कि इस ओमेगा टी की जगह मैं 30 डिग्री पुट कर रहा हूं, या ये क्या है एक्चुअल में साइन थीटा है ना, तो जरा सोचो कि अगर मैं ऐसा बोलूं कि साइन की वैल्यू 0 डिग्री में कितनी होती है, आंसर है 0। साइन 30 डिग्री में कितना होता है, 30 डिग्री में आंसर है one by two. One by two को क्या कहा जाता है, 0.5। सॉल्व करोगे 0.5 आएगा। साइन 45 डिग्री क्या होता है, one by root two, one by root two. अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये zero point seven, zero point seven zero seven आता है, 0.707। मतलब मैं इसको फिलहाल के लिए 0.7 लिख सकता हूँ। अगर मैं साइन 60 डिग्री की बात करता हूँ तो साइन 60 की वैल्यू होती है रूट थ्री बाई टू। अगर मैं इसको सॉल्व करता हूँ, देखो रूट थ्री का मतलब one point seven three two upon में टू है, डिवाइड करूंगा तो 0.85 आएगा, 0.85। आफ्टर दैट मैं देखता हूँ कि साइन 90 की वैल्यू क्या होती है, तो साइन 90 की जो वैल्यू होती है ये होती है 1। क्या होती है, 1। तो आप यहाँ पर समझिए कि जो इक्वेशन जो है ये कैसे बन रही है। पहली वैल्यू क्या है, 0 है, उसके बाद 0.5 है, कितने डिग्री के गैप पे, 45 30 डिग्री के गैप पे, उसके बाद सिर्फ 15 डिग्री के गैप पे ये कितना हो गया, 0.7, और 15 डिग्री के गैप पे कितना हो गया, 0.85, उसके बाद ये 30 डिग्री के गैप पे कितना हो गया, 0.1, सॉरी 1 कंप्लीट। तो आप यहां पर देखिए कि किस तरीके से करंट का मैग्नीट्यूड बढ़ रहा है। पहले क्या है, 0, उसके बाद मान के चलो ये डायरेक्ट कितना होगा, 0.5। फिर क्या देखो, क्या इसमें जो अंतर आ रहा है, क्या ये सेम, क्या इसमें जो डिफरेंस आ रहा है, क्या ये लीनियर है, क्या ये लीनियर है, क्या ऐसा हो रहा है, क्या आप समझिए, क्या ऐसा हो रहा है क्या कि पहले 0 है, फिर 0.2 है, फिर 0 पॉइंट जो है 4 है, फिर 0.6 है, फिर 0.8 है, फिर 1 है। क्या इस सिमेट्रिक, क्या कहूं कि एक इस एक फिक्स सीक्वेंस में इस तरह से वैल्यू बढ़ रही है? आंसर है नहीं।
तो ग्राफ ऐसा नहीं हो सकता, ऐसा नहीं हो सकता, ये लीनियर लीनियरली वैल्यू नहीं बढ़ रही है ना, तो ग्राफ जैसे साइन की वैल्यू बदल रही है उसके हिसाब से ये ग्राफ बनेगा, ठीक है। तो आप ये देखिए कि ग्राफ कैसा बन जाएगा, ये ग्राफ कुछ ऐसा बन जाएगा, ठीक है। चलो, तो ये ग्राफ कुछ ऐसा बन जाएगा, ये देखो। तो इसीलिए हमने क्या कहा कि पहले ये जीरो पे था, उसके बाद ये यहां पहुंचा, उसके बाद थोड़ा सा ये और बढ़ा, देन ये थोड़ा सा और बढ़ा, ठीक है। तो इसका मतलब ये हो रहा है कि इस तरीके का, इस तरह से जो वेव बन रही है, जैसे पहले ये कितना बढ़ा, जीरो से जीरो पॉइंट फाइव, फिर जीरो पॉइंट सेवन, फिर जीरो पॉइंट एट और उसके बाद ये मैक्सिमम। तो इस तरीके से ये वैल्यू टाइम के साथ बढ़ रही है, ठीक है। और उसके बाद ये वापस से ये जीरो पर जाएगा, करंट फिर जीरो पर जाएगा, डायरेक्शन बदलेगा तो अपोजिट डायरेक्शन में मैक्सिमम पहुंचेगा और इस तरह से वैल्यू लगातार बदलती रहेगी। तो साइन वेव इस तरीके से बनाई जाती है, क्लियर है। तो इसको हम कौन सी वेव बोलते हैं, इसको हम साइन वेव बोलते हैं, क्योंकि ये साइन पर डिपेंड, साइन फंक्शन पे डिपेंड कर रही है, क्लियर है। ये बात आपको समझ में आई। तो हम बात कर रहे थे करंट की वैल्यू तीन टाइप की होती हैं, एक कौन सा, इंस्टेंटेनियस करंट जो हमने समझ लिया, उसके बाद कौन सा है, उसके बाद है direct current, sorry average value of current, ठीक है। एवरेज वैल्यू क्या होता है, देखो एक्चुअल में एवरेज जो करंट हम निकालते हैं एक हाफ साइकिल में, हम ये देखें या हम बात करें कि एक साइकिल में टोटल कितना चार्ज फ्लो हुआ है कितने टाइम में, या मैं ऐसा बोलूं चलो एवरेज वैल्यू ऑफ करंट की जब भी हम बात करते हैं तो इसका मतलब होता है कि पर्टिकुलर टाइम में कितना चार्ज फ्लो हो गया, पर्टिकुलर टाइम में कितना चार्ज फ्लो हो गया, उसको हम बोलते हैं एवरेज वैल्यू ऑफ करंट, ठीक है। मैं आपको सभी चीज़ समझाता हूं अभी। तो कभी भी एवरेज करंट निकालना है तो हम क्या करेंगे, हमेशा total charge upon total time, किसी एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन से किसी पर्टिकुलर टाइम में कितना चार्ज फ्लो हुआ है, है ना, एक फिक्स डायरेक्शन में, उसको हम कहते हैं एवरेज वैल्यू ऑफ करंट, ठीक है। अब नेक्स्ट होता है RMS value of current. RMS value of current ये क्या है भैया, ये तो बड़ी ही विचित्र चीज है। हाँ, आरएमएस वैल्यू ऑफ करंट को मैं, को मैं आपको समझा देता हूँ एक बार, ठीक है। फिर हम इसका डेरिवेशन वगैरह भी करेंगे। थोड़ा सा मैं इसको यहाँ शिफ्ट कर लेता हूँ। अब जो आरएमएस वैल्यू है ये बहुत ही काम की चीज़ है। ये क्या होता है सर, मैं आपको समझाता हूँ। देखो बहुत सिंपल सी बात है। एक्चुअल में क्या होता है, जैसे मान के चलो कि हमारे घर का कोई भी डिवाइस है, ठीक है, मान के चलो मैं एक बल्ब लेके आया हूँ, ठीक। देखो बैटरी से चलने वाले जो है, डायरेक्ट बैटरी से चलने वाली एलईडी वगैरह अलग होती हैं, हम अभी अपने नॉर्मल घर की बात कर रहे हैं। तो मान के चलो मैं ये एक बल्ब लेके आया, ठीक है। और ये बल्ब हमारे डोमेस्टिक पर्पस के लिए यानी कि घर के लिए ही बना हुआ है। बढ़िया बल्ब बनाया मैंने, ठीक है। अब बताना, देखो होता क्या है एक्चुअल में, एक्चुअल में होता ऐसा है कि मैं एक बल्ब लेकर के आया हूं, मैं एक बल्ब लेके आया, ठीक। अब ये जो बल्ब है ये Alternating Current पे चलता है, एसी करंट पे चलता है, ठीक है, बात समझना, ठीक। इसके बाद क्या है, और इसमें ये भी लिखा है या आ, इस डिवाइस पे लिखा है कि भाई ये कितने पे चलेगा, ये चलेगा 220 वोल्ट एसी पे और 6 एम्पियर करंट पे। कितने पे चलेगा, 6 एम्पियर करंट पे, ठीक है, बात समझना, मान के चलना। तो अभी एक्चुअल में इसकी, इस पे जो 6 एम्पियर लिखा है वो Alternating Current के लिए लिखा है। अब Alternating Current में तो एक फिक्स वैल्यू होती नहीं है। मैंने जस्ट आपको क्या बताया था कि अगर डायरेक्ट करंट होता, अगर जैसे मान के चलो, मान के चलो, चलो इसको ही भूल जाओ आप, समझना। अगर मान के चलो कि एक बैटरी है जिस पे लिखा है कि ये डीसी जो करंट प्रोवाइड करेगी ये 10 एम्पियर करंट देगी, कितने का, 10 एम्पियर का। लेकिन अगर एक एसी सोर्स है, क्या है, एक एसी सोर्स है, और एसी सोर्स पे अगर हमें बताना है कि करंट कितने एम्पियर का ये देगा, तो पहले तो आप मुझे बताओ क्या Alternating Current में करंट की वैल्यू हमेशा सेम रहती है? आंसर है नहीं, करंट की वैल्यू हमेशा बदलती रहती है, करंट की वैल्यू हमेशा बदलती रहती है। तो इसकी वैल्यू जीरो से लेके 10 एम्पियर तक बदल रही है। तो जरा मुझे ये बात बताओ कि मैं इस वैल्यू को डायरेक्ट करंट में तो फिक्स है कि भाई 10 एम्पियर मतलब 10 एम्पियर करंट फ्लो होगा, लेकिन Alternating Current में क्या है, मैं इस करंट को कितना बोलूं, क्या मैं इसको जीरो बोलूं, वन बोलूं, टू बोलूं, थ्री बोलूं, टेन बोलूं, नाइन बोलूं, एट बोलूं, सेवन बोलूं, सिक्स बोलूं, फाइव बोलूं, कितना करंट इसको बोलूं बताओ जरा। एसी में तो फिक्स नहीं है ना, क्योंकि एसी में अगर मैंने बोला मान के नाइन एम्पियर फ्लो हो रहा है, जब तक मैं नाइन कहूंगा उतने बार तो कितनी बार जो है नाइन एम्पियर फ्लो होके बदल भी चुका होगा, है ना। मैंने कहा नहीं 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 एट एम्पियर करंट करंट हो रहा है, तो मैं अगर एट कहूंगा तो क्या उस समय पे एट करंट एट एम्पियर करंट होगा? नहीं होगा ना, क्योंकि 8.1 भी होगा, 8.2 भी होगा, 9.1 भी होगा, 10 भी होगा, वापस से जीरो पे भी आएगा। तो ऐसे डीसी करंट में मैं बोल सकता हूं कि सर्किट में 10 एम्पियर करंट फ्लो हो रहा है, तो एसी करंट में क्या बोलूंगा, एसी करंट में क्या बोलूंगा कि इसमें कितना करंट फ्लो हो रहा है, है ना, क्योंकि जीरो से 10 एम्पियर बस मुझे इसकी रेंज पता होती है। तो आंसर है कि एसी करंट में हम क्या बोलते हैं, एसी करंट में हम जीरो से 10 एम्पियर में कोई भी वैल्यू मन से पिक नहीं करते हैं। हम क्या करते हैं कि एक इफेक्टिव वैल्यू लेते हैं। क्या लेते हैं, इफेक्टिव वैल्यू, इफेक्टिव वैल्यू, एक्चुअल में इफेक्टिव वैल्यू का मतलब है कि ये जो जीरो से टेन एम्पियर का, का, का करंट जो है ये एक्चुअल में कितने एम्पियर का इफेक्ट प्रोड्यूस कर रहा है, कितने एम्पियर का काम करा के हमें दे रहा है, है ना। तो हमने देखा कि अगर मैं जीरो से टेन एम्पियर का जो है करंट फ्लो कराता हूं तो ये मुझे करीब 7.07 एम्पियर का इफेक्ट प्रोड्यूस करके देगा। ऐसा मतलब मान के चलो कि कहीं पे जो है आ, कहीं पे सौ रुपए का नोट है, अब वो फट गया है थोड़ा सा, अब सौ रुपए का नोट है लेकिन सौ में चल नहीं रहा, तो उसने कहा नहीं मैं सत्तर रुपए में ये चलाऊंगा, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि वो नोट भले ही सौ रुपए का है लेकिन वो इफेक्ट कितने का प्रोड्यूस कर रहा है, सत्तर रुपए का। कितने का प्रोड्यूस कर रहा है, सत्तर रुपए का। काम कितने का कर रहा है, सत्तर रुपए का। तो सत्तर रुपए उसकी इफेक्टिव वैल्यू है, है ना। तो देखो जरा, तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर मैं अगर मैं जीरो से टेन एम्पियर करंट जो है ये लिखा है, तो अगर मैं बात करूं कि आरएमएस वैल्यू क्या है, तो उसको मैं क्या बोलता हूं, इसका मतलब यह है कि मैं एक कोई रैंडम वैल्यू तो नहीं ले सकता, तो क्या करना पड़ता है, तो हम इससे वर्क करा के देखते हैं। किससे वर्क करा के देखा, तो हमने कहा जीरो से टेन एम्पियर से हमने वर्क करा के देखा। अब कौन सा वर्क कराएं सर, तो बताता हूं। तो इसने जो है 7.07 एम्पियर का वर्क करके हमें दिया, इफेक्ट प्रोड्यूस करके दिया। तो देखो इससे पहले हम डायरेक्ट करंट को जानते थे, कौन से करंट को, डायरेक्ट करंट को। तो हमने क्या करा कि हमने इस जीरो से टेन एम्पियर वाले करंट को, मतलब जिसकी हमें रेंज पता थी, उससे वर्क कराया। कौन सा वर्क कराया, तो आंसर है हमने इससे हीटिंग कराई। क्या कराई, हीटिंग। क्योंकि देखो मुझे कंपेयर करना है कि कितना करंट हो, तो मैं डायरेक्ट करंट से कंपेयर करता हूं। तो हमने क्या देखा कि हमने डायरेक्ट करंट से भी, किससे, हमने डायरेक्ट करंट से भी हीटिंग कराई और इस Alternating Current से भी हीटिंग कराई, डीसी से भी हीटिंग कराई और एसी से भी। देखो डायरेक्ट करंट जो होता है ये हीटिंग इफेक्ट भी शो करता है, केमिकल इफेक्ट भी शो करता है, हाँ, और मैग्नेटिक इफेक्ट भी शो करता है। लेकिन लेकिन आ, जो Alternating Current है ये हीटिंग इफेक्ट शो करेगा और मैग्नेटिक फील्ड बनाएगा, मतलब मैग्नेटिक इफेक्ट शो करेगा, केमिकल इफेक्ट शो नहीं करता, मतलब ये केमिकल रिएक्शन नहीं करा सकता, क्योंकि इसके अंदर चार्ज ऐसे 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 ऑसिलेट कर रहे हैं तो ट्रांसफर नहीं हो पाएंगे। बात समझना। तो देखो, तो हमने क्या करा कि दोनों से हीटिंग करा के देखी, डीसी से भी हीटिंग कराई और एसी से भी हीटिंग कराई। तो जब हमने देखा तो हमने ये पाया कि डीसी में जो हीटिंग 7.07 एम्पियर करंट करता है, वही एसी में ये जीरो से टेन एम्पियर वाला करंट हीटिंग कर रहा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जीरो से टेन एम्पियर वाला जो करंट की जो हीटिंग है ये 7.70 जीरो या जीरो सेवन एम्पियर की हीटिंग के बराबर है। तो इसलिए हमने इसकी रेंज को क्या बोला, जीरो से टेन एम्पियर वाले करंट को क्या बोला, सेवन पॉइंट जीरो सेवन एम्पियर, या इसी को हमने बोला इफेक्टिव वैल्यू। क्या बोला, इफेक्टिव वैल्यू। ठीक है, अब इस इफेक्टिव वैल्यू को कैलकुलेट कैसे करते हैं? हाँ, तो कैलकुलेट करने के मेथड से इसका नाम पड़ गया आरएमएस वैल्यू। क्या नाम पड़ गया, आरएमएस वैल्यू। तो बताओ, अगर मैं आपसे कहता हूं कि आरएमएस वैल्यू क्या है तो क्या बोलोगे, आरएमएस वैल्यू इफेक्टिव वैल्यू है। जितना काम हम डीसी से कराते हैं उतना ही काम एक फिक्स रेंज का एसी करके देता है, तो हम उस वैल्यू को आरएमएस वैल्यू ऑफ करंट बोलते हैं। क्लियर है? चलो मैं आपको अभी यहाँ पे समझा देता हूं। देखिए जरा, पहले मैं आरएमएस वैल्यू को पढ़वाऊंगा, तो इसका नाम आरएमएस क्यों रखा ये भी मैं आपको सिखाता हूं अभी। ठीक है, देखिए जरा, अगर मैं इस आरएमएस वैल्यू ऑफ एसी की थोड़ी सी रीडिंग करता हूं तो इसमें देखो क्या लिखा है, it is defined as the value of direct current. ये ये डायरेक्ट करंट की वो वैल्यू है, कंपेयर डायरेक्ट करंट के साथ करा था ना, तो आरएमएस वैल्यू क्या है, डायरेक्ट करंट की वो वैल्यू है that would produce the same heating effect in given resistor as is produced by alternating current. मतलब जितना डायरेक्ट करंट हीटिंग प्रोड्यूस कर रहा है, अगर उतना ही फिक्स रेंज का आ, जो है एसी प्रोड्यूस करता है, तो एसी को उस वैल्यू को डीसी की वैल्यू के बराबर माना जाएगा। मतलब अगर सेवन एम्पियर का जो इफेक्ट है ये जीरो से टेन एम्पियर वाले सेवन एम्पियर डीसी करंट का जो इफेक्ट है ये जीरो से टेन एम्पियर वाले करंट ने भी सेम हीटिंग करी, सेम सेवन एम्पियर के जितने, मतलब जितना सेवन एम्पियर के डीसी ने हीटिंग करी उतना जीरो से टेन एम्पियर वाले एसी ने हीटिंग करी। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये जीरो से टेन एम्पियर मत बोलो इसको, इसको सेवन एम्पियर ही बोलो, क्योंकि ये बराबर वर्क तो उतना ही कर रहा है, इफेक्ट तो उतना ही प्रोड्यूस कर रहा है। समझ में आई बात? तो देखो, तो यहां पर हमने आ, जो डेफिनेशन है वो क्या लिख दी, it is defined as the value of direct current that would produce same heating effect in given resistor as is produced by alternating current when passed for the same time. अगर सेम टाइम के लिए हम पास कराते हैं तो जितना एक फिक्स डीसी हीटिंग करता है उतना ही सर्टेन रेंज का एसी हीटिंग करेगा। ठीक है ना, अभी समझना, it is also called effective value और वर्चुअल वैल्यू ऑफ एसी। ठीक है ना, अभी समझना, AC does not show chemical effect, AC does not show chemical effect. देखो एसी क्या होता है, केमिकल इफेक्ट शो नहीं करता। केमिकल इफेक्ट के लिए मैंने फिर से कहा कि अगर ये Na plus है तो Na plus का इस साइड जाना जरूरी है, लेकिन लेकिन अगर Alternating current है तो Alternating current में क्या होता है, जैसे देखो यहां पर बात समझना, अगर ये एक टर्मिनल है मेरे पास, ठीक है, या H plus है, ठीक समझना, ये मान के चलो ये H plus आयन है। अब ये H plus आयन इस साइड जाना चाहता है, क्योंकि देखो इसमें डीसी में तो पोलैरिटी फिक्स है ना, पोलैरिटी फिक्स है, ठीक है, डीसी में तो बदलने का काम ही नहीं है। तो ये H प्लस आयन अगर इस साइड जाना चाहता है तो चला जाएगा, लेकिन अगर ये Alternating Current होगा तो Alternating Current में बैटरी की जो पोलैरिटी होगी या सोर्स की जो पोलैरिटी होगी ये लगातार बदलती रहेगी। फर्स्ट हाफ साइकिल में पॉजिटिव बना, ये नेगेटिव बना, अगली हाफ साइकिल में नेगेटिव बन जाएगा, ये पॉजिटिव बन जाएगा। तो ये H प्लस आयन ये, और ऐसा एक सेकंड में पचास बार होना है, है ना, पचास साइकिल पूरी होनी है, तो मतलब सौ बार पोलैरिटी बदलनी है। तो ये H प्लस आयन क्या करेगा, ये देखते रहेगा कहाँ जाऊं, यहां जाऊं, यहां जाऊं, यहां जाऊं, यहां जाऊं, यहां जाऊं, यहां जाऊं, डिसीजन नहीं ले पाएगा भाई साहब। समझ में आई बात? तो इसलिए यहां पर केमिकल रिएक्शन नहीं हो पाएगी, ये केमिकल इफेक्ट शो नहीं करेगा। क्लियर है? तो AC does not show chemical effect. तो एसी कौन सा इफेक्ट शो करता है? एसी शो करता है हीटिंग इफेक्ट मेजरली और मैग्नेटिक इफेक्ट। क्लियर है? हाँ, कई केसेस में इस इसकी जो मैग्नेटिक फील्ड है वर्क नहीं कर पाती, तो आपको कई जगह लिखा भी मिल मिल सकता है कि AC does not show magnetic effect. तो आपको एक बात समझनी है क्या कि एसी जो है, अच्छा जैसे कि अब मैं आपको बताता हूं, तो हमारी जो मेन डिस्कशन का पॉइंट अभी चल रहा है वो क्या है कि एसी जो है कौन सा इफेक्ट शो करता है, केमिकल इफेक्ट शो करता है और मैग्नेटिक इफेक्ट शो करेगा। मैग्नेटिक इफेक्ट की की हेल्प से हम ट्रांसफार्मर का जो है प्रिंसिपल है उसका, और वो एसी को डीसी में सॉरी एसी का जो वोल्टेज है उसको अप एंड डाउन कर देता है, ठीक है, यूजिंग मैग्नेटिक फ्लक्स। ठीक है, चलो अभी आपको समझाएंगे। तो अभी यहाँ पर हम बात कर लेते हैं थोड़ी सी आरएमएस वैल्यू ऑफ करंट की बात कर रहे हैं, तो तो बात हमने कहा कि ये तो इफेक्टिव वैल्यू, तो हमें सर इसका मीनिंग समझ में आ रहा, आ रहा है। अब आरएमएस वैल्यू ऑफ करंट क्यों कहा गया है इसको, ठीक है, क्यों कहा गया? तो आंसर ये है कि अगर हम इस इफेक्टिव वैल्यू की कैलकुलेशन कर रहे थे तो हमने देखा कि इफेक्टिव वैल्यू को निकालें कैसे, इफेक्टिव वैल्यू को फाइंड आउट कैसे करेंगे। तो मेथड पाया गया कि यदि हम सभी इंस्टेंटेनियस वैल्यू ऑफ करंट का क्या करें, यदि हम सभी इंस्टेंटेनियस वैल्यू ऑफ करंट का स्क्वायर करें। देखो अगर मैं नॉर्मल मीन या एवरेज निकालना चाहता हूं तो कैसे निकालता हूं कि भाई जितनी वैल्यूज मेरे पास हैं, जितनी वैल्यूज मेरे पास हैं उन सभी को मैं क्या कर दूं, उन सभी का मैं डिवाइड कर दूं, ठीक है। जैसे ये सभी वैल्यू को ऐड करा और मैंने कहा तीन वैल्यू, तीन का डिवाइड कर दिया, ठीक है। अगर मेरे पास ये चार वैल्यूज हैं करंट की इंस्टेंटेनियस वैल्यूज, तो मैंने फोर का डिवाइड कर दिया। ऐसे एवरेज निकालता हूं, ऐसे मीन निकालता हूं, है ना। तो अभी समझिए ये क्या है, सिंपल वैल्यूज का मीन है। लेकिन अगर मैं आपसे ऐसा कह रहा हूं कि अगर मुझे स्क्वायर्स का मीन निकालना हो तो इसका मैंने स्क्वायर करा, स्क्वायर करा, सभी इंस्टेंटेनियस वैल्यूज का स्क्वायर करा और उसका जितनी वैल्यूज थी उनका डिवाइड कर दिया, तो ये किसका मीन हो गया, ये स्क्वायर का मीन हो गया। किसका मीन हो गया, स्क्वायर का मीन हो गया, ठीक है। अभी समझना, अगर मैं इसके ऊपर रूट और लगा दूं तो ये क्या हो गया, ये रूट है, ये रूट है किसका, root of square of या root of mean of square, मतलब सभी जो स्क्वायर वैल्यू है, पहले हमने क्या करा, पहले हमने सभी स्क्वायर वैल्यूज का, सभी स्क्वायर वैल्यूज का, स्क्वायर वैल्यूज का मीन निकाला और उसके बाद रूट लगा दिया। तो अगर हम ऐसे सॉल्व करते हैं तो हमें मिल जाती है रूट मीन स्क्वायर वैल्यू। क्या मिल जाती है? Root mean square value. तो इसको मैं थोड़ा सा अप टू एन डिजिट अगर बढ़ाता हूं I N square तक, तो ये जो है ये कितना हो जाएगा, तो अपॉन में आ जाएगा इसमें एन। तो इस तरीके से अगर मैं इफेक्टिव वैल्यू को कैलकुलेट करना चाहता था तो उसका मेथड क्या हुआ, उसका मेथड ये हुआ कि सभी इंस्टेंटेनियस वैल्यू का स्क्वायर करूं, फिर उसका एन से डिवाइड करके मीन निकाल दूं, फिर उसके बाद रूट लगा दूं। तो इस पूरे मेथड को में हमने क्या करा, हमने स्क्वायर के मीन के ऊपर रूट लगा दिया। तो इस वैल्यू को हम क्या कहने लगे, इस वैल्यू को हम और में कहने लगे आरएमएस, मतलब root mean square value. Clear है? अब अगर मेरे पास तरीके से ये दिया हुआ है, अब क्योंकि मेरे पास ना करंट जो है एक लंबे टाइम के लिए फ्लो हो रहा है, ठीक है, मान के चलिए, तो अब ऐसे बहुत सारी वैल्यूज होंगी, तो हम क्या करेंगे, तो हम क्या करेंगे, तो सिंपल सी बात है, तो हम क्या करेंगे, अगर हमारे पास बहुत सारी वैल्यूज होती हैं तो हमारे पास एक तरीका होता है। क्या तरीका होता है? तो हमारे पास ये, ये तरीका होता है कि अगर मुझे इस तरीके से, अब देखो ऐसा है कुछ, ये सभी वैल्यूज का सम करना है, क्या करना है, सभी वैल्यूज का सम। ये मीन, ये ये ऊपर क्या है, स्क्वायर का मीन है ना, देखो ये क्या है, ये I one है, ये आई टू है, ये I three है, ये आई फोर है, ये I N है, मतलब ये इंस्टेंटेनियस वैल्यू ऑफ करंट है ना, क्या है, करंट की इंस्टेंटेनियस वैल्यू, और ये है सबका स्क्वायर, ये है सबका स्क्वायर, ठीक। अब ये बताओ इंस्टेंटेनियस वैल्यू ऑफ करंट क्या पूरे टाइम के लिए फिक्स होती है? नहीं, ये तो बहुत छोटे से टाइम के लिए होती है ना, तो मैंने इसमें dt का इंटू कर दिया। क्लियर है? तो देखो अगर मैं सभी इंस्टेंटेनियस वैल्यू ऑफ करंट को जोड़ना चाहता हूं, ऐड करना चाहता हूं, तो फिजिक्स में मुझे आ, क्या तरीका है उसका, इंटीग्रेशन करना। क्या करना है? इंटीग्रेशन करना है। क्या करना है? इंटीग्रेशन करना है, ठीक है। अच्छा, और उसके बाद क्या करूंगा, उसके बाद मैं इसमें टोटल टाइम का डिवाइड कर देता हूं। क्या कर देता हूं? टोटल टाइम का डिवाइड कर देता हूं। बात समझ में आ रही है? देखो क्या हो रहा है कि जैसे जब मेरे पास, मुझे नहीं पता कितनी वैल्यूज हैं, तो मैं क्या करूंगा, इसमें टोटल टाइम का डिवाइड कर दूंगा, है ना, क्योंकि मैं एक फिक्स टाइम के लिए निकाल रहा हूं। तो अब देखो फिर मुझे रूट वगैरह का चक्कर ऐसे लगाना पड़ेगा, तो मैं क्या करूंगा, सीधी सी बात, मैं ऐसा कर सकता हूं कि मैं I R M S की वैल्यू निकाल लेता हूं। किसकी? I R M S मतलब अगर मैं आरएमएस की करंट की आरएमएस वैल्यू निकालना चाहता हूं तो इस तरह से निकालूंगा। अब इसके ऊपर रूट है, क्या है इसके ऊपर? रूट है, है कि नहीं? तो मैं एक काम करता हूं कि रूट नहीं, रूट थोड़ा सा देखने में अजीब सा डफ सा लगेगा, तो मैं इस रूट को हटा के यहाँ पे I R M S का स्क्वायर कर सकता हूँ। क्लियर है? ये रूट हटके यहाँ से ऐसे आ गया। तो कभी मुझे इसका डेरिवेशन करना है, इसको सॉल्व करना है, तो इस तरीके से मैं रूट हटा के यहाँ पे I R M S square कर सकता हूँ। तो इस फॉर्मूले को मैं इस तरीके से भी लिख सकता हूँ। बताओ जरा, क्लियर है? ठीक है, तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। ठीक, तो ये एक सर्टेन टाइम के लिए, देखो टाइम तो क्योंकि मैं टी लिख रहा हूँ ना नीचे, तो टोटल टाइम तो मैं ले ही लिया, तो वहां पे मुझे इंटीग्रेशन साइन लगाने की जरूरत नहीं है। क्लियर है ना? ठीक है, जब ये स्क्वायर हटेगा तो रूट वगैरह लग जाएगा। क्लियर, आगे बढ़ जाते हैं थोड़ा सा। अभी यहां पर ना, यहां पर कुछ छोटी छोटी चीजें हैं। चलो अभी हम डेरिवेशन भी करेंगे। तो देखो आरएमएस वैल्यू का हमें डेरिवेशन भी करना है, तो डेरिवेशन हम करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता रहा हूँ आरएमएस वैल्यू का हमें डेरिवेशन भी करना है। देखो तो डेरिवेशन में कोई बहुत ज़्यादा ज़रूरी चीज़ें हैं क्या? नहीं है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी चीज़ें हैं। ठीक है, तो अभी हम डेरिवेशन करने वाले हैं इसका, लेकिन उससे पहले कुछ ज़रूरी चीज़ें, जैसे इंटीग्रेशन में कुछ चीज़ें काम आएगी, वो सारी चीज़ें हम समझेंगे। तो आइए, आरएमएस वैल्यू किस तरीके से लिखा जाता है ये आपको समझ में आ गया। ठीक है, ठीक है, ये आपने देख लिया आरएमएस वैल्यू क्या होती है, इसका फॉर्मूला वगैरह कैसे बनता है, ये आपको सब कुछ समझ में आ गया ना। ठीक, अभी हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और इस पर बेस्ड कुछ छोटे छोटे से क्वेश्चन ये जिस तरीके से पूछे जाते हैं वो कर लेते हैं। ठीक है, अब आपको ये बताना है, आपको ये बताना है इस क्वेश्चन का आप मुझे आंसर करेंगे। हाँ, इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे बताएंगे कि इसका आंसर क्या हो रहा है। देखिए जरा, असर्शन दिया हुआ है और इसमें लिखा है alternating current does not show magnetic effect. ठीक है, उसके बाद क्या है, alternating current varies with time, reason में दिया है। तो इसका आंसर आपको मुझे बताना है। क्या बताना है? आ, इसका आंसर आपको मुझे बताना है कि alternating current does not show magnetic effect, इसका आंसर क्या होने वाला है। ठीक है, बात समझिए, क्या alternating current magnetic effect show नहीं करेगा? तो उसका आंसर है alternating current magnetic effect show करेगा। ये मैग्नेटिक फील्ड बनाता है, लेकिन कैसी? ऑल्टरनेटिंग मैग्नेटिक फील्ड बनाता है। कैसी मैग्नेटिक फील्ड बनाता है? Alternating magnetic field. तो इसका मतलब ये है कि यहां पर ये लिखा होना चाहिए था alternating current show magnetic effect. तो ये जो असर्शन है इन्होंने गलत दे दिया, तो असर्शन गलत है। अच्छा, इसके बाद देखो alternating current varies with time, तो Alternating current तो टाइम के साथ वेरी करता है। तो आप जरा यहां पर देखिए, आप जरा यहाँ पे देखिए कि यहाँ पर क्या सही है क्या गलत है, कौन सा आंसर सही है। देखिए जरा कौन सा आंसर यहाँ पर सही है। तो असर्शन इज इनकरेक्ट, असर्शन यहाँ पे इनकरेक्ट दिया है, जबकि रीजन कैसा है, रीजन हमें करेक्ट दिया हुआ है। तो इसका जो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, सी। अच्छा देखो, कई बार हमें ये देखने को मिलता है, कई बार हमें ये देखने को मिलता है कि Alternating current जो है ये मैग्नेटिक इफेक्ट शो नहीं करता। कई बार हम देखते हैं कि alternating current magnetic effect show नहीं करता। देखो, तो देखो मैंने भी इसको आ, कई सारे बुक्स वगैरह में इसका जो आंसर है उसके अकॉर्डिंग मैंने आपको जो है इसको करेक्ट करके बताया हुआ है, शायद ये चेंज हो जाए। ठीक है, देखो तो आप देखो, जैसे मान के चलो मैं आपसे कहता हूं कि अगर हमारे पास एक गैल्वेनोमीटर है, क्या है, गैल्वेनोमीटर या अमीटर, चलो मैं सिंपल सी बात, गैल्वेनोमीटर तो आपने पढ़ा है ना, तो अगर मेरे पास एक गैल्वेनोमीटर है तो गैल्वेनोमीटर में क्या होता है ना कि आप जानते हैं कॉइल होती है, क्या होती है, एक कॉइल होती है, ठीक है, और यहां पर इस तरह से मैग्नेटिक पोल्स होते हैं। जब इस कॉइल में करंट फ्लो होता है, जब इस कॉइल में करंट फ्लो होता है तो क्या होता है, ये कॉइल ऐसे घूमती है, ठीक है, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड में रखे होने से करंट कैरिंग कॉइल पे टॉर्क लगता है, क्लियर है। लेकिन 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 देखो, लेकिन ये कब होता है, सिर्फ डायरेक्ट करंट के केस में, ठीक। अगर Alternating current हमने यहां पर रखा है, Alternating current रखा है, तो अभी क्या होता है, Alternating current, क्योंकि करंट की डायरेक्शन जो है आ, काफी रैपिडली बदलती है, तो एक बार टॉर्क लगेगा इस इस डायरेक्शन में, एक बार टॉर्क लगेगा इस डायरेक्शन में, मतलब एक सेकंड में पचास बार इस साइड, पचास बार इस साइड, तो ये कॉइल हमें स्टेशनरी ही नजर आएगी। मतलब मैग्नेटिक फील्ड भले ही इस पर टॉर्क लगा रही है, लेकिन ये ये जो है ये घूमेगी नहीं, तो इसका जो पॉइंटर है ये कोई भी रीडिंग शो नहीं कर पाएगा, हमें स्टेशनरी नजर आएगा। तो इस इस केस में, गैल्वेनोमीटर केस में जो एसी का जो इफेक्ट है, मैग्नेटिक इफेक्ट है, ये हमें शो नहीं होता। इसलिए हम थोड़ा ता, ताकत लगा के इस बात को कहते हैं कि आ, जो Alternating current है ये हीटिंग इफेक्ट को हमेशा शो करता है, जैसे डीसी करता है वैसे ही एसी करता है, ठीक है। तो कभी भी कंपैरिजन करनी हो तो हमेशा डीसी और एसी कंपैरिजन करते हैं हीटिंग वाले केस में। ऐसे कौन सा इफेक्ट है जो दोनों शो करते हैं आ, एक ही जैसे तरीके से, तो आंसर है हीटिंग इफेक्ट, ठीक है। नाउ तो अभी आप ये देखिए एसी करंट को ये मेजर नहीं कर पाता, कौन सा, मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर या सिंपल गैल्वेनोमीटर, ठीक है। तो अभी आप ये देखें फिर कैसा जो है डिवाइसेस हम यूज करते हैं, ठीक। तो हम हीटिंग इफेक्ट पर बेस्ड डिवाइसेस हम यूज करते हैं एसी को मेजर करने के लिए, ठीक है। तो हम क्या लिखेंगे, devices Devices based on heating effect of current are used to measure are used to measure AC instead of devices based on magnetic effect of current। ठीक है, बात समझ में आ गई है। चलिए, तो अगर आ, पूछा जाए कि भाई कौन सा अमीटर यूज हम करते हैं, तो एक अमीटर होता है हॉट वायर अमीटर। कौन सा? Hot wire ammeter. Hot wire ammeter का हम यूज करते हैं करंट, एसी करंट को मेजर करने के लिए। ठीक है, और तो ये सिंपल सी बात है, ये जो आई स्क्वायर आर टी है, ये जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग पर बेस्ड होते हैं ये सभी के सा, सारे के सारे डिवाइसेस। ठीक है, बात समझ में आ गई। और एसी करंट को मेजर करने के लिए तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ठीक है, देन हम आगे बढ़ते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखो, तो यहां पर मैं इतने कंक्लूजन पे आ सकता हूं कि जो हीटिंग इफेक्ट है ना, वो दोनों के लिए बहुत ज़्यादा, डीसी के लिए और एसी के लिए, दोनों के लिए बहुत काम की चीज़ है। अच्छा, तो अभी हम बात कर रहे थे ना आरएमएस वैल्यू की। किसकी बात हम कर रहे थे? अभी हम बात कर रहे थे बच्चों आरएमएस वैल्यू की। तो हमेशा आपको समझना है कि आरएमएस वैल्यू का फिर यूज क्या हुआ सर? आरएमएस वैल्यू का यूज ये हुआ कि अगर किसी डिवाइस पे, अगर मैं देखो, अब मुझे पता पड़ गया कि मुझे जैसे जीरो टू टेन एम्पियर मेरा करंट है, Alternating current की वैल्यू जीरो से लेकर टेन एम्पियर के बीच में लाई करती है, तो मुझे कौन सा करंट बोलना है? तो आंसर है कि हमारे सभी डिवाइसेस पे अब जीरो से टेन एम्पियर नहीं लिखा होता, हमारे डिवाइसेस पे लिखी होती है आरएमएस वैल्यू। क्या लिखी होती है? RMS value. तो आरएमएस वैल्यू कितनी है? हमने कहा भाई जीरो टेन एम्पियर की सेवन एम्पियर, तो हाँ, तो हमारे डिवाइसेस पे जो लिखा है वो आरएमएस वैल्यू लिखी होती है। जैसे मान के चलो अगर लिखा है कि भाई इस स्विच में, इस स्विच में 16 एम्पियर करंट फ्लो होता है, क्लियर, जो मेरे नीचे स्विच लगा है उसमें सिक्सटीन ए लिखा है, 16 एम्पियर, तो इसका मतलब है कि Alternating current लिखा है इसमें 16 एम्पियर। तो आप अभी सोचिए कि 16 एम्पियर करंट फ्लो हो रहा है, वो भी ऑल्टरनेटिंग, तो वो कौन सा करंट लिखा है? वो हमेशा आरएमएस वैल्यू ऑफ करंट लिखी होती है। कौन सी वैल्यू? आरएमएस वैल्यू या इफेक्टिव वैल्यू ऑफ करंट। तो अगर हमारे किसी डिवाइस पे लिखा है कि ये डिवाइस, जैसे ये कैमरा 4 एम्पियर का Alternating current लेगा, तो 4 एम्पियर कौन सा है?
4 एम्पियर क्या? तो वो जो 4 एम्पियर जो बताया जाता है ये आरएमएस वैल्यू होती है। तो इसका मतलब ये हुआ कि हमारे किसी भी डिवाइस पर जो रेटिंग होती है करंट की, जैसे लिखा है कि ये डिवाइस 220 वोल्ट ऑल्टरनेटिंग वोल्टेज लेता है, तो वो जो 220 वोल्ट जो लिखा है ना वो इफेक्टिव वैल्यू ऑफ वोल्टेज लिखी है। जैसे इफेक्टिव वैल्यू ऑफ करंट होती है वैसे इफेक्टिव वैल्यू ऑफ वोल्टेज होती है। क्लियर है? अगर लिखा है कि ये डिवाइस 16 एम्पियर Alternating Current पर चलता है, इसका मतलब वो 16 ampere effective value of current लिखी है। तो जो मार्क्ड वैल्यू ऑफ वोल्टेज और करंट होती है वो इफेक्टिव वैल्यू होती है। तो हमारे सभी डिवाइसेस पर जो इंफॉर्मेशन दी जाती है करंट की वो आरएमएस वैल्यू होती है। ठीक है, चलिए ये बात आपको समझ में आ गई। अच्छा, अब आरएमएस वैल्यू कितनी होती है ये भी मैं आपको बता देता हूं, उसकी कैलकुलेशन भी हम करेंगे। अगर मैं बात करूं कि पीक वैल्यू, सर हमें कैसे पता पड़ेगा कि अगर 0 टू 10 एम्पियर करंट फ्लो हो रहा है तो 7 एम्पियर करंट देगा, या 0 टू 15 एम्पियर करंट फ्लो हो रहा है तो कितने एम्पियर का इफेक्टिव करंट हम बोल सकते हैं। तो हमेशा याद रखेंगे कि आरएमएस वैल्यू और पीक वैल्यू, जिसको हम मैक्सिमम करंट ही बोलते हैं, तो जैसे आरएमएस वैल्यू और मैक्सिमम वैल्यू का जो रिलेशन होता है होता है I naught by root two. मतलब अगर मैं कहूं कि कोई भी Alternating Current है ये 0 से 30 एम्पियर में लाई कर रहा है, मतलब करंट का जो मैग्नीट्यूड है वो 0 से 30 एम्पियर के बीच में लाई करता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर मैं इफेक्टिव वैल्यू या आरएमएस वैल्यू निकालना चाहूंगा इस करंट की, मतलब ये करंट मुझे कितने एम्पियर का वर्क करके देगा, कितने एम्पियर का इफेक्ट प्रोड्यूस करेगा, तो इसकी जो मैक्सिमम वैल्यू है आई नॉट, उसमें अगर मैं रूट टू का डिवाइड कर दूंगा तो यहां से मुझे मिल जाएगा, क्या मिल जाएगा, यहां से मुझे मिल जाएगी peak value, sorry effective value. तो इतने एम्पियर का जो है ये इफेक्ट प्रोड्यूस करेगा, तो हमारे सभी डिवाइसेस पे ये लिखा होता है। अच्छा, अब ये जो रिलेशन है आरएमएस वैल्यू और पीक वैल्यू का जो रिलेशन है, हम इस रिलेशन को डिराइव करने वाले हैं। उसके लिए हमें कुछ इंटीग्रेशंस की जरूरत पड़ेगी, कुछ रूल की जरूरत पड़ेगी, तो वो सभी रूल मैं आपको इंटीग्रेशन के रूल बता देता हूं। और क्या मेथड होगा, ये मेथड मैंने आपको बता दिया, I R M S square is equal to integration of I square D T upon T. Clear है? ठीक, बात समझ में आ रही है। चलो अभी हम थोड़ा सा आपको बताते हैं कि कुछ गोल्डन रूल्स कौन से हैं। तो यहाँ पर ना हम कुछ इंपॉर्टेंट कुछ गोल्डन रूल की बात करते हैं। जैसे कि अगर मैं कभी भी एवरेज वैल्यू निकालना चाहता हूं साइन टू ओमेगा टी की, कॉस टू ओमेगा टी की, साइन ओमेगा टी की या कॉस ओमेगा टी की एवरेज वैल्यू अगर निकालना चाहता हूं तो कंप्लीट साइकिल के लिए जो आंसर आता है वो जीरो आता है। सर ये जीरो कैसे आता है? तो कभी भी आप साइन टू ओमेगा टी का टाइम के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेशन करेंगे फॉर कंप्लीट साइकिल। याद रखिए क्या कहा, for complete cycle. Complete cycle का मतलब है कि जो लिमिट होगी ये होगी जीरो से लेकर के टी तक। तो जब लिमिट जीरो से लेकर टी होगी आ, किसी भी केस में, चाहे sine two omega t, cos two omega t, sine omega t, cos omega t, तो हर बार जो आंसर आएगा वो क्या आएगा आपका, जीरो आएगा। क्या आएगा, जीरो आएगा। ठीक है, चलिए तो याद रखेंगे आप इसको, तो मतलब बिना सॉल्व करे ही आप बता सकते हैं। मैंने क्या कहा, मैंने क्या कहा आपसे, मैंने आपसे ये कहा फॉर कंप्लीट साइकिल, लेकिन इस वाले केस में क्या कंप्लीट साइकिल लिखा है, क्या लिमिट जीरो से लेकर टी तक है? आंसर है नहीं, नहीं है ना। तो इसका इंटीग्रेशन क्या होगा सर, बता देता हूं आपको। टाइम के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेशन कर रहे हैं, मतलब टी के रिस्पेक्ट में। तो याद रखिए, देखो क्या होता है, क्या होता है, जैसे मान के चलो कि साइन टू ओमेगा टी लिखा है, पीछे लिखा है डी टी, इसका मतलब है टाइम के रिस्पेक्ट में इसका इंटीग्रेशन होना है। तो सिंपल सी बात है, साइन थीटा का इंटीग्रेशन होता है माइनस कॉस थीटा इंटीग्रेशन। ठीक है, तो आपने यहाँ पे लगाया माइनस साइन, क्या लगाया, माइनस साइन, माइनस। अब देखो साइन टू ओमेगा टी है तो minus cos two omega t. अब क्योंकि जो इंटीग्रेशन है ना वो टाइम के रिस्पेक्ट में हो रहा है, तो उस टाइम के सामने, मतलब ये जो टी के सामने जो कुछ भी लिखा है ना उसको अपॉन में भेज दो, तो minus two minus cos two omega t upon two omega, clear है। अच्छा, इसी तरीके से कॉस टू ओमेगा टी का इंटीग्रेशन क्या होगा, ये हमेशा याद आपको रखना है, कितना होगा, कॉस का इंटीग्रेशन हुआ साइन टू ओमेगा टी, और क्योंकि टाइम के रिस्पेक्ट में हो रहा है तो इसके सामने वाली सभी चीज को आप नीचे ले आएंगे। अगर only only cos omega t होता तो टाइम के आगे सिर्फ ओमेगा होता तो ओनली अपॉन में ओमेगा आ जाता। ठीक है, अब इंटीग्रेशन है भाई साहब, ये, ये इंटीग्रेशन हो गया, ये डिफरेंशियल है। अब डिफरेंशियल में साइन का इंटीग्रेशन होता है कॉस, तो साइन कॉस ओमेगा टी का इंटीग्रेशन हो गया कॉस टू ओमेगा टी। अब टाइम के टाइम के रिस्पेक्ट में डिफरेंशियल करा है, तो अभी जो टाइम के सामने जो लिखा है ना, जैसे टू ओमेगा लिखा है तो टू ओमेगा आगे आ जाएगा। इंटीग्रेशन में डिवाइड में चला जाता है और डिफरेंशियल में इनटू में आ जाता है। इसी तरीके से अगर यहां पे लिखा है कॉस टू ओमेगा टी का डिफरेंशियल करना है तो ये कितना हो जाएगा, जरा देखिए, जरा देखिए, तो कॉस का डिफरेंशियल होता है माइनस साइन, तो minus sine two omega t, cos का तो साइन हो गया, अब इस टू ओमेगा टी का क्या हो जाएगा, Two omega. बताओ जरा, क्लियर है ना? अच्छा, ये आपको मुझे बताना है, चाहे मैं ही आपको बता देता हूं। अगर इसका इंटीग्रेशन करना है मुझे कॉस ओमेगा टी का, या चलो साइन का कर लेता हूं, साइन का ज़्यादा यूज पड़ेगा। साइन ओमेगा टी का अगर मुझे इंटीग्रेशन करना है टाइम के रिस्पेक्ट में, तो साइन का इंटीग्रेशन माइनस कॉस होता है, तो माइनस कॉस ओमेगा टी को ओमेगा टी पुट करा, अपॉन में क्या आ जाएगा, टी के सामने क्या लिखा है, ओमेगा, ठीक है। अगर मुझे डिफरेंशियल करना है डी बाय डी टी, ठीक है, डिफरेंशियल करना है किसका, साइन ओमेगा टी का, तो आप ये देखिए डिफरेंशियल होगा इसका, साइन का कॉस हो जाएगा कॉस ओमेगा टी, इस टी के सामने क्योंकि ओमेगा लिखा है तो ये ओमेगा आ जाएगा आगे इनटू में, बताओ। तो ये बेसिक रूल्स हैं, ये आपको पता होने चाहिए, क्लियर है। अच्छा, इसके बाद हम समझते हैं कि किस तरीके से एवरेज वैल्यू, आरएमएस वैल्यू, सारी चीजें हम कैलकुलेट करेंगे, क्लियर है। भूल तो नहीं जाओगे, आरएमएस वैल्यू भूल तो नहीं जाओगे, है कि नहीं? वापस से हम ज्वाइन करेंगे आरएमएस वैल्यू को, ठीक है। आप चाहो तो हम पहले भी आपको सॉल्व करा सकते हैं आर एम एस वैल्यू, ठीक है, लेकिन पहले आप एवरेज वैल्यू कर लोगे थोड़ा ज़्यादा ठीक रहेगा, ठीक। चलो एवरेज वैल्यू की बात करते हैं। तो सबसे पहले हमने कौन सी हाफ साइकिल करें, फुल फुल साइकिल कर रहे हैं, आ, ठीक है। तो पहले जो है ये चल रही है एवरेज वैल्यू फुल साइकिल के लिए, किसके लिए, फुल साइकिल के लिए। चलो मैं लिख देता हूँ यहाँ पे, बाय मिस्टेक यहाँ पे हाफ लिख गया तो हम इसको फुल कर देते हैं, ठीक है। चलो ये फुल साइकिल के लिए हो गया, बढ़िया फॉन्ट में लेके आए इसको, कैलिबरी, ठीक है। चलिए ऐसे ही वाले फॉन्ट अपन ने यूज़ करे हैं, ठीक है, ताकि हेडिंग आपकी बढ़िया बन जाए, शानदार सी हेडिंग। चलो फुल साइकिल के लिए है तो हम इस फुल साइकिल को यहाँ पे फुल कर देते हैं, इसको खिसका के ऊपर ले जाओ, देख रहे हो कितने फीचर्स हैं इसके अंदर, ठीक है। तो अपन को करना है एवरेज वैल्यू ऑफ एसी निकालनी है कंप्लीट साइकिल के लिए, ठीक है। तो अगर हमारे पास पूरी, जैसे आप समझते हैं कि एक साइकिल कब पूरी मानी जाती है, जैसे मीन पोजीशन से स्टार्ट घूम घाम के वापस से मीन पोजीशन पे आ जाए तो हम इसको बोलते हैं एवरेज वैल्यू ऑफ एसी, ठीक। तो मैंने आपको बताया था, तीनों जब बातें बताई थी, एवरेज वैल्यू का फॉर्मूला क्या होता है, total charge upon total time. Average value of current का फॉर्मूला क्या है, total charge upon total time. तो पहले हमें निकालना पड़ेगा टोटल चार्ज। अभी आसान है डेरिवेशन, बहुत आसान है। देखिए क्या करना है, सबसे पहले मैं आपसे कहता हूं कि हमने कहा कि करंट की इंस्टेंटेनियस वैल्यू क्या है, तो हम लिखते हैं let instantaneous value of current is I is equal to I naught sine omega t.
क्लियर है ना? अब देखो, मान के चलो, मान के चलो कि चार्ज यदि बहुत छोटे से टाइम के लिए फ्लो हो रहा है, लेट चार्ज फ्लो, जैसे चार्ज अगर एक कांस्टेंट चार्ज बहुत छोटे टाइम के लिए फ्लो हो रहा है तो हम जानते हैं कि I is equal to क्या होता है, I is equal to होता है dq by D T, dq by D T होता है dq by D T, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, हम ऐसा कर लेते हैं कि भाई चार्ज की वैल्यू, अगर मुझे स्मॉल चार्ज की वैल्यू निकालनी है, मतलब dt टाइम में कितना चार्ज फ्लो हो जाएगा, तो हम लेंगे dq is equal to I D T। क्या लेंगे, dq is equal to I D T। Clear है? ठीक है, ठीक। अब देखो मुझे क्या करना है, मुझे निकालना है कभी भी एवरेज करंट अगर निकालना तो एवरेज करंट का फॉर्मूला होता है total charge upon total time. क्या होता है? Total charge upon total time. ये कैसा चार्ज है सर? ये तो बहुत छोटा सा चार्ज है। हाँ, तो अगर मैं टोटल चार्ज निकालना चाहता हूं तो मैं ये जो dq लिखा है इसका इंटीग्रेशन कर दूंगा। क्या कर दूंगा? इंटीग्रेशन, ठीक है। तो मुझे क्या मिल जाएगा? टोटल चार्ज मिल जाएगा, ठीक है। चलो, तो अब मैं क्या करता हूं कि यहां पर मेरे पास dq लिखा है I D T, dq is equal to क्या हो गया? I D T. Let's say this is your equation number one, या कोई भी इक्वेशन झोल में नहीं पड़ेंगे अपन, फिर नहीं फिर दिक्कत आएगी। तो मैं क्या करूंगा, total charge upon total time में वैल्यू पुट करनी है, तो टोटल चार्ज कैसे निकालूंगा? भाई मेरे पास छोटे चार्ज की वैल्यू दी है, dq is equal to क्या हो गया? I D T. अब मैं क्या करूंगा कि इस I की वैल्यू पुट कर दी मैंने, I की वैल्यू क्या होती है? I naught sine omega T. तो यहां पर मैं क्या करूंगा, टोटल चार्ज निकालने के लिए इंटीग्रेशन करा। अब क्योंकि इस डेरिवेशन का नाम क्या है, average value of current for complete cycle या for full cycle, full cycle की बात कर रहे हैं तो जो लिमिट आएगी वो टोटल टाइम की पूरे साइकिल के लिए आएगी, तो जीरो से लेकर के टी, हाफ साइकिल होती तो लिमिट आती जीरो से लेकर के टी बाय टू, बस इतना ही चेंज होता है। तो देखो हम क्या करेंगे, टोटल चार्ज निकालने के लिए डी क्यू का इंटीग्रेशन, तो यहाँ पर भी हमने इंटीग्रेशन करा तो क्या आ गया, I naught sine omega T. क्या आ गया, I naught sine omega T. अब देखिए जरा, तो ये जो आई नॉट है, ये आई नॉट आ गया बाहर, ये डी क्यू है, ये क्यू है, आई नॉट है, समझना, ये आई नॉट है, ये क्यू है और ये आई नॉट है। तो क्योंकि ये आई नॉट बाहर आ गया, सर क्यों आ गया, उसका रीजन ये है कि आई नॉट का मतलब क्या है, मैक्सिमम वैल्यू। अब मैक्सिमम वैल्यू तो चेंज नहीं हो रही ना, मैक्सिमम वैल्यू चेंज तो कांस्टेंट है, ये बाहर आ गई, ठीक। और वैसे भी हम समझते हैं कि ये इंटीग्रेशन टाइम के रिस्पेक्ट में होना है, तो टाइम से जुड़ी हुई चीजें अंदर रखो, बाकी सबको बाहर निकाल दो, ठीक है। अभी हमने क्या समझा कि साइन ओमेगा टी का इंटीग्रेशन करा, क्या आ गया, माइनस, देखो माइनस आगे लगा दिया, minus cos omega t, time के रिस्पेक्ट में तो टाइम के आगे जो लिखा है वो अपॉन में पहुंचा दिया, इंटीग्रेशन होने के बाद लिमिट पीछे पहुंच गई जीरो से लेकर टी। अभी अपन क्या करेंगे, अभी हम देखो ये ओमेगा को भी हमने बाहर निकाल दिया तो क्या बन गया, minus I naught upon omega, ये बन गया, ठीक है। अभी एक्चुअल में हुआ क्या कि जब हमने ओमेगा को बाहर निकाला, Q is equal to minus I naught upon omega, तो अंदर क्या बच गया, अंदर बच गया cos omega t, small t लिखा है, cos omega t, और लिमिट है जीरो से लेकर t तक। तो इसका मतलब ये हुआ कि अब मैं लिमिट पुट करूंगा। लिमिट कैसे पुट करूंगा कि जहां जहां ये स्मॉल टाइम के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेशन हुआ ना, तो टाइम की जगह लिमिट पुट करूंगा। तो जहां जहां ये स्मॉल टी लिखा है उसकी जगह एक बार अपर लिमिट कैपिटल टी है और फिर उसके बाद माइनस के बाद upper lower limit small t है। तो आप जरा यहाँ पे देखिए, आप जरा यहाँ पे देखिए, minus I naught upon omega as it is, cos की जगह कॉस ओमेगा की जगह कॉस ओमेगा, एक बार स्मॉल टी की जगह अपर लिमिट, फिर एक बार स्मॉल टी की जगह लोअर लिमिट। तो आप यहां पर ये देखिए, आप यहां पर ये देखिए कि माइनस आई नॉट ओमेगा साथ में चल रहा है, ठीक है। ओमेगा की वैल्यू क्या होती है, टू पाई बाई टी, क्या होती है, टू पाई बाई टी, ठीक है। और टी की जगह में टी लिखा, ओमेगा का इंटू जीरो से होगा तो क्या आएगा, कॉस जीरो, क्योंकि ये एक्चुअल में क्या है, कॉस, मान के चलो कॉस ऐसा है 45 इंटू टू होता तो कॉस 90 बन जाता ना, है ना। इसी तरह से यहां पर ये ओमेगा की कुछ भी वैल्यू हो सकती है, उसका इंटू जीरो से हुआ तो ये कॉस जीरो बनेगा, ना कि पूरी वैल्यू जीरो होगी, ठीक है। तो देखो हमने क्या देखा कि ये बन गया कॉस जीरो, कॉस जीरो की वैल्यू होती है वन, ये हमने पुट करा। यहाँ पर टाइम से ये टाइम कैंसिल हो सकता था तो हमने यहाँ पर इसको ऐसे कैंसिल कर दिया, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे क्या बचा, कॉस टू पाई, और यहाँ क्या बचा, माइनस का वन। तो कॉस टू पाई मतलब कॉस 360 डिग्री की वैल्यू होती है वन, और यहाँ पे माइनस का वन चल ही रहा है। तो हमने क्या देखा कि वन से ये वन कैंसिल हुआ तो मतलब जीरो आ गया, इस जीरो का इंटू पूरी इस वैल्यू से हुआ तो हमने क्या देखा कि टोटल चार्ज जो निकल के आया एक फुल साइकिल के लिए वो कितना निकल के आया, जीरो। कितना निकल के आया, जीरो, ठीक है। तो अगर मैं एवरेज वैल्यू ऑफ करंट निकालना चाहता हूं तो उसके लिए फॉर्मूला कौन सा लगाऊंगा, फॉर्मूला लगाऊंगा कि I average is equal total charge upon total time. तो हमने देखा, तो हमने देखा कि आई एवरेज जो है वो क्या है, जीरो बाई टी, मतलब टोटल चार्ज कितना है जीरो, और टाइम का हमने डिवाइड कर दिया। तो एवरेज वैल्यू ऑफ करंट जो निकल के आई कंप्लीट साइकिल के लिए वो क्या निकल के आई, जीरो निकल के आई, ठीक है। याद रखिए एवरेज वैल्यू कंप्लीट साइकिल के लिए करंट साइकिल की लिए क्या निकल के आती है, जीरो, ठीक है। तो आपसे क्वेश्चन पूछा था, जो चीज मैंने अभी हटाई उसमें आप या, याद रखिए, अगर आपसे पूछा गया कि why AC does not show chemical effect. पूछा जाए कि एसी केमिकल इफेक्ट शो क्यों नहीं करता, या एसी से हम गैल्वेनोमीटर में अमीटर में रीडिंग क्यों नहीं ले पाते, तो आप क्या बोलेंगे, सिंपल सी बात है, लॉजिकल बात आप कहेंगे यहाँ पर आ, कि भाई एवरेज वैल्यू एक कंप्लीट साइकिल के लिए करंट की एवरेज वैल्यू क्या है, जीरो है, इसलिए ये केमिकल इफेक्ट शो नहीं करेगा। क्लियर है, बस इतनी सी बात आप ध्यान रखेंगे। ठीक, तो कभी पूछा जाए कि अमीटर से रीडिंग क्यों नहीं ले पाते, तो नॉर्मल अमीटर से, तो आंसर क्या याद रखना कि करंट की एवरेज वैल्यू जीरो होती है कंप्लीट साइकिल के लिए, तो वो जो कांटा है वो जीरो पर ही शो करता रहेगा, डिफ्लेक्ट नहीं करेगा। ठीक है, ये चीज समझ में आई। तो इसके बाद, इसके बाद हम डेरिवेशन करेंगे, मतलब हम ये देखेंगे कि एवरेज वैल्यू कंप्लीट साइकिल के लिए तो कितनी आई, ये निकल के आई हमारी जीरो। क्या हाफ साइकिल के लिए एवरेज वैल्यू क्या होने वाली है, अभी हम समझ लेते हैं। तो देखो, हम सभी जानते हैं इंस्टेंटेनियस वैल्यू ऑफ करंट क्या है, I is equal to I naught sine omega t. पिछले वाले केस में जो लिमिट थी वो जीरो से लेकर के टी तक आई थी, बस इस वाले केस में लिमिट जीरो से लेके, क्योंकि हाफ साइकिल है तो लिमिट जीरो से लेके टी बाई टू हो जाएगी आधे टाइम के लिए। तो चार्ज की बात करें तो चार्ज कितना फ्लो हो रहा है, ये आ, अगर डी ये कैपिटल क्यू लिखा है तो कैपिटल क्यू लेके चलेंगे अपन, है ना। चलो, तो डी क्यू कितना हो जाएगा, I D T हो जाएगा। क्योंकि मुझे एवरेज करंट निकालना है तो फॉर्मूला फिर से वही रहेगा, total charge upon total time. लेकिन इस बार टाइम कितना है, इस बार टाइम है टी बाई टू, तो डिवाइड भी करेंगे ना, जैसे अभी हमने डिवाइड करा था, जैसे अभी हमने डिवाइड किया था तो देखो टोटल टाइम टी का डिवाइड करा था, लेकिन हाफ साइकिल में डिवाइड करेंगे तो टी बाई टू का करेंगे। क्लियर है, ठीक है, ये हो गया। नाउ आगे बढ़ते हैं। अब देखो हाफ साइकिल वाला डेरिवेशन हम कर रहे हैं तो लिमिट की बात कर लेते हैं सबसे पहले। तो इंटीग्रेशन, तो चार्ज की इक्वेशन क्या है हमारे पास, ये चार्ज की इक्वेशन हो गई, D Q is equal to I D T. समझना अभी क्या हुआ इस बार कि आई की जगह पे हमने पुट कर दिया I naught sine omega t. ठीक, टोटल चार्ज निकालना है हाफ साइकिल के लिए तो इंटीग्रेशन करेंगे, तो इंटीग्रेशन हमने करा इस वैल्यू का, बट लिमिट क्या हो गई इस बार, तो हमने देखा कि लिमिट जो लिखी है वो है जीरो से लेकर के टी बाई टू। फिर से आई नॉट को हमने बाहर निकाल दिया तो अंदर बचा sine omega t d t, मतलब साइन ओमेगा टी का इंटीग्रेशन होना है। साइन का इंटीग्रेशन होता है माइनस कॉस, तो माइनस साइन बाहर आ गया, cos omega t upon omega ये लिखा हुआ है, क्या लिखा है, cos omega t upon omega. ठीक है, ये Q is equal to minus I naught omega ये बाहर आ गया। अब मैंने इंटीग्रेशन वगैरह सारी चीज आपको ढंग से बताई दी है। कॉस ओमेगा टी ये लिखा हुआ है, ठीक है, लिमिट है जीरो से लेकर के टी बाय टू तक। तो पहले एक बार टी की जगह अपर लिमिट पुट करेंगे, फिर एक बार इस टी की जगह लोअर लिमिट पुट करेंगे। तो ध्यान से देखें, ये minus I naught by omega ये तो बाहर लिखा ही है, ठीक है, कॉस ओमेगा ये स्मॉल टी की जगह एक बार अपर लिमिट जो कि है T by two minus cos omega, और ये स्मॉल टी की जगह एक बार लोअर लिमिट जो कि है जीरो। बात समझ में आ रही है? तो हमने क्या करा, ये अलग कलर से मैंने ऑलरेडी दिखा दी, लिमिट को मैंने अलग कलर से दिखा दिया, ठीक है। देखिए जरा, तो ओमेगा की जगह मैंने पुट करा टू पाई बाई टी और अपर लिमिट की जगह टी बाई टू, तो यहाँ पर टी से कटेगा टी और टू से कटेगा टू, तो सिर्फ क्या बचा कॉस पाई। कॉस जीरो की वैल्यू होती है वन, क्लियर है। कॉस पाई मतलब कॉस 180 डिग्री, कॉस 180 डिग्री की वैल्यू होती है माइनस वन, जो कि हमने दिखाया है यहाँ पे, और यहाँ पर माइनस वन चली ही रहा है। तो आप ये देखो, तो ब्रैकेट के अंदर क्या बच गया, माइनस टू, तो माइनस टू का into minus I naught by omega से होगा, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, और चार्ज की वैल्यू क्या आ गई हाफ साइकिल में two I naught by omega, two I naught by omega. इसके बाद अगर हम यहाँ पर देखें कि मुझे निकालना है एवरेज करंट हाफ साइकिल के लिए, तो total charge upon total time during half cycle. तो चार्ज जो हमने निकाला है इसको हमने क्यू पुट करा, और जो टाइम जो हुआ हाफ साइकिल का उसको हमने टी बाई टू पुट करा। चार्ज की वैल्यू है two I naught by omega, और ये टी बाई टू ऊपर जाके हो गया टू बाई टी। तो आप यहाँ पर समझिए, देखो क्या क्या चीज़ें हैं मैं आपको समझा देता हूँ, है ना। नहीं आप कहोगे सर मुझे समझ में नहीं आया। देखो सिंपल सी बात है, मैं आपसे ऐसे कह सकता हूँ कि जो टोटल चार्ज हमने निकाला वो कितना है, two I naught upon omega, ठीक, और टोटल टाइम कितना है T by two, T by two, एक बार और टी बाय टू, ये टी बाई टू ऊपर जाएगा पलट जाएगा, तो two I naught upon omega और टी बाई टू ऊपर गया तो ये हो गया टू बाय टी, क्लियर है, ठीक है। तो ये बन गया मेरे पास four I naught upon omega T, four I naught upon, क्या मैं ओमेगा की जगह टू पाई बाई टी लिख सकता हूं और टी की जगह टी लिखा, तो आप ये देखिए क्या इस टी से ये टी कट सकता है, बिल्कुल कट सकता है। क्या इस टू से ये कट सकता है, बिल्कुल कट सकता है। तो ऊपर बचेगा two I naught upon pi. यही है average value of current in half cycle. क्या है, average value of current in half cycle. बात समझना, average value of current in half cycle. तो आप समझिए कि अगर मैं आपसे कहता हूं कि अगर मैं एवरेज वैल्यू निकालना चाहूं हाफ साइकिल के लिए तो वो कितनी होगी, कितनी होगी, तो two I naught by pi. अगर मैं आपसे ऐसा कहता हूं कि टू की जगह टू रखा और करंट जो है जीरो से टेन एम्पियर फ्लो कर रहा है, तो मैक्सिमम करंट हो गया ten ampere upon I naught की वैल्यू, मतलब पाई की वैल्यू क्या है थ्री पॉइंट वन फोर सिक्स, तो इसका मतलब है ट्वेंटी का डिवाइड, ट्वेंटी का डिवाइड करना है मुझे थ्री पॉइंट वन फोर सिक्स से। अगर मैं डिवाइड करता हूं तो जो एग्जैक्ट जो आंसर आएगा वो कितना होने वाला है, चलो अभी हम देख लेते हैं। एग्जैक्ट आंसर जो होगा ये होने वाला है हमारे पास, देखिए ज़रा, अगर मैं ट्वेंटी में डिवाइड करता हूँ, आय हाय ट्वेंटी कहाँ गया रे, ट्वेंटी में डिवाइड करता हूँ थ्री पॉइंट वन फोर सिक्स से, तो मुझे six point three five seven two निकल के आ रहा है। कितना निकल के आ रहा है? तो आप ये देखिए कि एवरेज वैल्यू ऑफ करंट जो होती है ये आती है सिक्स पॉइंट थ्री फाइव टू, ठीक है, एम्पियर। ये किसके लिए है आप ये देखो, अगर करंट जीरो से टेन एम्पियर एसी की हम बात कर रहे हैं, ten zero ten ampere AC की हम बात कर रहे हैं, तो इसके लिए एवरेज वैल्यू इतनी है, एवरेज वैल्यू इतनी है, और इफेक्टिव वैल्यू मतलब आरएमएस वैल्यू कितनी है सेवन पॉइंट जीरो वन एम्पियर या सेवन पॉइंट जीरो सेवन एम्पियर। ये कैसे निकाली? ये निकाली थी आई नॉट बाय रूट टू से, आरएमएस वैल्यू फॉर्मूला बताया था I naught by root two, clear है, ठीक है, ध्यान देंगे। तो यहाँ पर आपको समझ में आई कि इफेक्टिव वैल्यू और एवरेज वैल्यू अलग अलग है, इसीलिए हम जो है एवरेज वैल्यू नहीं बोलते हैं डेली बोलचाल में, क्लियर है। और ये हाफ साइकिल की बात कर रहे हैं, फुल साइकिल में तो एवरेज जीरो ही निकल के आने वाली है। अच्छा, अगर मैं सिर्फ इसको सॉल्व करता हूँ ना, अगर मैं सिर्फ इसको सॉल्व करता हूँ तो आप ये देखिए I average for half cycle, ध्यान से देखना, टू अपॉन पाई को मैं सॉल्व करता हूँ, टू अपॉन पाई को अगर मैं सॉल्व करूंगा ना, पाई की वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर सिक्स है और ये आई नॉट लिखा है, तो यहाँ पर ना आपको एक और चीज़ देखने को मिलेगी कि टू बाय पाई को मैं लिख सकता हूँ zero point six three five I naught. तो एवरेज वैल्यू जो है ये अप्रॉक्स सिक्सटी थ्री परसेंट होती है मैक्सिमम करंट की, ठीक है। और जो आपकी effective value RMS value वो अप्रॉक्स सेवेंटी परसेंट या सेवेंटी वन परसेंट होती है मैक्सिमम करंट की, क्लियर है। चलो ये बात हो गई। तो अभी हम करने वाले हैं आरएमएस वैल्यू के लिए डेरिवेशन, क्लियर है। आरएमएस वैल्यू क्या है अब आप सभी लोग जानते हैं, रूट मीन स्क्वायर वैल्यू होती है, ठीक है। और सॉल्व करने का तरीका क्या है, बड़ी सिंपल सी बात है कि आरएमएस वैल्यू को सॉल्व करने का तरीका बस इतना सा है कि आई आरएमएस मैं यहाँ पर लिखूंगा, आई आरएमएस मैं लिख करके चलूंगा, I R M S square is equal to होता है, देखो स्क्वायर रूट के बाद में बात करेंगे, क्या करना है, सभी इंस्टेंटेनियस वैल्यूज का देखो आरएमएस का एक बार फिर मतलब बताता हूं, root of mean of square of instantaneous value, मतलब सभी इंस्टेंटेनियस वैल्यूज का जो स्क्वायर हमने करा है, उसका जो मीन निकाला है, उसके ऊपर रूट लगाना है। तो सभी इंस्टेंटेनियस वैल्यूज का जो मीन हम निकालेंगे उसका सिंपल तरीका फिजिक्स में होता है इंटीग्रेशन के द्वारा। तो हमने इंटीग्रेशन से मीन निकाला और जो टोटल टाइम है उसका डिवाइड कर दिया। लिमिट जो हम लेके चल रहे हैं जीरो से लेकर के टी, वो जो है हम लेके चलेंगे, ठीक है। और यहाँ पर क्या लिखा है, I R M S, ठीक। अब क्योंकि रूट हमने अभी नहीं यूज करा है तो हमने यहाँ पे स्क्वायर लगा के चले हैं। क्लियर है, ठीक है। तो अभी देखो इसको हम डिराइव करेंगे, इसको हम डिराइव करेंगे। यहाँ पर भी जीरो से लेकर टी तक मैं लिमिट यूज कर दूंगा टोटल साइकिल, कंप्लीट साइकिल के लिए, तो ठीक है। चलिए तो अभी देखिए जरा, सिंपल सी बात है, एकदम सिंपल सी बात है। देखो क्या होता है, हम क्या निकालने वाले हैं, ये इसको हम ना और क्या बोलते हैं इसको समझ लो। इस क्वेश्चन को हम आ, और किस नाम से जानते हैं ये भी देख लेते हैं जरा। हाँ, इस क्वेश्चन को हम और एक और नाम से जानते हैं, relation between between peak value and RMS value of AC. Clear है? तो ये जो आपको दिख रहा है ना सामने, इसको हम और किस नाम से जानते हैं, पीक वैल्यू और मतलब मैक्सिमम एसी की मैक्सिमम वैल्यू और आरएमएस वैल्यू में क्या रिलेशन है, ये हमें ये डेरिवेशन बताएगा। मतलब जो हमने पढ़ा है अभी तक I naught by root two, ये हमें ये डेरिवेशन बता करके देगा। क्लियर है? ठीक है। चलो तो ये सारी चीज़ों को मैं थोड़ा सा ये नीचे शिफ्ट कर देता हूँ, ठीक है, क्योंकि स्लाइड भी सही सही दिखनी चाहिए, अच्छी अच्छी सी, ठीक। और इसको भी हम नीचे शिफ्ट कर देते हैं। आरएमएस वैल्यू तो आप समझते हैं क्या होता है। तो देखिए ज़रा, तो ये रिलेशन है, आप इसको याद रखेंगे, मतलब ये किस नाम से पूछा जा सकता है, ठीक है। देखो ज़रा, तो अभी हम क्या करेंगे, इसको हम सॉल्व करेंगे। तो देखिए, तो अभी हम बताने वाले हैं कि पीक वैल्यू और आरएमएस वैल्यू के बीच में क्या रिलेशन है। देखो सबसे पहले हमने कहा आरएमएस वैल्यू का square is equal to integration of I square D T by T, ये यहाँ से स्टार्ट करनी है। अब क्योंकि टाइम जो है हम इसको इंटीग्रेशन के बाहर ला सकते हैं तो वन बाई टी हमने लिख दिया, ठीक है, और आई स्क्वायर डी टी, बस सिंपल सी बात है। आप जानते हैं आई क्या है, इंस्टेंटेनियस वैल्यू ऑफ करंट, तो आई की जगह आ गया I naught sine omega T, क्योंकि आई के ऊपर स्क्वायर लगा है तो हमने इस वैल्यू का भी स्क्वायर कर दिया और ये बन गया I naught square sine square omega t और ये डी टी। क्लियर है? चलिए इसके बाद देखो ये जो आई नॉट स्क्वायर है, जैसे हम आई नॉट को बाहर निकाल लेते हैं तो आई नॉट स्क्वायर को भी बाहर निकाल लिया, आई नॉट स्क्वायर बाहर आ गया। ठीक, अभी देखिए, अभी यहाँ पे समझिए कि अंदर क्या बचा है, साइन स्क्वायर ओमेगा टी। क्या बचा है, साइन स्क्वायर ओमेगा टी। अब इस साइन स्क्वायर ओमेगा टी का हमें इंटीग्रेशन करना है कंप्लीट साइकिल के लिए, जीरो से लेकर के टी तक। किसके रिस्पेक्ट में, टाइम के रिस्पेक्ट में। किसके रिस्पेक्ट में, टाइम के रिस्पेक्ट में। याद रखो साइन ओमेगा टी का इंटीग्रेशन होता है, कॉस ओमेगा टी का इंटीग्रेशन होता है, लेकिन कभी भी साइन स्क्वायर ओमेगा टी का इंटीग्रेशन नहीं होता। क्या कहा, साइन स्क्वायर ओमेगा टी का इंटीग्रेशन नहीं होता। पहले हमें साइन स्क्वायर ओमेगा टी की ऐसी वैल्यू निकालनी पड़ेगी जो कि इंटीग्रेशन के लायक हो। तो साइन स्क्वायर ओमेगा टी की वैल्यू हमेशा याद रखिए क्या होती है, one minus cos two omega two, cos two omega t upon two. याद रखो, फिर से मैंने क्या कहा, मैं आपसे कह रहा हूं कि साइन स्क्वायर ओमेगा टी की वैल्यू आपको याद रखनी है। क्या वैल्यू होती है, तो याद रखिए साइन स्क्वायर ओमेगा टी आपको कहीं भी देखने को मिल जाए तो इसकी वैल्यू आप क्या याद रखेंगे, one minus cos two omega t upon two. फिर से मैं कह रहा हूं कि ये इंटीग्रेशन नहीं है, मैं क्या कह रहा हूं कि ये इंटीग्रेशन नहीं है, ये इंटीग्रेशन नहीं है, ये सिर्फ क्या है, ये साइन स्क्वायर ओमेगा टी की जगह हमने वैल्यू पुट करी है, इंटीग्रेशन नहीं करा, ये इसकी वैल्यू पुट करी है, या कहें कि ये इसका फॉर्मूला है। क्या है ये इसका, ये इसका फॉर्मूला हम बोल सकते हैं। ठीक है, अब हम इस फॉर्मूले का इंटीग्रेशन कर सकते हैं। क्लियर है? तो देखो साइन स्क्वायर ओमेगा टी की जगह हमने क्या प्लेस करा, one minus cos two omega t upon two, और ये डी टी लिखा है, तो इस टू को भी हम बाहर निकाल देंगे तो ये टू आ जाएगा यहां पर, तो I naught square upon two t. Integration किसका होगा, one minus cos two omega t का इंटीग्रेशन होगा विद रिस्पेक्ट टू टाइम। तो आप ये देखिए टाइम के रिस्पेक्ट में वन का इंटीग्रेशन होना है, क्या आया, ये टी आ गया। अब इतने तो आप समझदार हो चुके हो, हमने आपको कई बारी कई बारी करा दिया अभी इस वीडियो में कि कॉस टू ओमेगा टी की जगह क्या आता है, कॉस टू ओमेगा टी का इंटीग्रेशन क्या होगा, sine two omega t. Time के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं तो इसके सामने जो कुछ भी लिखा है वो अपॉन में आ गया। क्लियर है सर? इसके अपॉन में टू ओमेगा क्यों नहीं आया? अबे बच्चों आप <laughs> ये बात समझो कि ये ये इंटीग्रेशन नहीं करा, ये सिर्फ वैल्यू पुट करी है। ठीक है, ये क्या है, सिर्फ वैल्यू पुट करी है। तो यहां पर भी अपन क्या कर रहे हैं, ये वैल्यू पुट कर रहे हैं। ठीक है, ध्यान से देखो, तो अभी हमने क्या करा, टाइम के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेशन करा। अब वैल्यू पुट करेंगे तो जहां जहां टी आ रहा है उसकी जगह एक बार अपर लिमिट और फिर एक बार लोअर लिमिट। जहां जहां टी आ रहा है उसकी जगह एक बार अपर लिमिट और माइनस के बाद लोअर लिमिट। तो देखो पहले ये सारी चीजें I naught square by two t ये बाहर चल रहा है ब्रैकेट के, तो अब इस टी की जगह अपन क्या करेंगे, एक बार अपर लिमिट माइनस एक बार लोअर लिमिट, ठीक है। ये माइनस इन दोनों के बीच का है, इसमें हमने कुछ नहीं करा, एज इट इज रखा है, ठीक है। इसके बाद देखो साइन, साइन की जगह साइन, टू की जगह टू, ओमेगा की वैल्यू क्या होती है टू पाई बाई टी, ये रखी। इस टी का इंटीग्रेशन, टी के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेशन हुआ है, तो पहले इस टी की जगह एक बार अपर लिमिट आएगी, ये आ गई, स्मॉल टी की जगह हमने कैपिटल टी लगा दिया, माइनस टू ओमेगा अपॉन में लिखा रहने दिया, हमने कुछ नहीं करा ना, ठीक है। ये साइन टू ओमेगा टी है, एक बार इस एक बार स्मॉल टी की जगह क्या आएगा, लोअर लिमिट, इस बार आएगा ना लोअर लिमिट, तो साइन टू, एक मिनट रुकिए जरा, यहां पर थोड़ी सी गड़बड़ है, यहां पर गड़बड़ चल रही है। साइन टू ओमेगा टी के बाद हम क्या करेंगे यहाँ पे, जैसे कि थोड़ा सा ये दिक्कत हो गई है यहाँ पे, देखते हैं, ये साइन तो ठीक है, ये वाला टू कहाँ गया, तो ये वाले टू को भी तो लिखना पड़ेगा, ये टू हो गया, ठीक है। इसी तरह से ये वाले टू को भी तो लिखना पड़ेगा, तो ये टू हो गया। ओमेगा की जगह तो हमने two pi by T put कर दिया, पुट कर दिया। देखो अब टी से ये टी कैंसिल हो गया, क्लियर है, टी से टी कैंसिल हो गया, तो ये देखो क्या बच रहा है, ये यहाँ पे टी माइनस जीरो से टी बचा। अब देखिए यहाँ पे क्या बचेगा, यहाँ पे बच रहा है sine four pi upon two omega, क्या बच रहा है, sine four pi upon two omega. और देखो टू का इंटू टू पाई से तो फोर पाई हो गया, यहाँ पे टू का इंटू टू पाई से और उस सब का इंटू जीरो से तो ये हो गया। अब देखिए जरा साइन फोर पाई की वैल्यू जीरो होती है तो इसका आंसर जीरो आ जाएगा, साइन जीरो की वैल्यू जीरो होती है तो इसका आंसर जीरो आ जाएगा। तो सिंपल सी बात है, I R M S square is equal to सिर्फ ये वैल्यू बचेगी, ये वैल्यू। तो इसको हम कहाँ लिख सकते हैं, अगले पेज पर। तो देखिए जरा I R M S square is equal to ये वैल्यू देखिए जरा क्या आ गई, ये देखो जरा, तो ये वैल्यू आ गई I naught square by two T, ये वैल्यू यहाँ पर ये बची, टी से ये टी कट जाएगा, I naught square by two ये बचा है, तो इसका जो स्क्वायर है वो यहाँ पहुंचेगा तो रूट लग जाएगा, क्या लग जाएगा, रूट। तो अगर मैं इस वैल्यू के ऊपर रूट लगा भी देता हूं तो आई नॉट स्क्वायर है, तो ये आई नॉट के ऊपर जो स्क्वायर लगा उससे इसका स्क्वायर रूट तो कट जाएगा, लेकिन टू का क्या होगा कालिया, तो टू के लिए तो भाई टू का तो रूट ही करना पड़ेगा ना। बात समझ में आ रही है, क्लियर है। तो ये चीज हमने यहाँ पर आपको बता दी कि इसका स्क्वायर रूट हटेगा तो मतलब इसका स्क्वायर हटेगा तो यहाँ पर स्क्वायर रूट बन जाएगा, जिससे इसकी वैल्यू बन जाएगी I naught by root two. तो ये रिलेशन होता है पीक वैल्यू और आरएमएस वैल्यू के बीच का। तो कहने का मतलब ये हुआ कि अगर कहीं पर मैक्सिमम करंट 10 एम्पियर है और आपको आरएमएस वैल्यू निकालनी है तो आप हमेशा क्या बताएंगे कि RMS value हमेशा पहली चीज तो आरएमएस वैल्यू पीक वैल्यू से कम होगी, कितने कम होगी तो रूट टू टाइम्स कम होगी, तो रूट टू का डिवाइड कर दो। तो अगर हम इसको डिवाइड करते हैं तो सेवन पॉइंट जीरो सेवन आता है, सेवन पॉइंट जीरो सेवन अप्रॉक्स आएगा, ठीक है, तो वही अपना आंसर हो जाएगा, सेवन पॉइंट जीरो सेवन आएगा तो वही अपना आंसर हो जाएगा। क्लियर है? तो कहीं पर भी अगर लिखा हुआ है कि आ, जो भी वैल्यू Alternating Current की या वोल्टेज लिखी हुई है तो वो क्या हो जाएगी, उसकी आरएमएस वैल्यू। तो अगर हम इस तरीके से वोल्टेज के बारे में बात करें तो आई आर एम एस की बजाय हम इसको वी आर एम एस भी बता सकते हैं कि V R M S is equal to कितना हो जाएगा, V naught by root two. Clear है? तो we not की वैल्यू क्या हो जाएगी, मतलब जो मैक्सिमम वैल्यू ऑफ करंट है ये root two times of R M S value है। तो जो लिखा होता है, जो लिखा होता है हर जगह वो आर एम एस वैल्यू होती है। क्लियर है? और पीक वैल्यू उससे थोड़ी ज़्यादा होती है। तो अब सवाल ये आता है, अब सवाल ये आता है कि सर ये बताइए कि सेम वोल्टेज वाला Alternating Current ज़्यादा स्ट्रांग होता है, ज़्यादा डेंजरस होता है या सेम वोल्टेज वाला डायरेक्ट करंट? ठीक है, ये ऐसे ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं इसके अंदर। ठीक, तो बताओ जरा क्या कहा कि सेम वोल्टेज, जैसे मान के चलो अगर कहीं पे लिखा है, यदि कहीं पे लिखा है कि आगे मत जाना, आगे खतरा है, 220 वोल्ट का डीसी है और 220 वोल्ट का एसी है, ठीक है, तो कौन सा जो वोल्टेज है वो ज़्यादा होगा, कौन सा वोल्टेज ज़्यादा होगा या कौन सा वोल्टेज ज़्यादा खतरनाक होगा? तो आंसर है डीसी तो गऊ आदमी है, एकदम गाय है, डीसी तो गाय है, है ना, मतलब जितना लिखा है उतना ही दे रहा है, एकदम ईमानदार। ठीक, 220 वोल्ट अगर लिखा है तो अगर आपने टच कर लिया तो आपको 220 वोल्ट का ही शॉक लगेगा, 220 वोल्ट का ही झटका लगेगा। लेकिन लेकिन एसी तो भैया एसी लोमड़ी है, ठीक है, एसी एसी लोमड़ी है, जो लिखा है उससे थोड़ा सा ज्यादा हमें झटका देगी। जैसे देखो कि क्योंकि देखो हर जगह एसी का, एसी की कौन सी वैल्यू लिखी होती है, आरएमएस वैल्यू। तो कहीं पे भी डीपी पे लिखी मिल जाए 440 वोल्ट का झटका है तो भाई साहब वो वो क्या है, वो आरएमएस वैल्यू लिखी है, ठीक है। तो इसका मतलब ये क्या लिखा है, अगर कहीं पे लिखा है 220 वोल्ट डीसी और 220 वोल्ट एसी, तो इसका मतलब है डीसी में तो फिक्स है इतने ही वोल्ट का झटका लगने वाला है, अपन पता है कि ऐसे मरेंगे। लेकिन 220 वोल्ट का एसी पकड़ लोगे तो अपन को पता है कि ऐसे मरेंगे, मर जाओगे ऐसे। बात समझ में आ रही है क्यों? क्योंकि इसमें देखो क्या है, ये हमें बताई जा रही है, लिखा है आरएमएस वैल्यू, क्या लिखा है, आरएमएस वैल्यू, ठीक है, बात समझना। तो हमें लग रहा है कि 220 वोल्ट ही है, लेकिन है क्या भाई, आरएमएस वैल्यू है। अगर हम इसको पीक वैल्यू में कन्वर्ट करेंगे तो देखो जरा क्या होगा, पीक वैल्यू क्या है, root two times of RMS value. इसका मतलब ये है कि रूट टू की वैल्यू होती है वन पॉइंट फोर वन फोर, ठीक है, आरएमएस वैल्यू है टू ट्वेंटी वोल्ट। तो लिखा है कि भाई 220 वोल्ट, ठीक, तो हमें लग रहा है कि 220 वोल्ट का झटका लगेगा, लेकिन क्योंकि ये आरएमएस वैल्यू लिखी है, तो इसका मतलब है ये जो वोल्टेज है Alternating Current में जो वोल्टेज है वो कहाँ तक पहुंचेगा, उसकी क्या पीक वैल्यू होगी, तो उसकी जो पीक वैल्यू होगी इसको हम सॉल्व करके निकालेंगे तो 311 वोल्ट निकल के आती है। तो भले ही 220 वोल्ट लिखा है लेकिन झटका कितने वोल्ट तक का मैक्सिमम लगता है अपन को, 311 वोल्ट का। मतलब इसीलिए कहा गया कि लोमड़ी है कि लिखा भी अगर 220 वोल्ट होगा तो झटका आपको मैक्सिमम वोल्टेज कितना आप में लगेगा, है ना, वो क्या बोलोगे 311 वोल्ट, ठीक है। तो अगर कहीं पे लिखा है 440 वोल्ट का झटका है तो इसका मतलब समझ लेना कि 440 वोल्ट डीसी में होगा तो 440 लिखा है 440 है, लेकिन अगर एसी में है तो 440 में भी रूट टू का इंटू कर दोगे तो पीक वैल्यू आपको समझ में आएगी कि उससे भी ज़्यादा तक हमें जो हमारी बॉडी में करंट जो है शॉक जो है वो लगेगा। तो यहाँ पर आपको समझ में आ गई, ठीक। तो क्या लिखा गया है, 220 volt AC has peak value of 311 volt while 220 volt DC has peak value of 220 volt only. So AC of same voltage is more dangerous than DC. मुझे उम्मीद है आपको ये समझ में आया होगा, सारे अच्छे अच्छे बच्चों को ये सारी बातें समझ में आ चुकी होंगी, ठीक है। तो आप यहाँ तक का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अभी हम आगे बढ़ेंगे इसमें, अभी हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। अच्छा, जिन बच्चों ने स्क्रीनशॉट ना लिया हो, ठीक, उनको आ, जो नोट्स हैं वो पीडीएफ फॉर्म में आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे, तो आप वहां से भी पूरी फाइल को डाउनलोड करके बढ़िया से पढ़ाई लिखाई कर सकते हैं, ठीक है। ठीक, अभी हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखो एकदम सिंपल सा छोटा सा क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में आपको इक्वेशन बनाना सिखाया जाता है और इक्वेशन अगर फॉर्म में दिया हो तो किस तरीके से उससे वैल्यूज निकाल ली जाते हैं, वैल्यूज पिक करी जाते हैं। देखो क्या लिखा है, the electric mains in a house is marked 220 volt 50 hertz. मतलब यहाँ पर बताया जा रहा है कि इलेक्ट्रिक मेंस है, मतलब जो मेन सप्लाई है वहां पे लिखा है 220 वोल्ट। क्या लिखा है, 220 वोल्ट, मतलब वोल्टेज कितना लिखा है 220 वोल्ट, ठीक है। तो ये बताओ अब, क्योंकि Alternating Current की बात हो रही है, 50 हर्ट्ज दिया मतलब Alternating Current की बात हो रही है, क्योंकि डायरेक्ट करंट की फ्रीक्वेंसी कितनी होती है बताओ जरा, बताया था वीडियो के स्टार्टिंग में, डायरेक्ट करंट की फ्रीक्वेंसी कितनी होती है, क्या बोलोगे, जीरो। तो वहां पे तो फ्रीक्वेंसी लिखी ही नहीं होती, लेकिन फ्रीक्वेंसी लिखी है समझ लेना कि भाई Alternating Current की बात करी जा रही है, और वैसे भी Alternating Current है तभी इंस्टेंटेनियस वोल्टेज दिया होगा, ठीक। तो जो भी वैल्यू मार्क होती है, जो भी वैल्यू लिखी होती है, वो कौन सी वैल्यू होती है भाई साहब, क्या वो पीक वैल्यू होती है, आरएमएस वैल्यू होती है? तो कभी भी किसी डिवाइस पे चाहे वोल्टेज या करंट की वैल्यू लिखी है तो वो हमेशा कौन सी वैल्यू है, ये आरएमएस वैल्यू है। कितनी आरएमएस वैल्यू, 220 वोल्ट। अच्छा, फ्रीक्वेंसी दी है कितनी, 50 हर्ट्ज। कितनी दी है, 50 हर्ट्ज, ठीक है, 50 हर्ट्ज, ठीक है। बनाना क्या है, हमें बनाना है write down the value of instantaneous voltage. तो अगर मैं इंस्टेंटेनियस वोल्टेज की बात करता हूं तो आप ये देखिए कि इंस्टेंटेनियस वोल्टेज की जो इक्वेशन होगी वो क्या होगी, जैसे V is equal to क्या होता है, V naught sine omega t। ऐसे ही आ, मतलब जैसे I is equal to I naught sine omega t होता है, वैसे V is equal to क्या हो जाएगा, V naught sine omega t. अच्छा देखो, क्या मुझे इस इक्वेशन में, क्या मुझे इस क्वेश्चन में पीक वैल्यू ऑफ वोल्टेज दी है, मतलब मैक्सिमम वैल्यू वोल्टेज दी है? नहीं दी, मुझे आरएमएस वैल्यू दी है ना। तो अगर मैं इसको लिखना चाहूँ वी नॉट को, तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ root two times of RMS value, और ये क्या है, साइन ओमेगा टी ऐसे लिखा है। तो इसका मतलब ये है कि मुझे ओमेगा टी की वैल्यू और चाहिए, तो ओमेगा टी की वैल्यू क्या हो जाएगी, देखो फ्रीक्वेंसी को, जैसे फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला होता है one upon time period, one upon time period. जैसे आप ये देखो ओमेगा इज इक्वल टू आप बताते हैं क्या होता है, टू पाई बाई टी, ये बताते हैं ना, बात समझना। तो अगर मुझे यहाँ पे ओमेगा की वैल्यू निकालनी है, किसकी वैल्यू निकालनी है, ओमेगा की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। तो ये वैल्यू कितनी होगी इसको मैं बता सकता हूँ। अगर मैं स्मॉल टी बता रहा हूँ इसको, अगर मैं स्मॉल टी बता रहा हूँ और अगर मुझे ओमेगा की वैल्यू चाहिए तो मैं लिख सकता हूँ क्या, omega is equal to two pi into one by T. तो ओमेगा की वैल्यू कितनी हो गई, देखो ज़रा, two pi into one by T frequency होती है तो इसकी जगह मैंने फिफ्टी लिख दिया, तो ओमेगा की जगह कितना हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा हंड्रेड पाई, और यूनिट हो जाएगी रेडियन पर सेकेंड, ठीक है, hundred pi radian per second, ठीक है। देखो तो यहाँ पर समझिए ज़रा, यहाँ पर समझिए कि ओमेगा की जगह मैं हंड्रेड पाई लिख सकता हूँ। मैं एक बार और फिर से आपको बताता हूँ कि ये हमने कैसे करा, ये क्या दिक्कत है, देखिए ज़रा। तो देखो ये फ्रीक्वेंसी दी है फिफ्टी हर्ट्ज, फ्रीक्वेंसी को मैं वन अपॉन टाइम पीरियड भी लिखता हूँ, तो वन अपॉन टी की वैल्यू फिफ्टी हर्ट्ज होती है, ठीक है। ध्यान से देखें तो ओमेगा की वैल्यू क्या हो जाएगी, ओमेगा की वैल्यू मैं जानता हूँ टू पाई बाई टी लिख सकता हूँ, तो टू पाई बाई टी मतलब मैं वन अपॉन टी यहाँ पे पुट कर सकता हूँ। तो omega is equal to two pi, और वन बाई टी की जगह क्या पुट करूंगा, खुद से बताओ जरा। वन बाई टी की जगह मैं फिफ्टी हर्ट्ज पुट कर सकता हूँ, तो यहाँ पे ओमेगा की वैल्यू क्या निकल के आ गई, ओमेगा की वैल्यू निकल के आ गई मेरे पास हंड्रेड। और अगर मैं प्रॉपर यूनिट के साथ बोलता हूँ तो वो होती है रेडियन पर सेकेंड। क्या होती है, रेडियन पर सेकेंड, क्योंकि देखो अगर आ, मैं बात करता हूँ टू पाई है रेडियन, रेडियन में और टी है सेकेंड में, तो रेडियन पर सेकेंड हो जाती है, ठीक है। तो ओमेगा की जगह मैं क्या निकाल सकता हूँ, हंड्रेड पाई, क्लियर है। तो अब मैं जैसे इक्वेशन बनानी है मुझे तो कैसे बनाऊंगा, तो इक्वेशन बनेगी ऐसे, V is equal to root two, V R M S की वैल्यू क्या है, वी आर एम एस की वैल्यू है two twenty volt, two twenty volt, sine omega की जगह कितना है, हंड्रेड पाई, ओमेगा की जगह कितना है, हंड्रेड पाई, ठीक है, और टी की जगह टी। तो फाइनल जो इक्वेशन बन जाती है वो बन जाती है थ्री हंड्रेड इलेवन, जो कि हमने जस्ट अभी निकाली थी, three hundred eleven sine हंड्रेड पाई टी, ठीक है। ये इक्वेशन हमारे पास बनी, ठीक है। अभी समझना, यहाँ पर ज़रूरी बात क्या है जो जाननी, जानने वाली है कि ये इक्वेशन बनी है, ठीक है। अभी ध्यान से देखो, कई बार क्या होगा कि आपको बस ये इक्वेशन मिल जाएगी, आपको बस ये इक्वेशन मिल जाएगी और सारी वैल्यू फिर आपको निकालनी पड़ेगी। तो इस इक्वेशन को ध्यान से देख लो कि ये वाली वैल्यू क्या है, ये वाली वैल्यू पीक वैल्यू है, मतलब वी नॉट की वैल्यू हमें ये लेंगे, कभी भी जरूरत पड़ेगी। ये देखो, ये टी की जगह तो टी है, लेकिन ये हंड्रेड पाई जो लिखा हुआ है ये क्या है, तो ये ओमेगा की वैल्यू है। कभी भी जरूरत पड़े आप यहाँ से ऐसे पुट कर सकते हैं। तो इंस्टेंटेनियस वैल्यू की इक्वेशन ये बन गई। इक्वेशन दी होती तो हम वैल्यू भी निकाल सकते थे, कोई भी जो हमसे पूछता। जैसे सिर्फ ये इक्वेशन दे दी और मुझसे आरएमएस वैल्यू की, अ, मतलब आरएमएस वैल्यू पूछेगा तो वी नॉट में रूट टू का डिवाइड कर दूंगा, आरएमएस वैल्यू मुझे मिल जाएगी। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। देन हम आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। ये तो आप बता ही देंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। देखो सिंपल सी बात है, इसमें पूछा है ये, वैसे इसका आंसर आप मुझे, आप मुझे देंगे तो ज़्यादा बेटर होगा। An alternating voltage given by V is equal to V naught sine omega t, मतलब यहाँ पर जो वी नॉट की वैल्यू है वो कितनी दी है, 140, ठीक है, 140 वोल्ट है, क्योंकि वी नॉट साइन ओमेगा तो 140 वोल्ट है। अच्छा, ओमेगा की वैल्यू कितनी है, ओमेगा की वैल्यू है 314 रेडियन पर सेकेंड, तो मैं रेडियन पर सेकेंड यहाँ पे लिख सकता हूँ, ठीक है। टाइम की जगह हमने टाइम पुट करा हुआ है, तो यहाँ पे वैसे मुझे ओमेगा की वैल्यू की जरूरत है भी नहीं। तो यहाँ पर क्या है, कहा जा रहा है कि भाई ये जो है एक प्योर रजिस्टर, मतलब सिर्फ एक रजिस्टर से ऐसे कनेक्शन लिया गया है कि ये एक ऑल्टरनेटिंग वोल्टेज का सोर्स है, ये एक रेजिस्टेंस लगी हुई है, तो मुझे आरएमएस करंट बताना है कि इससे कितना फ्लो होगा। तो सिंपल सी बात है कि मुझे पता है वी नॉट, क्या पता है मुझे, मुझे पता है वी नॉट। तो V naught is equal to क्या होगा भाई, V is equal to क्या होता है, V is equal to होता है I R होता है। तो V naught is equal to क्या होगा, आई नॉट इंटू आर। तो रेजिस्टेंस कितनी है, तो वी नॉट की वैल्यू कितनी है, 140 ओम वोल्ट। आई नॉट मुझे निकालना है, पीक करंट कितना होगा, ठीक है। आर की वैल्यू कितनी है, 50, यहां से ये कटेगा, तो आई नॉट अगर मैं कैलकुलेट करूंगा तो ये आ जाएगा 14 डिवाइडेड बाय 5। तो अगर मैं सॉल्व करता हूं तो हो जाएगा फाइव टू जा टेन, फाइव पॉइंट एट, एट जा फोर्टी। तो आई नॉट की वैल्यू कितनी आ रही है, ये आ रही है 2.8 एम्पियर। क्लियर है। अच्छा, अब आपको मुझे बतानी है आरएमएस वैल्यू कितनी होगी। I R M S is equal to I naught में रूट टू का आप डिवाइड कर दें, रूट टू की वैल्यू होती है 1.414। आप इसका डिवाइड करिए और उसके बाद मुझे आंसर बताइए कि इनमें से कौन सा आंसर होने वाला है। इतने आप समझदार हैं, इनमें से मुझे आंसर बताइए, कमेंट सेक्शन में ज़रूर से मुझे लिख के बताइएगा, ठीक है, ताकि मुझे लगे कि हाँ हमारे बच्चे कुछ तो रिस्पॉन्स कर रहे हैं, ठीक है। तो इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताएंगे, टाइम के साथ बताएंगे सर इतने टाइम पर जो आंसर है वो ये आ रहा है। क्लियर है।
ठीक है, ये मैंने सही बताया ना आपको, ठीक है। चलिए अभी हम आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगर क्वेश्चन इस तरीके से मिल जाए, ये सारे क्वेश्चन एक एक नंबर में, दो दो नंबर में, केस स्टडी वगैरह में, एमसीक्यू टाइप में आपसे ऐसे पूछे जा सकते हैं। अगर हमारे पास ये ऐसा क्वेश्चन मिल रहा है कि calculate the RMS value of AC, मतलब ये हमारे पास ना यहाँ पर इस क्वेश्चन में हमें Alternating Current की आरएमएस यानी कि इफेक्टिव वैल्यू बतानी है, आ, और ये जो फिगर है मतलब डायग्राम जो है ये हमें बताया जा रहा है। देखो तो अभी आप इसमें समझना कि ये एक्चुअल में क्या है, ये I one, ये आई टू, ये I three, ये है इंस्टेंटेनियस वैल्यू ऑफ करंट। क्या है? Instantaneous value of current. अच्छा देखो क्या यहाँ पर टाइम वगैरह लिखा हुआ है क्या? नहीं लिखा है, है ना। तो यहाँ पर करंट की तीन इंस्टेंटेनियस वैल्यूज हमें दी हुई हैं। देखो कभी भी आरएमएस वैल्यू निकलने को आ जाए तो हमने जो बेसिक आरएमएस वैल्यू का फॉर्मूला क्या पढ़ा है, I R M S का, ये फॉर्मूला हमने क्या पढ़ा है, ये पढ़ा है हमने रूट ऑफ स्क्वायर ऑफ या कहें मीन ऑफ स्क्वायर्स। तो I one square plus I two square plus I three square, है ना, क्योंकि इसमें टाइम की कोई बात नहीं है। और डिवाइड कितने से करना है, डिवाइड करना है कितनी वैल्यूज हैं, तीन वैल्यूज हैं, तो तीन से डिवाइड कर देंगे। तो आप देखो जरा यहाँ पर क्या हो जाएगा, I one की वैल्यू कितनी है, देखो इंस्टेंट करंट कितना पहुंच रहा है, टू एम्पेयर तक जा रहा है, तो यहाँ पे टू का स्क्वायर प्लस फिर से टू का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर। अच्छा यहाँ पे देखो ये करंट माइनस टू जा रहा है, तो अगर मैं माइनस टू का स्क्वायर भी करूंगा, यहाँ पे माइनस टू का स्क्वायर भी करूंगा तो कितना होने वाला है, वो प्लस में ही होगा ना, अपॉन में क्या है, अपॉन में थ्री है, और ये थ्री भी कहाँ है, ये थ्री भी रूट के अंदर है। क्लियर है, ठीक है। तो ये कितना होने वाला है, चार और चार आठ, चार बारह, तो अंडर रूट ट्वेल्व बाय थ्री, तो ये थ्री से ये कटेगा, तो I R M S is equal to क्या आ गया, I R M S is equal to आ गया रूट फोर। तो रूट फोर का मतलब क्या है, R M S value is equal to two ampere. तो यहाँ पर इस केस में जो आर एम एस वैल्यू है वो क्या होने वाली है, टू एम्पियर होने वाली है। तो इस तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो बस ऐसे ही जो बेसिक बेसिक से छोटे छोटे चेंजेस हैं वो करे जाते हैं। बाकी सिंपल आप ये मान के चलो Alternating Current में सबसे ही रद्दी सा जो है क्वेश्चन या न्यूमेरिकल पूछा जाता है, बाकी तो कॉन्सेप्ट का ही खेल है, सारा खेल कॉन्सेप्ट का है, हम आगे बढ़ने वाले हैं। ठीक है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, हम आगे बढ़ जाते हैं। अभी देखिए नेक्स्ट हम जो पढ़ने वाले हैं दैट इज फेजर डायग्राम. एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसके अंदर हम आ, मतलब इसका यूज हर जगह होने वाला है। ठीक, देखो अभी तक हम क्या पढ़ते थे कि जो वोल्टेज और करंट है ना, ये एक साथ मैक्सिमम होते हैं और एक साथ मिनिमम। मतलब आपने अगर देखा कि कहीं पर किसी सर्किट में अगर वोल्टेज मैक्सिमम हो गया तो उसी समय पे करंट भी मैक्सिमम पर पहुंच जाता था। ठीक है, अगर वोल्टेज की वैल्यू हमने ड्रॉप कर दी तो करंट की वैल्यू भी ड्रॉप हो जाती थी। लेकिन अब हम ये जानेंगे कि कुछ केसेस में हमें ऐसा भी देखने को मिलता है कि वोल्टेज तो सर्किट में मैक्सिमम पहुंच गया लेकिन करंट अभी मैक्सिमम नहीं पहुंच पाया, मतलब करंट पीछे रह गया। तो हम ये देखेंगे कि वोल्टेज आगे निकल गया, मतलब वोल्टेज लीड कर रहा है, और करंट पीछे रह गया, मतलब वोल्ट, जो करंट है वो लैग कर रहा है। क्लियर है? फिर कुछ केसेस में हम ऐसा भी देखेंगे कि करंट तो भाई आगे निकल गया, मैक्सिमम पहुंच गया, जो भी इसकी वैल्यू थी, लेकिन वोल्टेज अभी मैक्सिमम नहीं पहुंच पाया, वोल्टेज अभी मैक्सिमम नहीं पहुंच पाया, ठीक है, वोल्टेज अभी पीछे रह गया। ठीक, तो इसका मतलब हम क्या बोलेंगे कि करंट तो आगे निकल गया, मतलब करंट लीड कर गया और वोल्टेज लैग कर गया। तो ऐसी सिचुएशंस हमारे सामने अभी बनने वाली हैं। तो इसको हम बोलते हैं वोल्टेज और करंट के बीच में कुछ रिलेशन है। अगर वोल्टेज और करंट एक साथ मैक्सिमम हो रहे हैं, एक साथ मिनिमम हो रहे हैं, तो हम बोलते हैं कि voltage and current are in same phase. क्या बोलते हैं? Are in same phase, same phase में है, एक साथ मैक्सिमम एक साथ मिनिमम, ठीक है। लेकिन अगर ऐसा हो रहा है कि वोल्टेज तो अभी मैक्सिमम हो गया लेकिन करंट अपनी मैक्सिमम वैल्यू तक नहीं पहुंच पाया, तो हम इसको बोलते हैं कि वोल्टेज और करंट के विचारों में थोड़ी सी जो है डिफरेंस आ चुके हैं, तो हम इसको बोलते हैं कि भाई ये इन दोनों के, के फेज डिफरेंस बन गया। क्या बन गया? इन दोनों के बीच में कुछ फेज डिफरेंस आ गया। क्या आ गया? एक फेज डिफरेंस। तो हम कहते हैं वोल्टेज और current are in different phases, या कहें कि भाई इन दोनों बीच में कुछ फेज डिफरेंस है, ठीक है। तो इन सिचुएशंस को रिप्रेजेंट करने के लिए, वोल्टेज और करंट के बीच में ये रिलेशन बताने के लिए एक डायग्राम बनाया जाता है जिसको हम बोलते हैं फेजर डायग्राम। क्या बोलते हैं? फेजर डायग्राम। क्लियर है? तो फेजर डायग्राम हमें बताता है कि किसी पर्टिकुलर इंस्टेंट ऑफ टाइम पर वोल्टेज और करंट के बीच में क्या रिलेशन है। ये एक बात हुई, ठीक है। अच्छा, और दूसरी बात क्या है कि देखो क्या होता है, जैसे मान के चलो हम जानते हैं कि कोई भी साइकिल कब कंप्लीट होती है, इस बात को बहुत ध्यान से समझना, आधे से ज़्यादा बच्चे कभी ये चीज़ समझ ही नहीं पाते कि जो फेजर डायग्राम है हम क्यों बनाते हैं। तो हमेशा याद रखो, जैसे मान के चलो कि ये मेरे पास एक पॉइंट, ये मान के चलो ये मेरे पास एक पार्टिकल है, ये इलेक्ट्रॉन हो सकता है, कोई चार्ज हो सकता है, ये इसकी मीन पोजीशन है। क्या है? Mean position. अब ये चार्ज यहाँ से, मतलब Alternating current में चार्ज ऐसे ऐसे ऑसिलेशन करेगा, ऐसे ऐसे ऑसिलेशन करेगा, तो चार्ज ये मान के चलो ऊपर जाएगा, और ये इसकी मैक्सिमम कंडीशन हो गई, मतलब यहाँ से ये चार्ज यहाँ तक पहुँचता है, इस पॉइंट तक, ठीक है, इस रास्ते के थ्रू, और ये वापस घूम के आता है, नीचे तक जाता है इस तरीके से, ये यहाँ से गया ऊपर तक, घूम के आया, नीचे गया, फिर नीचे से ऊपर तक, इसकी एक साइकिल पूरी मान ली जाती है। क्लियर है ना? अभी ध्यान देना, होता क्या है कि अब मान के चलो मैंने कहा किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे कि ये पॉइंट है ना, इसका नाम हो गया लेट से पी पॉइंट, क्या नाम हो गया? P point. अब पी पॉइंट पे जैसे मान के चलो कोई पार्टिकल जब ऐसे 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 ऑसिलेट कर रहा है, तो देखो, तो इस पर्टिकुलर पॉइंट पी पर मैंने आपका हाथ रोक दिया, ऐसे हाथ रोक दिया, मैंने कहा ये बताओ कि इस समय करंट बढ़ रहा है या करंट घट रहा है।
तो आप मेरा हाथ देखेंगे और कहेंगे कि सर ये तो पी पॉइंट पे है, पी पॉइंट पे कैसे बता सकता हूं मैं, कैसे बता सकता हूं कि ये अभी मेरा हाथ आप ऐसे देखो, क्या आप बता सकते हो कि ये नीचे जा रहा था कि ऊपर आ रहा था, है ना? मतलब करंट का मैग्नीट्यूड घट रहा था या करंट का मैग्नीट्यूड बढ़ रहा था, वापस से मीन पोजीशन की ओर आ रहा था, आप नहीं बता सकते ना इस डायग्राम से, सिर्फ इस डायग्राम से, क्योंकि हमें नहीं पता। आ, जैसे मान के चलो ये पॉइंट पी बता दिया मैंने सिर्फ सामने आपको, तो मुझे नहीं पता ये पॉइंट पी ऊपर जाते समय है या नीचे आते समय। मतलब ऊपर जा रहा हूं तो वैल्यू घट रही है क्योंकि उसको एक्सट्रीम पोजीशन पर जीरो होना है, और नीचे आते समय वैल्यू बढ़ रही है, ठीक है। तो मैं नहीं बता सकता, मैं नहीं बता सकता। तो ऐसे केस में मैं ये कह सकता हूं कि सिंपल सा ना एक ऐसा डायग्राम जो सिर्फ स्ट्रेट लाइन में रिप्रेजेंट कर रहा हूं मैं उस चीज को, तो वो मुझे कंप्लीट इंफॉर्मेशन नहीं देता। तो इस तरह से किसी पर्टिकुलर इंस्टेंट पर वोल्टेज और करंट की कंप्लीट इंफॉर्मेशन, पूरी डिटेल्ड इंफॉर्मेशन अगर मुझे चाहिए तो मुझे इसी डायग्राम को, इसी डायग्राम को, इसी मोशन को मुझे ऐसे रिप्रेजेंट करना पड़ेगा कि मुझे सारी जानकारी मिलती रहे। तो मैं इसी डायग्राम को यहां पर इस तरीके से सर्कुलर मोशन में रिप्रेजेंट कर सकता हूं। जैसे अगर पॉइंट पी मेरा जो है जीरो पर है, कहां पर है, बिल्कुल जीरो पर रखा हुआ है, ठीक है, तो मैं इसको एक सीधे ऐसे वेक्टर से बताऊंगा। अब मान के चलो मैं ऊपर जाते समय मुझे पॉइंट पी मिला, तो इस पॉइंट पी को मैं यहां पे रिप्रेजेंट करूंगा, ठीक। इसके बाद जब ये पॉइंट पी नीचे जाते समय होगा तो इसी सर्कुलर मोशन में मैं ये यहां से पहुंचा, ये मैक्सिमम, उसके बाद ये वाला जो क्वाड्रेंट है ये लौट के आने के लिए है, ठीक है। तो अगर मैं इसकी बात करूंगा तो इसके लिए मुझे एंगल के फॉर्म में बताना पड़ेगा, तो यहां पर एंगल कुछ और होगा और यहां पर एंगल कुछ और होगा। Let's say this angle is 135 degree. तो मतलब इस डायग्राम में भले ही ये ये जो एरो है, ये एरो दोनों सेम पॉइंट को ही अगर रिप्रेजेंट कर रहे हैं, लेकिन इस डायग्राम में मुझे भली भांति ये चीज समझ में आ रही है कि ये जो पॉइंट पी है या पार्टिकल जो है ये एक्सट्रीम पोजीशन पर जाते समय किसी पॉइंट पर है या वहां से लौट के आते समय किसी पोजीशन पर है। बताइए जरा, क्या आपको ये बात समझ में आ रही है? तो ये यूज होता है इस तरह से फेजर डायग्राम का। तो इस तरह से हम जो डायग्राम बनाते हैं उसको हम बोलते हैं फेजर डायग्राम, ठीक है। तो ये वेक्टर अपनी ही जगह पे ऐसे घूम रहा होता है तो हम इसको बोलते हैं फेजर डायग्राम। क्या है phasor diagram? It is a rotating vector diagram. मतलब इस डायग्राम में जो वोल्टेज और करंट है हम इसको एक रोटेटिंग वेक्टर के फॉर्म में रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे कि ये मैंने बता दिया वोल्टेज का V हो गया तो मैंने इसको V vector नाम दे दिया, यहीं पे करंट का I हो गया तो मैंने इसको I नाम दे दिया। वोल्टेज और जो करंट है ये स्केलर क्वांटिटी है, लेकिन इस फेजर डायग्राम में हम इसको वेक्टर फॉर्म में रिप्रेजेंट करते हैं सिर्फ, ठीक है, क्योंकि इसमें डायरेक्शन वगैरह इंक्लूड होती हैं। क्लियर? तो देखो, तो इसके अंदर हमने लिखा हुआ है कि वोल्टेज और करंट ये देखिए को रिप्रेजेंट करता है और किसी पर्टिकुलर पॉइंट पर हमें इंस्टेंटेनियस वैल्यू ऑफ करंट बताता है। ठीक है, कैसे बताता है ये मैं आपको समझाता हूं। और ये फेज रिलेशन बताता है वोल्टेज और करंट के बीच में क्या रिलेशन है। दैट मींस इस डायग्राम से हम इंस्टेंटेनियस वैल्यू ऑफ करंट को बता सकते हैं। फॉर एग्जांपल एक चीज हमेशा याद रखो, जैसे कि मैं आपको बता दूं कि वोल्टेज हमेशा ज्यादा होगा, ठीक है, और करंट हमेशा कम होगा। ठीक, जैसे कि मैं आपसे नॉर्मली कहता हूं कि वोल्टेज की वैल्यू तो आपने 220 वोल्ट सुनी है, 440 वोल्ट सुनी है, लेकिन कभी आपने 440 एम्पियर का करंट नहीं सुना होगा। ठीक है, तो वोल्टेज जो है 220 वोल्ट का ये मैक्सिमम होता है, लेकिन करंट की मैक्सिमम वैल्यू 30 40 और 10-15 वोल्ट एम्पियर तक ही होती है। ठीक है, तो हमेशा वोल्टेज का एरो आप बड़ा बनाएंगे और करंट का एरो हमेशा छोटा बनाएंगे। ठीक है, हमेशा याद रखें। देखो जब कोई वेक्टर ऐसे घूमता है ना, तो ये कितने डिग्री घूम गया, कितना थीटा बन गया, इसको हम कैसे लिखते हैं? देखो थीटा होती है एंगुलर डिस्प्लेसमेंट। जैसे डिस्प्लेसमेंट का फॉर्मूला होता है वेलोसिटी इनटू टाइम, वैसे ही एंगुलर डिस्प्लेसमेंट का फॉर्मूला होता है एंगुलर वेलोसिटी इनटू टाइम। जी हाँ, ओमेगा एंगुलर फ्रीक्वेंसी भी होती है और एंगुलर वेलोसिटी के तौर पे भी हम उसको यूज करते हैं। तो कभी अगर मान के चलिए कि आप ओमेगा वेलोसिटी से ये वेक्टर घूम रहा है, ठीक है, ये वेक्टर ऐसे ओमेगा एंगुलर वेलोसिटी से घूम रहा है, तो उसको कितना टाइम लगा होगा, तो सरकार इसको टाइम जैसे मान के चलो इसको टी टाइम में कितना घूम गया, तो हमने कहा ये घूम गया ओमेगा टी। ठीक, तो मान के चलो किसी पर्टिकुलर पॉइंट पर ये वोल्टेज को हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं, किसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, वोल्टेज, तो हम इसको यहाँ पे लिखेंगे वी वेक्टर। क्लियर है ना? तो अभी इस पर्टिकुलर पॉइंट पर वोल्टेज की, इस पर्टिकुलर टाइम में वोल्टेज की वैल्यू क्या होगी, तो हम इसको यहां से बता सकते हैं। ये ये जो वैल्यू है पूरी की पूरी, इस वैल्यू को हम बोलेंगे V naught, V is equal to, ये वैल्यू क्या है, इस वैल्यू को हमने कहा V है, तो V is equal to क्या होता है, V naught sine omega T, V naught sine omega T. कई जगह पे आपको V naught भी लिखा होता है, ठीक है। अच्छा, इसके बाद मान के चलो कि इस पर्टिकुलर टाइम पर करंट जो है, मतलब इस इस टाइम पर करंट जो है इतना है, ठीक है, तो करंट की वैल्यू को हम यहाँ पे आई से रिप्रेजेंट करेंगे और इस जगह पे इंस्टेंटेनियस करंट कितना है, I naught sine omega T, कितना है, I naught sine omega T, ठीक है। तो ओमेगा टी की जैसे मान के चलो कि ज्यादा टाइम हो गया, ठीक, अगर टाइम की वैल्यू बढ़ जाएगी तो अपने आप थीटा एंगल बढ़ जाएगा, ठीक। तो इस तरह से हम instantaneous value of current volt, instant value of voltage निकाल सकते हैं यहाँ से, अगर हमें थीटा की वैल्यू या जो है हमें पता है तो, ठीक है। एक बात और दूसरी बात, इस डायग्राम में हमें और क्या पता पड़ रहा है, जैसे अगर कभी एरो इस तरह से, यदि एरो इस तरीके से ऐसे लगे हों, जैसे कि ये देखो, अगर देखो इसमें आपने क्या देखा, ये वोल्टेज और करंट ये दोनों कैसे हैं, जैसे एनसीईआरटी में देखोगे, अगर आपको लगे सर वेक्टर नहीं लगाते हैं, एनसीईआरटी में देखोगे तो आपको ये देखने को मिलेगा कि ये जो आई और वी हैं ये एनसीईआरटी में बोल्ड अल्फाबेट में लिखे होंगे, बोल्ड अल्फाबेट्स में लिखे होंगे इस तरह से, वी और आई, ठीक है। एनसीईआरटी में देखोगे तो आपको अपने आप सब समझ में आ जाएगा, हाँ सर ठीक है। तो बोल्ड का मतलब एनसीईआरटी में वेक्टर से ही होता है, ठीक है। देखो जरा, तो यहाँ पर इस तरीके से हमने बताया। तो अब आप क्या देख रहे हैं कि यहाँ पे कि वोल्टेज और करंट का एरो जो है सेम डायरेक्शन में जा रहा है, इसका मतलब वोल्टेज और करंट जो है ये सेम फेज में है। कैसे हैं? सेम फेज में, ठीक है। अगर मान के चलो ऐसा हो जाए, अगर मान के चलो ऐसा हो जाए कि ऐसा डायग्राम बना दिया गया, ध्यान से देखना, ऐसा डायग्राम बनाया गया जिसमें वोल्टेज तो यहां पर है और करंट यहां पर है। करंट का एरो हमने यहां पर बताया, समझना, वोल्टेज यहां है और करंट यहां पर है, ठीक है। तो आप समझिए एक्चुअल में क्या होगा, वोल्टेज ये है, करंट ये है, तो बताओ आगे कौन निकल गया, आगे कौन निकल गया बताइए जरा मुझे, आगे कौन निकल गया। लेट से ध्यान से देखना, ये पहले से अगर हम बात करें ये आगे कौन निकल गया, तो आप देखो आगे निकल गया करंट, इसका मतलब है यहाँ पे करंट लीड कर रहा है। क्या कर रहा है? जैसे मान के चलो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट सा कॉन्सेप्ट समझिए कि जैसे मैं आपको यहाँ पर समझाता हूँ कि लेट से ये मेरे पास एक सर्कुलर मोशन है, इसमें समझो बहुत काम की बातें चल रही हैं, कुछ बच्चे तो इसको छोड़ के निकल ही चुके होंगे। मान के चलो इस जगह पे मैं वोल्टेज की वैल्यू बता रहा हूँ, लेट से कुछ वोल्टेज पहले से हमने बताया ओमेगा टी, ओमेगा टी को हम बोलते हैं इनिशियल फेज। क्या बोला? जैसे पहले से जो फेज था हमने उसको बोला इनिशियल फेज, पहले से जो फेज था हमने उसको क्या बोला? इनिशियल फेज। कई बार इसको फाई से भी रिप्रेजेंट करा जाता है, ठीक है ना। अभी देखिए, अब मान के चलो वोल्टेज यहां पर है और करंट जो है आगे पहुंच गया, तो देखना ये देखो ये करंट वोल्टेज से कितने डिग्री आगे है, 90 डिग्री आगे है। तो इसका मतलब हम इसको क्या बोलेंगे कि करंट क्या कर रहा है, करंट लीड कर रहा है बाय कितने डिग्री, बाय 90 डिग्री, मतलब पाई बाय टू। अगर डायग्राम ऐसा बना, अगर डायग्राम, तो यहां पर जो फेज होगा वो कितना होगा करंट का, omega t plus pi by two. देखो ओमेगा टी करंट का फेज जीरो से प्लस पाई बाय टू। देखो जरा, अब अगर डायग्राम ऐसा बना, ऐसा कि वोल्टेज तो सर मैंने यहीं पे रखा, ठीक, और अगर मुझे करंट पीछे दिखाना है, कहां दिखाना है, पीछे, करंट मुझे पीछे दिखाना है, तो करंट को मैं कहां दिखा दूंगा, देखो वोल्टेज पहले से ओमेगा टी फेज पे था, अगर मुझे बताना है कि करंट पीछे रह गया, क्या बताना है कि करंट पीछे रह गया, तो पीछे रह गया तो मैं क्या करूंगा कि करंट ये हो गया मेरे पास आई वेक्टर, तो मैं इसको यहां से ऐसे 90 डिग्री बता दूंगा पीछे की साइड एरो लगाते हुए। क्लियर है? तो अगर करंट लैग कर रहा है तो वी को वहीं रखो, आई को पीछे कर दो। करंट लीड कर रहा है तो वी को वहीं रखो, आई को आगे कर दो। तो इस तरीके से हम रोटेटिंग वेक्टर के फॉर्म में रिप्रेजेंट करते हैं। मुझे उम्मीद है आपको अभी सारी बातें समझ में आई होंगी। क्लियर? हम आगे बढ़ेंगे और इनका जो यूज होगा जहां पर वो आपको समझाते हैं। अब इस तरीके से मैं आपको बताता हूं कि सर्किट जो होती हैं ये आपकी, एक मिनट, सर्किट जो है एसी सर्किट जब हम पढ़ रहे हैं तो हमें तीन टाइप की सर्किट के साथ मेनली डील करना है, pure resistive circuit, pure capacitive circuit और प्योर इंडक्टिव सर्किट। इसके बाद कुछ कॉम्बिनेशन ऑफ सर्किट्स भी होता है, वो भी हम पढ़ने वाले हैं। देखो प्योर रेजिस्टिव सर्किट ऐसी सर्किट है जिसमें वोल्टेज सोर्स के साथ साथ सिर्फ रजिस्टर लगा होगा। प्योर इंडक्टिव सर्किट ऐसी सर्किट है जिसमें सिर्फ एक इंडक्टर लगा होगा और एसी सोर्स होगा। प्योर कैपेसिटिव सर्किट ऐसी सर्किट है जिसमें सिर्फ एक कैपेसिटर लगा होगा और एसी सप्लाई होगी। ठीक है, चलिए तो अभी हम थोड़ा सा डिस्कशन करते हैं सबसे पहले प्योर रेजिस्टिव सर्किट के बारे में। देखो अब यहां पर क्या है ना, यहां पर आपको फेजर डायग्राम भी बनाना होता है, आपको नॉर्मल इस तरह से जो है वेव डायग्राम भी बनाना होता है, सारी चीजें बतानी होती है। तो देखो मैं आपको बताता हूं कि एक्चुअल में वेव डायग्राम, फेजर डायग्राम आप कैसे बताओगे। उसके लिए ना आपको क्या करना पड़ेगा, उसके लिए आपको वी और आई का फेज चेक करना पड़ेगा, फेज चेक करना पड़ेगा। देखो फेज चेक करना पड़ेगा, समझो प्योर रेजिस्टिव सर्किट में आपको वी और आई का फेज चेक करना पड़ेगा और ये जानना पड़ेगा कि क्या वोल्टेज और करंट सेम फेज में है या नहीं। क्लियर है? अच्छा, तो कैसे फेज चेक करेंगे, तो आप यहां पर देखो, जैसे कि ये लिखा है, सब समझ में आने लगेगा, घबराओ मत। घबराते हो आप आगे बढ़ोगे, आपने कहा नहीं अब समझ में नहीं आ रहा, तो फिर समझ में नहीं आएगा। जैसा हम सोच लेते हैं फिर वैसा ही होने लगता है। आपने कहा अरे सर ये तो बड़ी ही बोरिंग चीज चल रही थी, पंद्रह मिनट ऐसी चीज जिसका कोई एग्जाम्पल डेली लाइफ के साथ नहीं था, या सारी चीजें, बोला सर ये ऐसा कैसे हो सकता है। आप एक बार और रिवाइंड करके देखो, आपको सारी चीजें अपने आप समझ में आने लगेंगी। ठीक है, तो सबसे पहले हम प्योर रेजिस्टिव सर्किट की बात करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपसे कह रहा हूँ कि इसे ये, ये जो इक्वेशन लिखी है ना, ये equation V is equal to V naught sine omega t, ये जो साइन के बाद जो लिखा है ये बता रहा है इस वोल्टेज का फेज। क्या बता रहा है? वोल्टेज का फेज। ठीक है, अब हम क्या देखेंगे कि वोल्टेज का फेज और करंट का फेज, हम दोनों का फेज चेक करेंगे फाइनली। यहां से हमें पता पड़ेगा कि कौन लीड कर रहा है, कौन लैग कर रहा है। जैसे वोल्टेज का फेज ओमेगा टी पर है और करंट का फेज भी ओमेगा टी पर आया, इसका मतलब है वोल्टेज और करंट सेम सेम चल रहे हैं, सेम टाइम पे मैक्सिमम, सेम टाइम पे मिनिमम। लेकिन अगर ऐसा हुआ वोल्टेज का फेज में ओमेगा टी लगा है और करंट के फेज में omega t plus pi by two, मतलब प्लस नाइन्टी डिग्री, तो इसका मतलब है कि करंट 90 डिग्री लीड कर रहा है, आगे चल रहा है। अगर करंट की इक्वेशन में omega t minus pi by two लगा है, इसका मतलब है करंट लैग, करंट पीछे रह गया है ना, लैग कर रहा है। तो यहां से इन फेजेस को देख करके हम फेजर डायग्राम या वेव डायग्राम बनाएंगे। बताओ जरा, क्लियर है? ठीक है, बात समझना। तो अब ये फेज वगैरह कैसे निकलेंगे ये सारी चीजें मैं आपको समझाता हूं। तो सबसे पहले प्योर रेजिस्टिव सर्किट वो सर्किट है जिसमें सिर्फ एक रेजिस्टर लगा होगा और एसी सप्लाई दी जा रही होगी। ठीक है, तो हमने कहा कि लेट से ये हमारे पास एक सर्किट डायग्राम हम बनाते हैं, ये हमारे पास एक रेजिस्टेंस है और ये हमारे पास वोल्टेज है।
ठीक है, तो इस वोल्टेज की हम बात करते हैं तो लेट्स से इसका कुछ पीक वैल्यू होगा वी नॉट, ठीक। तो इस समय इसकी जो इंस्टेंटेनियस वैल्यू होगी ये होगी V is equal to V naught sine omega t, ठीक है ना, ध्यान देना। और ये क्या है, ये कर, ये इसमें रेजिस्टेंस में करंट फ्लो होगा आर। कभी इस डायग्राम में आपको करंट की डायरेक्शन नहीं बतानी है क्योंकि ये Alternating Current है, क्लियर नाउ। तो अभी देखो वोल्टेज की इक्वेशन हमें पता है कि इतना वोल्टेज हमने अप्लाई करा। उसके बाद आप ये देखिए कि अब हमें इंस्टेंटेनियस करंट निकालना है, तो करंट का फॉर्मूला क्या होता है, वोल्टेज अपॉन रेजिस्टर या वोल्टेज अपॉन रेजिस्टेंस, ठीक है। तो आप ये देखो V is equal to I R से I is equal to V upon R। तो अगर हम यहाँ पे करेंगे V की value V naught sine omega t upon R, तो मैक्सिमम वोल्टेज में अगर रेजिस्टेंस का डिवाइड है तो मैक्सिमम करंट बनता है। क्या बनता है, मैक्सिमम करंट बनता है। तो यहाँ पर V naught upon are की जगह हमने रख दिया आई नॉट, तो ये बन गया I naught sine omega t। तो यहाँ पर हम ये देखें कि इक्वेशन फर्स्ट और सेकंड से हम ये देखते हैं कि प्योर रेजिस्टिव सर्किट में, ऐसी सर्किट जिसमें सिर्फ एक रेजिस्टेंस है, इसके अलावा कोई और एलिमेंट नहीं है, इसमें करंट और वोल्टेज सेम फेज में है। कैसे हैं, सेम फेज में है, ठीक है, दोनों सेम फेज में है। तो अगर हम इसका वेक्टर डायग्राम बनाना चाहते हैं तो वो वेक्टर डायग्राम कैसे बनेगा ये हम देख लेते हैं। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये वेक्टर डायग्राम कैसे बनेगा, आ, मतलब फेजर डायग्राम कैसे बनेगा, ये चलो मैं आपको बताता हूं, ठीक है। देखिए जरा, तो सबसे पहले और वेव डायग्राम भी हम इसमें बनाते हैं, मतलब एक रिलेशन बनाते हैं। देखो जरा, तो मैंने क्या कहा कि यहां पर अगर मैं ऐसे कह रहा हूं कि फेजर डायग्राम सबसे पहले हम रिप्रेजेंट करेंगे, तो देखो फेजर डायग्राम के लिए क्या होगा, आप इस तरह सर्कल में भी बना सकते हैं, ठीक है, आप इस तरह से सर्कल भी, भी दिखा सकते हैं और विदाउट सर्कल भी बता सकते हैं। देखो देखिए, तो यहां पर क्या करें, आप ये देख रहे हो कि वोल्टेज और करंट, वोल्टेज को हमने दिखाया वी वेक्टर और करंट को हमने बताया आई वेक्टर। ये दोनों कहां पर है अभी, ये दोनों सेम फेज पर है और फेज कितना है, ओमेगा टी। क्लियर है, फेज कितना है, ओमेगा टी। क्लियर है, बात समझ में आ रही है, ठीक है। ये आपकी एक्स एक्सिस हो गई, ये आपकी वाई एक्सिस हो गई। क्लियर ना। इस पर्टिकुलर पॉइंट पर अगर मुझे बताना है कि ये वाली, ये जो लेंथ है, ये वाली जो लेंथ है, ये क्या बताएगी कि इस पर्टिकुलर इंस्टेंट ऑफ टाइम पर करंट की वैल्यू क्या है। I is equal to I naught sine omega t, और इस जगह पे इस वोल्टेज की वैल्यू क्या है, हमने कहा ये है V is equal to V naught sine omega t। बताओ जरा, क्लियर है ना? तो यहाँ पे कोई लीड कर रहा है और ना ही कोई लैग कर रहा है, तो हम इसको बना देते हैं फेजर डायग्राम।
ठीक है, हमने इसको क्या बोला, फेजर डायग्राम। तो प्योर रेजिस्टिव सर्किट, याद रखें कि प्योर रेजिस्टिव सर्किट की जब हम बात करते हैं तो जो रेजिस्टेंस है प्योर रेजिस्टिव सर्किट में जब हमने पढ़ा था ओम्स लॉ, तो वहां पर तो ओम्स लॉ पूरी तरीके से फॉलो होता है, वोल्टेज और करंट सेम टाइम पे मैक्सिमम सेम टाइम पे मिनिमम होते हैं। अच्छा, इसी का अगर हम वेक्टर सॉरी वेव डायग्राम बनाते हैं, ठीक है, तो वो कैसे होगा जरा इसको देखते हैं। देखो तो होता क्या है कि वेव डायग्राम में आ, हम रिलेशन देते हैं किस किस के बीच में, वोल्टेज और करंट का relation with respect to omega T, मतलब एंगल के साथ इसको यहाँ पे रिप्रेजेंट करते हैं। यहाँ पर कई बार अकेला टाइम भी लिखा होता है। तो देखो होता क्या है कि आप हमेशा देखें इस वाले केस में, प्योर रेजिस्टिव सर्किट वाले केस में, कि देखो एक एक्सिस में वोल्टेज और करंट है, देखो हमेशा वोल्टेज ज़्यादा होगा और उस जगह पे करंट कम होगा। देखिए ये पूरी साइकिल है, तो अगर इस पूरी साइकिल में हम ये देखें ओमेगा टी क्या होता है, ओमेगा टी तो एंगल है ना, ओमेगा टी क्या है, ओमेगा टी तो एंगल है, एंगल है। तो अब देखो पूरी साइकिल की हम बात करें तो पूरी साइकिल कितने डिग्री की होती है, टू पाई रेडियन। कितने, टू पाई रेडियन। आधी साइकिल कितने रेडियन की, पाई रेडियन की। उससे भी आधी कितनी, पाई बाई टू। ठीक है, तो देखो आधा पाई, एक पाई, डेढ़ पाई, डेढ़ पाई मतलब three pi by two. Time की बात करेंगे सर इस जगह पे कितना टाइम हो गया होगा, तो टाइम कितना हो गया होगा, पूरी साइकिल में टाइम कितना लगा होगा, लेट से टी टाइम लगा होगा। तो आधी साइकिल में कितना टाइम लगा होगा, टी बाई टू। वन फोर्थ में टी बाई फोर, तो T by four, T by two, आप इसको थ्री टी बाई फोर करें तो वन फोर्थ पार्ट, ठीक है, और ये टोटल टी हो गया। तो इस तरह से आप हर एक पॉइंट पे बता सकते हैं कितना एंगल है, मतलब कितना फेज है और कितना टाइम लग रहा है। तो अभी आप यहाँ पर देखें कि क्योंकि करंट और वोल्टेज सेम फेज में है तो ये सेम टाइम पे ये मैक्सिमम होते हैं और सेम टाइम पे ये ऐसे मिनिमम होते हैं। तो आप यहाँ पर क्या देख रहे हैं कि वोल्टेज यहाँ मैक्सिमम हो गया, करंट भी यही मैक्सिमम। जब वोल्टेज जीरो करंट भी जीरो, जब करंट मैक्सिमम वोल्टेज ही मैक्सिमम, ठीक है। तो ये रिलेशन किस किस के बीच में हो गया, वोल्टेज और करंट वर्सेस ओमेगा टी, मतलब एंगल के फॉर्म के साथ हम बता रहे हैं। हर बार हमें ये T by four pi by two ये बताने की जरूरत नहीं है। अच्छा, जब कोई लीड या लैग करेगा तब हम वो बात करेंगे, क्लियर है। चलिए तो सब अभी हम ये समझ लेते हैं यहाँ पे, अभी मैं आपको पढ़ाता हूँ यहाँ पे प्योर इंडक्टिव सर्किट। क्या बताता हूँ, प्योर इंडक्टिव सर्किट। फिर प्योर इंडक्टिव सर्किट के हम क्वेश्चंस करेंगे, ये सारी चीजें, ठीक है, ध्यान से देखना। प्योर इंडक्टिव सर्किट की मैं बात करता हूँ। देखो वैसे तो मैं इसको मैथमेटिकल फॉर्म में समझाऊंगा कि कौन लीड कर रहा है कौन लैग कर रहा है, लेकिन फिर भी जहां तक मेरा इंट्यूशन कहता है आप एक बार इसको समझिए कि किस तरीके से प्योर इंडक्टिव सर्किट में वोल्टेज लीड करता है और करंट लैग करता है। देखो मैं आपको बताऊं, प्योर इंडक्टिव सर्किट में वोल्टेज लीड करता है और करंट लैग करता है। देखो एक्चुअल में क्या होता है, इसे प्योर इंडक्टिव सर्किट आप ऐसे मान के चलिए कि ये मेरे पास ना ये इंडक्टर समझते हो ना, इंडक्टर, ये जो एक सोलेनॉइड जो है ना, ये सोलेनॉइड, ये जो एक स्प्रिंग फॉर्म में आपने जो है कोई भी एक एलिमेंट कनेक्ट कर दिया और इसमें पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई कर दिया, तो ये बन गया एक इंडक्टर। क्या बन गया? ये बन गया एक इंडक्टर। तो इस इंडक्टर में जब भी करंट फ्लो होता है ना, तो इसमें ऐसी कंडीशन बनती है कि वोल्टेज तो मैक्सिमम पहुंच जाता है, लेकिन करंट कुछ समय के बाद मैक्सिमम पहुंचता है। आप इसको ऐसे समझ सकते हैं जैसे वोल्टेज है, अब क्या हो रहा है ना, इसे जो मैग्नेटिक फ्लक्स वाली कंडीशन उन्हें पड़ी थी कि जैसे फर्स्ट टर्न में जब करंट फ्लो होगा तो उस करंट की जो मैग्नेटिक फील्ड बनेगी वो सेकंड टर्न में फ्लो होगी, वो सेकंड टर्न से का फ्लक्स चेंज करेगी। उससे उस सेकंड टर्न में क्या होगा कि इंड्यूस्ड करंट बनाएगा ये ऑपोजिट डायरेक्शन में इसकी मैग्नेटिक फील्ड को कैंसिल करने के लिए। तो हम ये बता सकते हैं कि यहां पर इस केस में, इस केस में जो करंट को अपोजिशन मिल रही है, क्या मिल रही है? करंट को अपोजिशन, इसलिए करंट को मैक्सिमम होने में कुछ टाइम लग जाता है और वोल्टेज उस समय मैक्सिमम हो गया होता है। क्लियर है? तो आप यहां पर ये बता सकते हैं कि प्योर इंडक्टिव सर्किट में करंट तो लैग करता है, मतलब पीछे रह जाता है, लेकिन वोल्टेज उससे कुछ समय पहले मैक्सिमम हो जाता है। क्लियर है? इसको हम मैथमेटिकल फॉर्म में आपको समझा देते हैं एक बार, तो आपको सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। ठीक है, देखो तो जैसे ये मेरे पास एक प्योर इंडक्टिव सर्किट है, ऑल्दो मैं आपको बताऊं प्योर कोई भी सर्किट प्योर इंडक्टिव नहीं होती। जैसे आपने एक स्प्रिंग के फॉर्म में वायर लिया, ठीक है, और आपने कहा सर ये इंडक्टर है, ठीक है, आपने रजिस्टर नहीं लगाया, कैपेसिटर नहीं लगाया, इसलिए आपने इस सर्किट को प्योर इंडक्टिव सर्किट कहा। लेकिन आप एक बात हमेशा याद रखिए कि कोई भी सर्किट ऐसी है नहीं, कोई भी जैसे वायर ऐसा है नहीं जिसके अंदर कोई भी रेजिस्टेंस ना हो, ठीक है, वायर के अंदर रेजिस्टेंस तो होगी होगी ना, तो हम ऐसा बोल सकते हैं कि ये वायर के अंदर भी कुछ रेजिस्टेंस, तो कोई भी सर्किट आइडियली प्योर इंडक्टिव नहीं होती प्रैक्टिकली, लेकिन थ्योरेटिकली आप उसको प्योर इंडक्टिव सर्किट कह सकते हो। तो हमने भी इसको कह दिया। ध्यान से देखिए, तो अभी होता क्या है, अभी होता क्या है कि यहां पर ये समझिए कि वोल्टेज है और ये जो है इंडक्टर, मतलब ये वोल्टेज का सोर्स है और ये इंडक्टर है। अब हम इसमें देखते हैं, देखो तो जो भी वोल्टेज हमने अप्लाई करा होगा उसको हमने बोला V, तो V की वैल्यू क्या है, V is equal to V naught sine omega T.
अब ये है प्योर इंडक्टिव सर्किट। अब हम डायरेक्ट इसमें ऐसा तो नहीं बोल सकते कि अगर मुझे करंट निकालना है तो हम क्या कर दें, करंट निकालना है तो मैं सिंपल वी अपॉन आर कर दूं तो करंट मिल जाएगा। वो रजिस्टिव सर्किट की बात थी। ये किसकी बात है? ये प्योर इंडक्टिव सर्किट की बात है। क्लियर है? तो आप क्या करते हैं, आप इसमें आप इसमें क्या करते हैं, आप इसमें किरचॉफ लॉ अप्लाई करते हैं। किरचॉफ लॉ क्या कहता है कि किसी भी क्लोज सर्किट में जो पोटेंशियल डिफरेंस का जो चेंज होगा वो जीरो होगा। क्लियर है? तो अगर मैं यहां से, ये मेरे पास एक लूप है ए बी सी डी, इस पूरे लूप में A B C D A में अगर मैं Kirchhoff loop apply, Kirchhoff law apply करता हूं, किरचॉफ का वोल्टेज लॉ, तो मैं देखूंगा कि ए से बी तक जाते समय कोई चेंज नहीं हो रहा, या यहां से देख लो डी से डी से ए तक जाते समय, डी से ए तक जाते समय जो वोल्टेज है यहाँ पे कुछ चेंज आ रहा होगा। ठीक है, तो यहाँ पर हमने क्या रखा, कुछ उस पर्टिकुलर इंस्टेंट पर हमने मान लिया कि वोल्टेज इंक्रीज हो रहा होगा या लो पोटेंशियल टू आप हाई पोटेंशियल रहे हो कैसे भी, तो हमने इसको वी माना। ठीक है, इसके बाद आप समझते हैं कि यहाँ पर जो है, यहाँ पर आपने अगर शायद पढ़ा होगा तो हमने आ, पढ़ाया है आपको कि किसी भी किसी भी इंडक्टर या सोलेनॉइड के अक्रॉस जो पोटेंशियल में चेंज आता है वो कितना होता है, minus L D I upon D T. क्या होता है, minus L D I upon D T. अच्छा, अगर आपको शायद आ, ये वाली कंडीशन में बताई थी कि E is equal to minus L D I upon D T होता है, तो हमेशा याद रखिए कि किसी भी इंडक्टर के अक्रॉस जो पोटेंशियल है वो कितना होता है, L D I upon D T. ठीक है, फिर हम ये चीज समझते हैं कि एक्चुअल में क्या होता है, एक्चुअल में क्या हो रहा होता है कि अगर देखो, अगर हमने इस V को पॉजिटिव मान लिया तो इस L D I upon D T को नेगेटिव हमें मानना ही पड़ेगा, क्योंकि क्लोज लूप में चेंज इन पोटेंशियल डिफरेंस का जो सम होता है वो क्या आता है, जीरो आता है। अगर आपने अगर आपने यहां से यहां तक आते समय V को नेगेटिव लिया तो फिर इसको पॉजिटिव लेना पड़ेगा। तो यहां से आपने कहा कि V minus L D I upon D T is equal to zero. फिर से बताता हूं आपको, जैसे क्या होता है, जैसे क्या होता है कि ये हमारे पास एक रजिस्टर है, ठीक है, ये रजिस्टर है आर, इसमें करंट फ्लो हो रहा है आई, ठीक, तो इस रजिस्टर के अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा ये होगा V is equal to I R. लेकिन लेकिन अगर हमारे पास ये एक इंडक्टर है और इस इंडक्टर में करंट फ्लो हो रहा है आई, क्योंकि मैंने आपसे क्या कहा कि इंडक्टर में जब करंट जाएगा तो एक्चुअल में क्या होगा कि इस, वो जो करंट की वैल्यू एक बार में तो मैक्सिमम नहीं हो जाएगी, ये करंट की वैल्यू तो यहाँ पे लगातार ये, ये एसी में तो लगातार बदलनी है, तो इसका मतलब है कि भाई कैसा करंट फ्लो हो रहा है, ये current D I by D T मैं इसको बोलूंगा, मतलब change in current with change in time, और इसकी जो इंडक्टेंस है वो क्या है, एल। जैसे कि पिछले वाले केस में आ, मतलब ये वाले केस में करंट फ्लो हो रहा है इसमें आई और रेजिस्टेंस है आर, इंडक्टर वाले केस में इंडक्टेंस है एल और करंट की वैल्यू लगातार बदल रही है, तो हमने इसको ले लिया D I upon D T. Clear है? इंडक्टेंस में हम इस तरीके से इसको सॉल्व करते हैं।
बताओ जरा, क्लियर है? तो इस तरीके से हम ये देखें तो V minus L D I upon D T is equal to हमने जीरो माना, because change in sum of change in potential difference across a closed loop is always zero, that says, that is said by Kirchhoff voltage law. ठीक है, तो V is equal to क्या आ गया, L D I upon D T. तो यहां से अगर मैं डी आई की वैल्यू निकालता हूं तो V को मैं कहां भेज दिया मैंने, अच्छा अच्छा ठीक है, ये कैसे आई ये वैल्यू, देखो मुझे पता है कि यहाँ से मैं L को भेज दूं नीचे तो ये हो जाएगा V upon L, D T को भेज दूं इस साइड तो ये हो जाएगा डी टी, तो यहाँ पे सिर्फ क्या बचेगा डी आई। तो डी आई की जो वैल्यू हो गई ये आ गई V upon L और ये डी टी। क्लियर है बात नहीं? तो देखो जरा, तो ये डी आई की वैल्यू हो गई, मतलब करंट, जो स्मॉल करंट की वैल्यू हो गई। देखो मुझे पता करना है कि वोल्टेज और करंट के बीच में क्या रिलेशनशिप है, तो आप यहां पर देखिए कि वोल्टेज का फेज कितना है, इनिशियल फेज ओमेगा टी। अब करंट का कितना फेज होगा ये मैं यहां पर सॉल्व करूंगा। तो देखो जरा, तो यहां पर डी आई था V upon L into D T. अब मैं डी आई को आई बनाना चाहता हूं, तो हम दोनों साइड इंटीग्रेशन करेंगे। इसका इंटीग्रेशन करा, इंटीग्रेशन करा, v की जगह हमने वैल्यू पुट करी, v की क्या है V naught sine omega t और ये डी टी अपॉन में लिखा है L, तुमने वही कर दिया। इसके बाद ये दोनों वैल्यू कांस्टेंट है, ये बाहर आ गई, अंदर लिखा है sine omega t d t. अब आप सभी जानते हैं साइन ओमेगा टी का इंटीग्रेशन क्या होगा, minus cos omega t upon omega, ये हमने कर दिया। ओमेगा को बाहर ले आए तो बचा minus V naught upon omega L और इंटू में क्या है कॉस ओमेगा टी। अब देखो एक्चुअल में क्या हो रहा है कि हमारे पास जो वोल्टेज की इक्वेशन थी वो ये थी V is equal to V naught sine omega t. तो हम चाहते हैं कि करंट की इक्वेशन भी कुछ ऐसी बन जाए I is equal to I naught और साइन, उसके बाद ओमेगा टी है या कुछ और है, ये हम कंपैरिजन करेंगे। मतलब अगर मुझे इक्वेशन कंपेयर करना थोड़ी सेम सेम दिखनी चाहिए। तो हमने क्या करा कि इस वैल्यू को हमने मान लिया कि भाई ये वैल्यू देखो I is equal to I naught sine वगैरह ऐसा कुछ बनाएंगे ना अपन, तो हमने क्या करा कि I is equal to minus V naught upon omega है, तो इस minus V naught upon omega की जगह पे हमने क्या लिख लिया, आई नॉट पुट कर दिया। क्या पुट कर दिया, आई नॉट, क्योंकि हमें कंपैरिजन करना है V is equal to V naught sine omega t की I is equal to I naught sine omega t से। ठीक है, तो देखो हमने ऐसा लिख लिया। इसके बाद हम कॉस ओमेगा टी को हम क्या लिख सकते हैं, देखो जरा ध्यान से देखना, कॉस ओमेगा टी को हम क्या लिख सकते हैं, तो कॉस ये माइनस आई नॉट भी चल रहा है साथ में, कॉस ओमेगा टी को हम लिख सकते हैं, कॉस थीटा को हम लिख सकते हैं साइन 90 माइनस थीटा लिख सकते हैं, साइन 90 माइनस थीटा। तो हमने क्या लिखा, साइन 90 माइनस थीटा, ठीक है, साइन 90 माइनस थीटा, ये कॉस थीटा है, कॉस थीटा को मैं क्या लिख सकता हूँ, साइन 90 माइनस थीटा, तो साइन 90 माइनस थीटा ये बना दिया। इसके बाद आप ये देखिए यहां पर देखो, ये जो माइनस साइन है, इस माइनस साइन को अगर मैं अंदर लेके चला गया, ये जो माइनस साइन है अगर इस माइनस साइन को मैं अंदर लेके चला गया तो अच्छा एक काम करता हूं, इस पूरी वैल्यू को मैं यहीं पर आई नॉट लिख देता हूं, देखो तो अगर ये माइनस साइन अंदर चला गया तो साइन 90 माइनस थीटा लिखा था, उसके बजाय मैं क्या लिख सकता हूं, ये माइनस साइन अंदर चला गया तो उसकी जगह मैं लिख दिया मैंने थीटा माइनस 90। क्लियर है? माइनस साइन से ये वैल्यूज जो है इंटरचेंज हो गई, ठीक है। तो इस बाहर वाले माइनस साइन को मैंने हटा दिया, क्लियर है। तो अब मैं इस इक्वेशन को कंपेयर कर सकता हूं B is equal to V naught sine omega T से। तो यहां पर मैंने क्या देखा कि V is equal to the V naught sine omega T, जो कि हमारी फर्स्ट इक्वेशन थी, और जो हमने अब निकाला है करंट का फॉर्मूला इंस्टेंटेनियस करंट, ये हो गया I is equal to I naught sine omega T minus pi by two. इसका मतलब आप दोनों के फेज को देखिए, ये ये तो ठीक है V naught sine omega, ये ओमेगा टी और ये omega T minus pi by two. तो यहां से मैं क्या समझ रहा हूं कि इसका है ओमेगा टी और करंट में माइनस पाई बाई टू, मतलब करंट जो है ये क्या कर रहा है, ये पाई बाई टू पीछे रह गया, मतलब करंट यहाँ पे क्या कर रहा है, करंट यहाँ पे लैग कर रहा है 90 डिग्री से बाय वोल्टेज, और वोल्टेज यहाँ पे लीड कर रहा है। अब देखो करंट पीछे रह गया 90 डिग्री, तो ऑब्वियस सी बात है वोल्टेज आगे रहेगा। क्लियर है? तो अगर मुझे इसको रिप्रेजेंट करना हो वेक्टर डायग्राम में तो कैसे बताऊंगा, जरा मैं इसको देखिए जरा अभी बताता हूं, ठीक है। लेकिन आप यहां पर एक और इंपॉर्टेंट चीज देखिए, जैसे हमने क्या करा कि इस V naught upon omega L को हमने आई नॉट रखा, क्या रखा, आई नॉट. तो यहां पर ना एक नई चीज निकल के आ रही है कि हमने यहां पर क्या माना कि V naught upon omega L, V naught upon omega L जो था ये क्या था, ये था आई नॉट. इसको हमने आई नॉट से कंपैरिजन करा, तो यहां से अगर मैं देखूं तो मुझे पता है कि वोल्टेज अपॉन करंट क्या होता है, रेजिस्टेंस। लेकिन यहाँ पे रेजिस्टेंस तो है नहीं, रेजिस्टेंस का मतलब क्या होता है, रुकावट, है ना। तो देखो यहां पर क्या होगा कि क्योंकि रजिस्टर होता तो रेजिस्टेंस बोलते, लेकिन एलिमेंट कोई सा भी हो, चाहे कैपेसिटर हो चाहे इंडक्टर हो, करंट के रास्ते में रुकावट तो क्रिएट होती है ना, तो रुकावट का मतलब ऑब्स्ट्रक्शन। तो यहां पर हम रेजिस्टेंस की बजाय यहां पर एक नया टर्म यूज करेंगे जो कि होगा इंडक रिएक्टेंस। क्या होगा, रिएक्टेंस। तो देखो तो V naught upon I naught की जगह सिर्फ क्या बचा, ओमेगा एल। अब यहाँ पे जो ओमेगा एल है उसको हमने ओमेगा एल ही रखा, और V naught upon I naught क्योंकि V upon I होता है बाय ओम्स लॉ रेजिस्टेंस, लेकिन यहाँ पर हमने रेजिस्टेंस तो यूज करी नहीं, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक नया टर्म इंट्रोड्यूस होगा that will be known as reactance. क्या बोलेंगे, रिएक्टेंस। क्या बोलेंगे, रिएक्टेंस। और ये किस रिएक्टेंस का मतलब भी यहाँ पर रुकावट से है, ऑब्स्ट्रक्शन से, करंट के रास्ते में रुकावट से है, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो XL है, ये XL, here XL is inductive reactance. Inductor के अंदर जो रुकावट है उसको हमने कहा इंडक्टिव रिएक्टेंस, इंडक्टिव रिएक्टेंस, ठीक है। अब देखिए आप सभी समझते हैं कि ओमेगा को हम लिख सकते हैं two pi by T, two pi by T, और वन अपॉन टी क्या होता है, two pi into one by T. One upon T क्या होता है, फ्रीक्वेंसी। तो ओमेगा को हम क्या लिख सकते हैं, टू पाई न्यू, ठीक है। तो हम इस तरह से इसका जो फॉर्मूला है वो two pi nu into L बना सकते हैं। तो यहाँ पर आप ये देखिए, यहाँ पे समझो, बहुत ज़रूरी और काम की बात है, बहुत ज़रूरी और काम की बात है कि आप यहाँ पर देखो कि टू पाई कांस्टेंट है और उस इंडक्टर की जो इंडक्टेंस है वो कांस्टेंट है। तो यहाँ पर हम एक्स एल और फ्रीक्वेंसी के बीच का जो ग्राफ देखेंगे वो होगा, वो होगा इस तरीके का स्ट्रेट लाइन। देखो जरा, आप ये कह सकते हैं कि सर आप इस चैप्टर में बहुत बड़े बड़े न्यूमेरिकल नहीं करा रहे हैं क्या? तो उसका आंसर ये है कि इस चैप्टर में ऐसे ही कॉन्सेप्ट पूछे जाएंगे कि आपसे एक नंबर में पूछ लेगा कि भाई आ, कोई भी आपने क्वेश्चन करा उसके बाद कह देगा कि draw draw graph between inductive reactance and frequency. तो आपने इन दोनों बीच में रिलेशन देखा तो ये रिलेशन कैसा है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। तो इंडक्टिव रिएक्टेंस और फ्रीक्वेंसी के बीच का जो ग्राफ होगा ये स्ट्रेट लाइन होगा। कैसा होगा, स्ट्रेट लाइन ग्राफ होगा, क्योंकि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल लीनियर रिलेशन बता रहा है। क्लियर है, बताओ थोड़ा समझ में आया? ठीक है। तो अगर इस पर बेस्ड एक क्वेश्चन आ जाए तो उस क्वेश्चन को हम कैसे करेंगे जरा देखते हैं, ठीक है। लेकिन उससे पहले उससे पहले हमने डायग्राम नहीं बनाया, अभी फेजर डायग्राम बना लेते हैं। फेजर डायग्राम, तो फेजर डायग्राम कैसे बनाना है तो आप ये देखिए। तो फेजर डायग्राम में मैं क्या दिखाऊंगा यहाँ पर समझिए जरा, अगर मुझे सर्कल भी रिप्रेजेंट नहीं करना है देखो, तो ये मैंने बताया क्या, वोल्टेज को मैंने क्या बता दिया कि लेट से वोल्टेज है, वोल्टेज कहाँ है, तो मैंने बताया कि वोल्टेज जो है ये ओमेगा टी एंगल पे है, मतलब ओमेगा टी फाई पे था, ओमेगा टी फेज पे था, V is equal to V naught sine omega t था। और करंट कहाँ है, करंट है तो ये हो गया मेरे पास वी वेक्टर। और करंट कहाँ है, करंट कहाँ है बताइए जरा भाई साहब, करंट कहाँ है, करंट पीछे है ना, करंट लैग कर रहा है ना, तो करंट लैग कर रहा है वोल्टेज से 90 डिग्री। तो एरो हमने यहाँ पे छोटा भी बना दिया, देखिए जरा, तो ये वी वेक्टर, ये आई वेक्टर। अच्छा अब देखो ये 90 डिग्री है, पीछे जा रहा है, तो मैंने इसको पाई बाई टू दिखाया। देखो एरो देख रहे हो नीचे की साइड लगा है, क्लियर है। तो ये यहाँ पे क्या बता सकते हैं कि वोल्टेज क्या था, ओमेगा टी। अब ओमेगा टी से पाई बाई टू घटा दो तो ये करंट का बन गया, ठीक है। तो इस तरीके से दोनों का फेज हमने बता दिया। अगर हम यहाँ पे जो है वेव डायग्राम बनाना चाहते हैं तो वेव डायग्राम के लिए क्या होगा दोस्तों, तो दोस्तों मैं आपको यहाँ पे बताना चाहता हूँ दोस्तों कि यहाँ पर क्या होगा कि जैसे ये V है, यहाँ पर वोल्टेज और करंट को रिप्रेजेंट करूंगा और यहाँ पर ओमेगा टी को, ठीक है। अभी डायग्राम कैसे बनाएंगे जरा देखो कि यहां पर मैंने बताया कि ये वोल्टेज है, क्या बताया मैंने, वोल्टेज है, समझना, वोल्टेज वाली लाइन मैंने ड्रॉ करी यहाँ पे। एक बार और अच्छा सुंदर सा डायग्राम मैं बनाना चाहूंगा यहाँ पे, ठीक है। देखिए ये बताया मैंने वोल्टेज है और ये बताया मैंने ऐसे करंट है। ध्यान से देखना, ध्यान से, ध्यान से देखना। अभी ये तो मैंने बता दिया वोल्टेज है। अब आप ये देख रहे हैं कि जिस समय वोल्टेज ओमेगा टी पे था, मतलब जब देखो वोल्टेज और करंट के बीच में कितना डिफरेंस आ रहा है, बोले 90 डिग्री। कितना डिफरेंस आ रहा है, 90 डिग्री का। कितना, 90 डिग्री का। मतलब करंट पीछे है 90 डिग्री और वोल्टेज आगे है। करंट पीछे है और वोल्टेज आगे है, मतलब करंट 90 डिग्री लॉस में चल रहा है। तो करंट वाला जो हम जो जो लाइन बनाएंगे हम वो कुछ ऐसी बनाएंगे कि देखो, देखना जरा, देखना जरा, आप इसको ऐसे बता दो, ये पीछे चल रहा है ना, पीछे चल रहा है तो हम इसको ऐसे बताएंगे, ये यहां से, ये देखो, देखो यहां पर आपको क्या समझ में आ रहा है, यहां पर आपको ये समझ में आ रहा है किसी पर्टिकुलर टाइम पर लेट से ये कितने डिग्री होगा, देखो पूरी कितना है 360 डिग्री, मतलब 2 पाई, ये कितना है, ये है पाई, और ये कितना है पाई बाई टू। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि किसी पर्टिकुलर इंस्टेंट ऑफ टाइम पर जब आप ये देख रहे हैं कि वोल्टेज कितना है, वोल्टेज जब मैक्सिमम है, वोल्टेज जब मैक्सिमम है तो करंट कितना है, करंट, तो करंट उस समय जीरो है। करंट उस समय क्या है, करंट उस समय जीरो चल रहा है। क्लियर है? अगर मैं करंट जब मेरा लीड करेगा ना तो मैं करंट को ऊपर बताऊंगा और वोल्टेज को यहीं पे रखूंगा। क्लियर है, बात समझ में आ रही है? ठीक है, तो इस तरीके से हम ड्रॉ करेंगे। जैसे मैं आपको बना के दिखा देता हूं, जब जब हमारे प्योर कैपेसिटिव वाले केस में जब वोल्टेज 90 डिग्री पीछे होगा ना तो वोल्टेज को तो यहीं रखूंगा, लेकिन करंट को उस समय ऊपर से स्टार्ट करूंगा। कहां बताऊंगा, करंट को उस समय ऊपर से स्टार्ट करूंगा। ठीक है, तो बस इतनी सी बात आप दिमाग में बैठा लो कि जो पीछे होगा ना, जो नाइन, जैसे ये 90 डिग्री पीछे है तो इसको नीचे से स्टार्ट करूंगा, ठीक है, इसको नीचे से स्टार्ट करूंगा, और अगर करंट 90 डिग्री ऊपर होगा ना तो करंट को ऊपर से स्टार्ट करूंगा। दैट्स ऑल, बस इतनी सी कहानी है और बहुत ज्यादा अपन को जो है दिमाग नहीं लगाना। क्लियर है? मुझे उम्मीद है आपको ये समझ में आया होगा। ठीक है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं सभी स्लाइड्स का, देन हम आगे बढ़ जाएंगे।
आज थोड़ा सा ये गड़बड़ कर रहा है, ठीक है। चलो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, देन हम आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन आपको यहाँ पे मिल रहा है, इस क्वेश्चन को हम करेंगे, देन हम प्योर कैपेसिटिव सर्किट को समझेंगे। देखो क्या दिया है, एक coil has an inductance of one henry, मतलब हमारे पास एक कॉइल है जिसकी इंडक्टेंस की जो वैल्यू है ये कितनी है, वन हेनरी, मतलब कैपिटल एल की वैल्यू दी, दी गई है वन हेनरी, ठीक है। नाउ आगे क्या दिया जा रहा है, at what frequency, at what frequency, at what frequency will it have a reactance of, reactance दिया है, इंडक्टर के बारे में बात कर रहा है तो रिएक्टेंस दी गई है आपको XL is equal to, XL का मतलब यहाँ पे एक्स्ट्रा लार्ज नहीं है, समझ में आई, XL का मतलब क्या है, इंडक्टिव रिएक्टेंस। सर मुझे तो डबल एक्सएल आता है, हाँ आपको चाहे सर्फ एक्सेल आए, हाँ अपन को करना है, अपन को यहाँ पे एक्सएल समझना है सिर्फ, क्या है, इंडक्टिव रिएक्टेंस। तो पूछ रहा है at what frequency will it have a inductive reactance of इतना, ठीक है, इतने ओम, ठीक। अच्छा इंडक्टिव, देखो एक यहाँ पर एक और बात समझ में आई कि चाहे रिएक्टेंस का हो या ऑब्स्ट्रक्शन का हो या रेजिस्टेंस का हो, ठीक है, या आगे अपन पढ़ेंगे इंपिडेंस का हो, इन सभी केसेस में आपको समझना है कि भाई इसका मतलब क्या है, रुकावट, और रुकावट की रजिस्टर्ड एसआई यूनिट कौन सी है, ओम, कौन सी है, ओम। तो आप यहां पर देखिए कि रिएक्टेंस की एसआई यूनिट क्या है, ओम। तो सिंपल सी बात यहां पर कही जा रही है कि कितने फ्रीक्वेंसी पर इतनी आपको रिएक्टेंस मिलेगी, सिंपल सी बात है। तो एट व्हाट फ्रीक्वेंसी, तो मैं लगा सकता हूं यहाँ पे टू पाई न्यू एल, बस। अगर मुझे यहाँ पर ऐसे बात देखना है कि भाई एक्सएल की वैल्यू थ्री वन फोर टू ओम दी जा रही है और टू पाई की वैल्यू क्या है, पाई की वैल्यू है थ्री पॉइंट वन फोर, तो two into three point one four और न्यू की वैल्यू कितनी है, न्यू मुझे निकालना है, इंडक्टेंस की वैल्यू है वन, तो यहाँ से जो आंसर आएगा मेरा ये कितना हो जाएगा, थ्री पॉइंट वन फोर टू लगा दें इसको, थ्री पॉइंट वन फोर टू, तो ये कैंसिल करने में ज़्यादा आसानी होगी। देखो ज़रा देख लेते हैं, ये डेसिमल हटेगा, ये तीन ज़ीरो आ जाएंगी, तो ये सामने से इकतालीस बयालीस इकतीस बयालीस कट जाएगा, यहाँ बचेगा वन, यहाँ क्या बचेगा, वन बचेगा, ठीक है, और ये कैंसिल कर दो, ये फाइव हंड्रेड आ जाएगा, तो फाइव हंड्रेड सच इस साइड जाके तो न्यू की वैल्यू कितनी हो गई, न्यू की वैल्यू हो गई फाइव हंड्रेड हर्ट्ज, ठीक है। तो फाइव हंड्रेड हर्ट्ज कितने में आ रहा है, फाइव हंड्रेड हर्ट्ज आ रहा है इतने में, ठीक है, तो यही आंसर होगा। <laughs> ठीक है, सेकंड वाला चेक भी नहीं करोगे तब भी चलेगा, लेकिन हम चेक कर लेते हैं एक बार। What should be the capacity of condenser which have same reactance at that frequency. देखो तो कैपेसिटेंस वाले केस में आ, अभी हम आए नहीं हैं, लेकिन फॉर्मूला क्या बनेगा ये मैं आपको बता देता हूँ, इसका आपका होमवर्क रहेगा। तो कैपेसिटेंस में जैसे आपने पढ़ा है ना, X L is equal to omega L होता है, वैसे ही आप कैपेसिटेंस में पढ़ोगे X C is equal to one upon omega C होता है। तो X C is equal to बनेगा one upon two pi nu C. ठीक है, तो अभी आपको यहाँ पर same reactance at that frequency, तो अभी आपको यहाँ पे फ्रीक्वेंसी वगैरह सबकी वैल्यू पता है, तो आपको यहाँ पर कैपेसिटेंस निकालनी होगी, सेम रिएक्टेंस, सेम रिएक्टेंस, तो रिएक्टेंस फिर से सेम होगी 3142, और आपको यहाँ पर एक बार चेक करके बता देना होगा कि क्या C की वैल्यू क्या निकल के आ रही है। आपको यहाँ पर C की वैल्यू निकाल के बता देनी है मुझे। तो कमेंट सेक्शन में मैं आपसे बस इतना चाहता हूं कि आप मुझे ये वैल्यू कंफर्म करके बताएंगे कि हाँ सर C की वैल्यू वही आ रही है जो सेकंड ऑप्शन में दी है। जरूर से एक बार कंफर्म करके बताएं। देखो क्योंकि इसमें लिखा है what should be the capacity of condenser, मतलब capacitor which has same reactance at that frequency. ठीक है, तो 500 हर्ट्ज हमने फ्रीक्वेंसी निकाल दी थी यहाँ पर, ठीक, और आपको यहाँ पर ये कंफर्म करना है कि क्या सर 0.11 माइक्रोफैराड ही फ्रीक्वेंसी आ रही है। यह आपका होमवर्क है, कमेंट सेक्शन में मुझे बताना है आपको। ठीक है, तो आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अभी हम आगे बढ़ जाएंगे। देखिए तो अभी हमें पढ़ना है प्योर कैपेसिटिव सर्किट। ध्यान से देखो जरा, प्योर कैपेसिटिव सर्किट क्या होता है? ऐसी सर्किट जिसके अंदर सिर्फ क्या लगा हो, सिर्फ एक कैपेसिटर लगा हो और Alternating Current का एक सोर्स लगा हो, मतलब एक अल्टरनेटिंग वोल्टेज सोर्स लगा हो। ठीक है, अगर हम बात करें प्योर कैपेसिटिव सर्किट में क्या लीड करता है, कौन लैग करेगा, तो याद रखिए प्योर कैपेसिटिव सर्किट में करंट लीड करता है, करंट लीड करता है, ठीक है, और वोल्टेज लैग करता है, वोल्टेज पीछे रह जाता है, वोल्टेज लैग करता है। ठीक है, कितने डिग्री से? बाय 90 डिग्री। क्लियर है। अभी सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि एक्चुअल में इसके अंदर क्या होता है जब हम इसको डीसी से और हम एसी से कनेक्ट करते हैं। तो ध्यान से देखो जरा, जब हम किसी कैपेसिटर को एसी से कनेक्ट करते हैं या, या फिर हम डीसी से कनेक्ट करते हैं, देखो ये ज़्यादा बड़ी बैटरी हमने बना दी है यहाँ पे, तो मान के चलो ये हमारे पास ये एक बैटरी हो गई, ठीक है, और ऊपर एक कैपेसिटर हो गया। देखो तो जब हम इसको बैटरी से कनेक्ट करते हैं इस तरीके से, तो हम क्या पाते हैं कि ये पॉजिटिव है और ये नेगेटिव है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखो ज़रा बात समझिए कि जब ये कैपेसिटर एक बार फुली चार्ज हो गया, ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव बन गया, तो होता क्या है कि ये प्लेट, क्योंकि अब देखो कैपेसिटर बीच में तो कुछ नहीं, खाली जगह है, तो करंट कहाँ से फ्लो होगा? नहीं फ्लो होगा ना, और बैटरी सिर्फ एक ही डायरेक्शन में करंट फ्लो कराती है। तो डीसी में जब बैटरी एक बार चार्ज हो गई उसके बाद कोई करंट फ्लो नहीं होता, तो हम बोलते हैं कि जो जो कैपेसिटर है वो डायरेक्ट करंट को ब्लॉक करता है। क्या करता है? ब्लॉक। एक बार चार्ज हो जाए फिर जो है करंट फ्लो नहीं हो सकता। लेकिन Alternating current में क्या होता है कि एक बार ये वाली प्लेट पॉजिटिव चार्ज बनेगी और ये नेगेटिव चार्ज बनेगी, फिर अगली हाफ साइकिल में ये पॉजिटिव चार्ज यहाँ से गायब होगा और इस प्लेट पे पहुंचेगा, नेगेटिव चार्ज गायब होकर इस प्लेट पे पहुंचेगा। तो हम क्या देखते हैं कि इसमें फर्स्ट हाफ साइकिल में इस डायरेक्शन में करंट फ्लो हुआ, सेकंड हाफ साइकिल में इस डायरेक्शन में, फर्स्ट में इस डायरेक्शन में, सेकंड में इस डायरेक्शन में। तो कैपेसिटर क्या होता है, कैपेसिटर Alternating current को इस प्रकार से लगातार फ्लो कराता रहता है, लेकिन डायरेक्ट करंट को ब्लॉक कर देता है। क्लियर है? अच्छा, एक इस चीज के दौरान क्या होता है, इस समय जब ऐसा चल रहा होता है कि ये लेट से ये पॉजिटिवली चार्ज हुआ, ठीक है, ये पॉजिटिवली चार्ज हुआ, आप देखो ये आपने इसको कुछ पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई करा, किसको? कैपेसिटर को, ठीक। तो ये कैपेसिटर चार्ज होना स्टार्ट करेगा सडनली, या कहूँ इमीडिएटली, तो इसके पास वो सेम पोटेंशियल डिफरेंस नहीं पहुंचेगा जितना आ, दिया गया था, है ना। तो पहले इसकी प्लेट्स चार्ज होती हैं, हाँ, और उसको उसके बाद या कहूँ कि उसके जस्ट बाद आता है इसकी प्लेट्स पर पोटेंशियल डिफरेंस, ठीक है। इसके बाद पहले डिस्चार्ज होंगी, फिर इसकी प्लेट से पोटेंशियल डिफरेंस गायब होगा। तो मैं ऐसा बोलता हूं कि इस प्रोसेस में जो करंट जो होता है ना, वो पहले अपनी मैक्सिमम वैल्यूज को अटेन करता है, उसके बाद वोल्टेज, ठीक है। तो इसका मतलब है कि कैपेसिटर में जो करंट है वो लीड करता है, वोल्टेज थोड़ा सा पीछे रह जाता है। कितना फेज डिफरेंस आ जाता है? 90 डिग्री का। इसको हम मैथमेटिकली प्रूव कर देते हैं। देखो जरा अभी, तो सबसे पहले आप समझते हैं कि हमारे पास जो कैपेसिटर है उसमें जो हमने पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई करा है that is V is equal to V naught sine omega t, मतलब यहाँ पर जो फेज है ये कितना है, sine omega omega t phase है। कितना फेज है? Omega t. अब हम देखेंगे वोल्टेज तो हम निकाल दिया, अब हम करंट निकालना चाहते हैं। तो हम जानते हैं कि भाई करंट अगर हमें निकालना है कैपेसिटर वाले केस में तो फॉर्मूला क्या होगा, I is equal to D Q by D T. क्या होगा, I is equal to D Q by D T. क्योंकि कैपेसिटर में कैपेसिटर में आप किरचॉफ लॉ तो अप्लाई करेंगे नहीं, है ना। तो कैपेसिटर में आप क्या देखेंगे कि इसके पास थोड़ा थोड़ा करंट जो है चार्ज आता है तभी करंट बनता है। तो I is equal to D Q by D T हमने लगाया। अब हम जानते हैं कि जो Q है, Q को हम क्या लिख सकते हैं, Q is equal to C V होता है, तो उस Q की जगह हमने लिख दिया CV, ठीक है। D by D T का मतलब डिफरेंशियल होता है, ठीक है। तो अभी देखो इस C को हमने बाहर निकाल दिया तो C ये बाहर आ गया, C ये बाहर आ गया, और इस V की वैल्यू जो है ये हमने पुट कर दी V naught sine omega t. Clear है इतना, ठीक है। इसके बाद आप ये देखिए कि C इस साइड आ गया, V naught हमने बाहर निकाल दिया, d by D T की जगह लिखा है साइन ओमेगा टी, मतलब साइन ओमेगा टी का डिफरेंशियल करना है। गोल्डन रूल में मैंने आपको बताया था कि डिफरेंशियल क्या होगा, तो सी we not बाहर लिखा हुआ है, साइन ओमेगा टी का डिफरेंशियल हो cos omega t into omega, integration होता तो अपॉन में ये ओमेगा होता, ठीक है। तो हमने क्या करा, इस सी we not omega को अलग कर दिया और कॉस ओमेगा टी को अलग कर दिया। इसके बाद हम इस सी we not omega को हमने माना आई नॉट, तो यहां से देखो सी we not omega को हमने आई नॉट माना, तो यहां से जो इक्वेशन बन गई that is I is equal to I naught cos omega t. तो आप यहां पर समझो कि कॉस ओमेगा टी को क्या मैं ऐसा लिख सकता हूं, I is equal to I naught cos theta क्या होता है, साइन 90 प्लस थीटा और साइन 90 माइनस थीटा, दोनों होते हैं ना। तो हमने अपनी कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग जो मैंने लॉजिक दिया था उसके हिसाब से हमने देखा कि भाई यहाँ पर हम कॉस थीटा को यहाँ पर इस तरीके से साइन 90 प्लस थीटा या साइन थीटा प्लस 90 पुट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप ये देखें कि वोल्टेज का फेज क्या था, सिर्फ ओमेगा टी, और यहाँ पर इसका फेज क्या है, इसका फेज है nine omega T plus 90 degree. इसका मतलब करंट में 90 डिग्री ऐड हो रहा है, तो यहाँ पर जो करंट है वो लीड कर रहा है और वोल्टेज लैग कर रहा है 90 degree. Current leads voltage by 90 degree. Clear है? ठीक, ग्राफ बनाएंगे, डायग्राम बनाएंगे, सारी चीजें समझाएंगे आपको। लेकिन यहाँ पर हमने अभी क्या देखा था कि यहाँ पर हमने क्या देखा था, सी वी नॉट ओमेगा की जगह आई नॉट पुट करा था, सी वी नॉट ओमेगा की जगह हमने आई नॉट पुट करा था। तो हम जानते हैं V naught upon I naught करेंगे तो यहाँ पर ये ओमेगा सी अपॉन में आ जाएगा, तो वन अपॉन ओमेगा सी हो गया। वोल्टेज अपॉन करंट होता है रेजिस्टेंस। अब क्योंकि इस सर्किट में सिर्फ कैपेसिटर लगा है तो रेजिस्टेंस तो हम नहीं लिख सकते आर, लेकिन कैपेसिटर में भी करंट जब जा रहा है तो टकराएंगे तो ना चार्जेस, तो ऑब्स्ट्रक्शन एंड रुकावट तो बनेगी। तो इस बार हम रेजिस्टेंस नहीं बोलेंगे, लेकिन क्या बोलेंगे, रिएक्टेंस। लेकिन ये कैसी रिएक्टेंस है, ये कैपेसिटर के अंदर की रुकावट है, कैपेसिटर के रिएक्टेंस, इसलिए हमने इसको बोला कैपेसिटिव रिएक्टेंस। और इसको पहले हमने उसको एक्सएल से दिखाया था, इंडक्टिव रिएक्टेंस को, इससे हम एक्ससी से दिखाते हैं। तो XC is equal to one upon omega C आ गया, XC is equal to one upon omega को हम टू पाई न्यू लिखते हैं, तो two pi nu into C आ गया, तो XC is equal to one upon two pi nu C हो गया। बताइए जरा, क्लियर है इतनी बात? तो मुझे उम्मीद है ये आपको समझ में आया होगा। ठीक, अगर हमें इसका डायग्राम बनाना है, फेज डिफरेंस वाला डायग्राम बनाना है, तो हम इस तरीके से आराम से इसको दिखा सकते हैं। देखिए जरा, ओके, तो डायग्राम बनाए। डायग्राम कैसे बनाएंगे, जैसे कि ये मेरे पास कौन लीड कर रहा है, तो वोल्टेज तो मैंने कहा वोल्टेज मैं यहीं पे रखूंगा वोल्टेज, तो ये हो गया ओमेगा टी, ये हो गया बी वेक्टर। ठीक, करंट कहाँ रखना है, जैसे मैं थोड़ा सा इसको और घुमा देता हूं, लेट से वोल्टेज मैंने ये दिखाया कि वोल्टेज ये रहा ओमेगा टी फेज पर, ठीक है, और करंट कहाँ होगा, तो करंट यहाँ पे लीड कर रहा है ना, तो करंट को मैं हल्का सा 90 डिग्री यहाँ बताऊंगा। तो ये मेरे पास वी वेक्टर, ये मेरे पास आई वेक्टर, ठीक है, और ये कितने डिग्री आगे है, ये 90 डिग्री आगे है, ठीक है। तो ये हो गया फेज डायग्राम, ठीक है। नाउ इसके अलावा मुझे यहाँ पर अगर वेव डायग्राम दिखाना है तो वेव डायग्राम में सिंपल सी बात है कि ये क्या बन गया, ये है ना फेज डायग्राम, ठीक है, फेजर डायग्राम भी हम इसको बोलते हैं, फेजर डायग्राम, ठीक है। देखो यहाँ पर मैं V और I बताऊंगा, यहाँ पर होगा ओमेगा टी, ठीक। ये वोल्टेज अगर मैंने ऐसे दिखाया है तो इस बार करंट लीड कर रहा है, लीड कर रहा है तो ऊपर से दिखाऊंगा, लीड कर रहा है तो ऊपर से, बस करंट हमेशा जो है उसकी वैल्यू इस तरीके से बताओ जरा, क्लियर है? ध्यान देंगे बात को, समझ में आ गया। तो ये V है और ये I है, बताओ क्लियर हो गया। तो वोल्टेज को मैंने, करंट को इस बार मैंने क्योंकि लीड कर रहा है तो ऊपर से दिखाया, ठीक है। तो इस तरह से pure inductive circuit, pure capacitive circuit, pure reactive जो है रेजिस्टिव सर्किट ये आपकी हो जाती है। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर एक क्वेश्चन हमें दिया हुआ है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने आपको समझा दिया, लेकिन आप किस तरीके से एक्सप्लेन करेंगे अगर आपके एग्जाम में आ जाता है तो देखो मैं आपको वो बता देता हूँ। देखिए सबसे पहले आप यहाँ पे देखो क्वेश्चन पूछा जाता है कि why capacitor allows AC but blocks DC. तो इसका आंसर हमें किस तरीके से बताना है, तो आप सभी समझते हैं कि हमने XC का जो फॉर्मूला निकाला है कैपेसिटिव रिएक्टेंस का, वो ये निकाला है XC is equal to two pi nu C, मतलब two pi into frequency into C. अब ध्यान से देखो, अगर मैं बात करता हूं Alternating current के लिए, तो Alternating current में क्या है ना कि जो फ्रीक्वेंसी और रिएक्टेंस है ये ऑपोजिट है, मतलब इनवर्सली प्रोपोर्शनल आ रही है, ठीक है। तो इसका मतलब अगर आप फ्रीक्वेंसी को बढ़ाएंगे तो कैपेसिटिव रिएक्टेंस कम हो जाएगी, फ्रीक्वेंसी ज्यादा रिएक्टेंस कम, फ्रीक्वेंसी ज्यादा रिएक्टेंस कम, ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल वाली कंडीशन बन गई। तो यहां पर अगर मैं ग्राफ बनाना चाहता हूं तो ग्राफ मुझे कुछ ऐसा मिलेगा, ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल ग्राफ हो गया, ठीक है। लेकिन अगर मैं बात करता हूं डायरेक्ट करंट की, किसकी बात करता हूं? डायरेक्ट करंट की। तो अगर मैं डायरेक्ट करंट की बात करूं तो डायरेक्ट करंट के लिए फ्रीक्वेंसी कैसी है? जीरो है। और अगर फ्रीक्वेंसी जीरो हो गई, फ्रीक्वेंसी जीरो, तो कैपेसिटिव रिएक्टेंस इनफाइनाइट हो जाएगी ना। फ्रीक्वेंसी जीरो तो कैपेसिटिव रिएक्टेंस इनफाइनाइट। रिएक्टेंस मतलब क्या होता है? रुकावट। तो इसका मतलब है डीसी के लिए फ्रीक्वेंसी जीरो है तो रिएक्टेंस इनफाइनाइट है, मतलब कैपेसिटर पूरी तरीके से डीसी करंट को, डायरेक्ट करंट को ब्लॉक कर देता है, ठीक है। तो आप यहां पर यह भी देख सकते हैं एट वेरी हाई फ्रीक्वेंसी, अगर फ्रीक्वेंसी बहुत बहुत ज्यादा है, ठीक है, तो रिएक्टेंस बहुत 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 कम हो जाएगी। तो ऐसे केस में जो कैपेसिटर होगा ये कंडक्टर की तरह बिहेव करेगा, मतलब लगातार इसमें करंट फ्लो होता रहेगा। क्लियर है? अच्छा ठीक है। अभी हम यहां पर देखते हैं कि अगर हमें कोई क्वेश्चन मिलता है तो वो कैसा क्वेश्चन होगा। देख देखिए जरा, तो यहां पर समझिए, देखो क्वेश्चन में क्या दिया है, 1.5 माइक्रोफैराड कैपेसिटर has capacitive reactance 12 ohm, तो XC is equal to कितना दिया है, 12 ओम दिया हुआ है। इसके बाद what must be its operating frequency, मतलब इसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो फ्रीक्वेंसी क्या होना चाहिए, ऑपरेटिंग फ्रीक्वेंसी क्या होना चाहिए, ये हमने कहा ऑपरेटिंग फ्रीक्वेंसी लेट से न्यू होगी। What will be the capacitive reactance if frequency is doubled, अगर हमने फ्रीक्वेंसी को डबल कर दिया तो कैपेसिटिव रिएक्टेंस क्या होगी, at two nu what will be the XC, ठीक है, ये हमें बताना है। तो देखो सिंपल सी बात है कि XC निकालने के लिए मैं फॉर्मूला लगाऊंगा one upon two pi nu C, ठीक है। तो XC की वैल्यू हमें दी हुई है, कितनी है, ट्वेल्व है। अच्छा ठीक है, वन अपॉन, अच्छा ठीक, अगर मुझे क्या निकालना है, What must be operating frequency, मतलब मुझे फ्रीक्वेंसी निकालनी है, ठीक है। तो one upon two pi, nu की वैल्यू मुझे निकालनी है, सी की वैल्यू दी है मुझे वन पॉइंट फाइव, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ट्वेल्व का इंटू टू पाई से करेंगे, इंटू में करेंगे one point five is equal to आ जाएगा वन अपॉन न्यू। तो आप यहाँ पर देखें वन अपॉन न्यू आ जाएगा ना, ठीक है। एक्सी की वैल्यू ट्वेल्व है, one upon two pi nu की वैल्यू, ठीक है, वन पॉइंट फाइव माइक्रोफैराड है, वन पॉइंट फाइव माइक्रोफैराड, तो माइक्रोफैराड है तो इसकी जगह हम क्या लिख सकते हैं, ten to the power minus six, ten to the power minus six, ten to the power minus six, ठीक है। तो अभी देखिए ज़रा, तो ट्वेल्व का इंटू टू पाई से करेंगे तो डायरेक्ट अगर हम इसको सॉल्व कर लें, थोड़ा सा फालतू जो है इतना पड़ा पड़ा के दिमाग थक गया है, ठीक है। तो देखो मैं सिंपल यहाँ पर एक काम करता हूँ, सिंपल एक काम करूँगा कि टू का twelve into twelve into two pi, तो two into three point one four six into one point five, one thirteen point two five आ रहा है, one thirteen point two five, ten to the power minus six दिया हुआ है, ठीक है, वन अपॉन न्यू है, ठीक। तो अगर हम इसको सॉल्व करते हैं तो फ्रीक्वेंसी की वैल्यू क्या आएगी, फ्रीक्वेंसी की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास one upon one hundred and thirteen into ten to the power minus six, ten to power minus six ऊपर जाएगा तो ten to the power plus six हो जाएगा, ten to the power plus six हो जाएगा, अपॉन में क्या है hundred and thirteen is equal to में क्या है फ्रीक्वेंसी का न्यू, तो फ्रीक्वेंसी का न्यू आ जाएगा टेन टू द पावर, अगर हम इसको जो सॉल्व करेंगे तो hundred into ten to power four लिख सकते हैं, अपॉन में हंड्रेड थर्टीन, तो ये मेरा approx zero point zero point eight five approx में या जीरो पॉइंट नाइन में इसको लेके चलता हूँ, ठीक है, hundred thirteen zero point nine into ten to the power four hertz, ये अप्रॉक्स वैल्यू ये मैंने निकाली है, ठीक है। तो ये आपका आंसर हो जाएगा, फ्रीक्वेंसी इतनी हो जाएगी, ठीक ना। इसका मतलब अप्रॉक्स हम नाइन हंड्रेड, तो आंसर क्या हो जाएगा नाइन हंड्रेड हर्ट्ज अप्रॉक्स, ठीक है। अगर आपका कुछ और आ रहा हो तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, ठीक है। देखिए उसके बाद क्या पूछ रहा है कि अगर हमने frequency, if what will be the capacitive reactance if frequency is doubled, तो कैपेसिटिव रिएक्टेंस और फ्रीक्वेंसी का जो रिलेशन है ये कैसा है, ये इनवर्स है, तो इसका मतलब है कि कैपेसिटिव रिएक्टेंस क्या हो जाएगी, हाफ हो जाएगी। अगर न्यू को डबल कर दिया तो कैपेसिटिव रिएक्टेंस हाफ हो जाएगी। बताओ जरा क्लियर है, ठीक है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, हम आगे बढ़ जाएंगे। अभी देखिए, अभी हम आ जाते हैं एलसीआर सर्किट पे, मतलब ऐसी सर्किट जिसके अंदर इंडक्टर भी लगा है, कैपेसिटर भी लगा है और रेजिस्टर भी लगा है। देखो मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूंगा कि हमारा जो लेटेस्ट सिलेबस है वो क्या है, क्योंकि सिलेबस को समझ लेना बहुत ज़रूरी होता है, अदरवाइज आप कहेंगे सर ये छूट गया मेरा, वो छूट गया, ठीक है। C B S E dot N I C dot in, ठीक। तो मैं आपको अभी का लेटेस्ट सिलेबस जो है वो बता देता हूँ कि सी बी एस ई के इस सिलेबस में क्या दिया हुआ है और मतलब एन सी ई आर टी में इस बार क्या है, मेन चीज़ ये है। तो जो भी बोर्ड एनसीईआरटी फॉलो करते हैं पूरी तरीके से, उनके लिए जो सिलेबस है, उनके लिए जो टॉपिक्स हैं वो क्या क्या हैं, ठीक है। तो देखिए ज़रा, तो नई वाली एनसीईआरटी हम बात कर रहे हैं, तो बाकी जो जो सभी बोर्ड, सभी स्टेट बोर्ड, चाहे वो यूपी बोर्ड हो चाहे वो एमपी बोर्ड हो, हम बात कर रहे हैं कि अगर हमारे पास एनसीईआरटी हमारा बोर्ड फॉलो करता है तो हमारे सिलेबस में क्या क्या है। तो हम इस चैप्टर की बात कर लेते हैं। हाँ जी, तो देखिए ज़रा, बस आ ही गए, बस आ ही गए हैं हम। तो देखो यहाँ पर आपको क्या देखने को मिल रहा है, यहाँ पर आप ये देखिए alternating current, peak value, RMS value, ये हमने पढ़ लिया, ठीक है। रिएक्टेंस इंपिडेंस, ठीक है, रिएक्टेंस इंपिडेंस। अब देखो रिएक्टेंस तुमने पढ़ लिया, इंपिडेंस हमें पढ़ना है, एलसीआर सर्किट हमें पढ़ना है, एलसीआर सर्किट। अब इसमें फेजर ओनली दिया है, फेजर, अकेला फेजर डायग्राम, ठीक है, लेकिन मैं आपको पूरा डेरिवेशन के साथ पढ़ाऊंगा, ठीक। उसके बाद रेजोनेंस पढ़ाऊंगा, पावर इन एसी सर्किट पढ़ाऊंगा, power factor, AC generator transformer पढ़ाऊंगा। तो मतलब कहने का मतलब मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि इससे पहले ना हमारे सर्किट में, हमारे सिलेबस में आरसी सर्किट भी हुआ करता था, आरएल सर्किट भी हुआ करता था और एलसी सर्किट भी हुआ करता था। तो अभी इनको पढ़ने की आपको जरूरत नहीं है, ठीक है। अगर आप एलसीआर सर्किट पढ़ लेंगे तो आपको सब कुछ वैसे ही अपने आप समझ में आ जाएगा, क्लियर है ना। तो अभी हम पढ़ने वाले हैं एलसीआर सर्किट, समझ गए। तो सब कुछ हमारा लेटेस्ट सिलेबस के अकॉर्डिंग ही चल रहा है। देखिए जरा, तो एलसीआर सर्किट क्या होती है इसको समझो। ऐसी सर्किट जिसके अंदर तीनों कंपोनेंट लगे हों सीरीज में, क्योंकि हमारे सिलेबस में सीरीज एम्पियर है तो सीरीज एलसीआर सर्किट है। तो ऐसी सर्किट जिसके अंदर तीनों कंपोनेंट लगे हों, रजिस्टर भी लगी हो, इंडक्टर भी लगा हो और कैपेसिटर भी लगा हो, ऐसी सर्किट को हम बोलते हैं एलसीआर सर्किट। और हमारे सिलेबस में सीरीज एलसीआर हमें पढ़नी है, तो हमने ये तीनों कंपोनेंट सीरीज में लगाए हैं। अभी आप ध्यान से देखिए, ध्यान से देखिए कि जब हम बात करते हैं रजिस्टर की, तो रजिस्टर में जो करंट है, करंट है, करंट और वोल्टेज हमेशा कैसे रहते हैं? रजिस्टर वाले केस में करंट और वोल्टेज कैसे रहते हैं? सेम फेज में रहते हैं। बताओ जरा, हाँ या ना? रजिस्टर में करंट और वोल्टेज हमेशा सेम फेज में रहते हैं ना, ठीक है ना। ध्यान रखिए, वोल्टेज लीड करता है इंडक्टर में, है ना, तो इंडक्टर में वोल्टेज लीड करता है और करंट लैग करता है। तो वोल्टेज लीड करता है तो मतलब 90 डिग्री वोल्टेज लीड करता है, ठीक है। करंट कैसा होता है? करंट जो है कैपेसिटर में लीड करता है और वोल्टेज लैग करता है, मतलब मैं ऐसा बोल सकता हूं वोल्टेज 90 डिग्री पीछे चला गया, ठीक है। इंडक्टर में 90 डिग्री ऊपर चला गया वोल्टेज, ठीक है। ऐसे होता है, ऐसे होता है ना। नाउ अब देखो, अब अगर मैं इसका फेजर डायग्राम बनाना चाहूं, अब इसमें तो स्टार्टिंग में ही बना सकते हैं अपन, तीनों चीजों का मिला जुला काम करेंगे, ठीक है। अगर मैं इसका फेजर डायग्राम बनाना चाहूं तो आप ये देखिए कि यहां पर समझो, यहां पर समझना, देखो जैसे मैंने कहा कि इसमें करंट और वोल्टेज दोनों हैं, ठीक। तो मैंने कहा मैंने करंट को ना एक एक्सिस पे दिखा दिया, लेट से मैंने बताया कि करंट यहां पर है, करंट यहां है, ठीक है, ध्यान से देखना। अभी आप ये समझो कि रजिस्टर का वोल्टेज कहाँ है, रजिस्टर का वोल्टेज तो करंट की ही डायरेक्शन में है, तो ये कहा मैंने वोल्टेज ऑफ रजिस्टर, ठीक है। इसके बाद इंडक्टर का वोल्टेज कहाँ है, तो मैंने कहा इंडक्टर का वोल्टेज ऊपर की साइड है, मतलब करंट से 90 डिग्री आगे है, तो ये मैंने बनाया VL, ठीक है। नाउ वेक्टर फॉर्म में हमें दिखानी है सारी चीजें, नाउ ध्यान से देखिए, ध्यान से देखिए। अब इसके बाद कैपेसिटर का वोल्टेज, कैपेसिटर में करंट से 90 डिग्री पीछे रहता है वोल्टेज, तो करंट अगर मैंने ऊपर दिखाया तो वोल्टेज मैंने दिखाया नीचे की साइड, तो ये हो गया BC vector, ठीक है। अब देखो अगर ये दोनों VL vector और VC vector दोनों बराबर होंगे तो ये तो कैंसिल हो जाएंगे, पॉइंट बचेगा यहाँ पे। तो हमने अपने मन से ये मान लिया कि let VL is greater than VC, तो जो रिजल्टेंट जो होगा, अगर मान के चलो VL बड़ा है और VC छोटा है, तो देखो तो VL इतना बड़ा है और VC इतना सा है, तो VL में से VC घटाएंगे तो कुछ इतना बचेगा। VL अगर 100 है और VC अगर 30 है तो रिजल्टेंट कितना आएगा, 70, लेकिन किसकी साइड, VL की साइड। तो ये क्या बचा, ये बचा VL vector minus VC vector, ठीक है। तो ये हो गया रिजल्टेंट। अब अगर मैं आपसे ये पूछता हूं, अगर मैं आपसे कहता हूं कि नेट जो रिजल्टेंट जो होगा, रिजल्टेंट वोल्टेज वो किस डायरेक्शन में होगा, तो ये VL minus VC और ये VR, तो रिजल्टेंट वोल्टेज जो होगा वो कुछ इस तरीके से इस डायरेक्ट इन दोनों के बीच में से कहीं ऐसे जाएगा। इसको हम फाई एंगल से बता सकते हैं, बताओ, इसको हम फाई एंगल से बता सकते हैं, ठीक है। बताओ ये बात क्लियर हुई, क्लियर है ये बात, ठीक। तो ये VL minus VC और ये इस तरीके से हो गया, ठीक है। आगे हम इस चीज को समझेंगे, ठीक। अच्छा ये ऐसे हो गया, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो अभी देखो अगर हम ये देखें कि एलसीआर सर्किट में किस तरीके से इंपीडेंस वगैरह, मतलब जो रुकावट है, देखो जैसे अपन ने आ, बात करी थी कि प्योर रेजिस्टिव सर्किट हो तो रुकावट को रेजिस्टेंस कहा जाता है, अगर इंडक्टिव सर्किट हो तो इंडक्टिव रिएक्टेंस कहा जाता है, अगर प्योर कैपेसिटिव सर्किट हो तो रुकावट को कैपेसिटिव रिएक्टेंस कहते हैं। लेकिन अगर कॉम्बिनेशन हो, क्या हो, कॉम्बिनेशन, मतलब एलसीआर सर्किट है ये, इंडक्टर भी है, कैपेसिटर भी है, रेजिस्टर भी है, तो जो रुकावट होगी करंट के रास्ते में उसको इंपीडेंस कहा जाए। क्या कहा जाएगा, इंपीडेंस। तो वही वही सारी चीजों को अभी हम समझने वाले हैं। देखिए जरा, तो मैं कहता हूं कि जो पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई करा गया है that is V is equal to V naught sine omega t, ठीक है। अब ये पोटेंशियल डिफरेंस को तीन एलिमेंट मिल रहे हैं, एक मिल रहा है रजिस्टर, एक मिल रहा है इंडक्टर और एक मिल रहा है कैपेसिटर। तो तीनों के अक्रॉस जो होगा ये पोटेंशियल चेंज होगा। तो रजिस्टर के अक्रॉस पोटेंशियल होगा I into are, ठीक है। कैपेसिटर के अक्रॉस पोटेंशियल होगा I into x L, क्योंकि कैपेसिटर की रुकावट होती है आर नहीं एक्स एल, ठीक है। इसके बाद पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस कैपेसिटर क्या होगा, एक्स सी, तो I into X C, current into रुकावट, करंट इंटू रुकावट, करंट इंटू रुकावट। क्लियर है, ठीक है। अभी आप यहां पर देखिए ये क्या है, ये रिजल्टेंट वोल्टेज है जिसको हमने नाम दिया V। ये V L minus V C और we are का ये क्या है, रिजल्टेंट वोल्टेज है। क्या है, रिजल्टेंट वोल्टेज। तो अगर मुझे इस रिजल्टेंट वोल्टेज की वैल्यू निकालनी है तो ये वैल्यू कैसे निकालूंगा, जरा ध्यान से देखना। ये वैल्यू कैसे निकालूंगा, देखो तो ये वैल्यू ऐसे निकालूंगा। तो देखो ये ये वैल्यू देखना ध्यान से, तो देखो ये वैल्यू सामने वाली भी क्या होगी, V L minus V C. ये नीचे वाली वैल्यू अगर we are है तो इसको भी we are लिखूंगा। तो अगर मैं देखूंगा ये नीचे वाली वैल्यू we are है ना, तो मैं देखूंगा कि ये क्या हो गया, ये हो गया मेरे पास परपेंडिकुलर, ये हो गया बेस, ठीक, और ये हो गया हाइपोटेन्यूज, ठीक है। ये रिजल्टेंट वोल्टेज ही मैं इसको लिखता हूं। तो आप जरा देखिए कि रिजल्टेंट वोल्टेज को मैं we are लिख सकता हूं या सिंपल, ठीक है, रिजल्टेंट वोल्टेज को मैं वी लिख देता हूं किसी पर्टिकुलर इंस्टेंट पे, ठीक है ना। तो रिजल्टेंट वोल्टेज की जब मैं बात कर रहा हूं तो देखिए क्या लिखा मैंने, V is equal to, ध्यान से देखना, ध्यान से देखना, रिजल्टेंट वोल्टेज जो मैं निकाल रहा हूं ये किसका स्क्वायर होगा, ये रिजल्टेंट वोल्टेज लेट से V हो गया, बात समझना, V हो गया। तो फॉर्मूला क्या होगा, ये हाइपोटेन्यूज दिख रही है, perpendicular square plus base square. तो बेस है मेरे पास we are, perpendicular है V L minus V C. तो आप ये देखिए यहीं पर क्या कर रहे हो, ये base square plus perpendicular square. अब क्योंकि हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर था, स्क्वायर आगे स्क्वायर रूट बन गया, होता है कि नहीं होता, हाइपोटेन्यूज का square is equal to PGT लगा दी, कहने का मतलब है, ठीक है। तो अभी आप ये यहाँ पे देखो, ध्यान से देखो, वी आर की जगह हमने I R put करा, वी एल की जगह X I X L, V C की जगह आई एक्स सी, और इसका होल स्क्वायर चल रहा है, ठीक है। अभी आप ध्यान से देखिए यहाँ पे ये मक्खी परेशान कर रही है, इससे पहले हम सेव कर लें, ये एग्जिट कर जाए इसको, ठीक है। अभी आप ध्यान से देखिए, ये आपको दिख रहा है ना, वी आर की जगह I R put कर दिया, उसका whole square, V L minus V C की जगह I X L minus I X C का होल स्क्वायर कर दिया। अब देखो यहां से आप आई स्क्वायर यहां बचेगा, आई स्क्वायर यहां से कॉमन निकलेगा, रूट के बाहर जाके क्या बचेगा, सिंपल आई।
यहां पे बचा आर स्क्वायर, यहां पे क्या बचा X L minus X C का होल स्क्वायर। क्लियर है? तो यहां से अगर आप इस आई को इसके अपॉन में फेंक दोगे तो V अपॉन आई आ गया। क्या आ गया? V upon I. V upon I क्या होता है? V upon I होती है रेजिस्टेंस, लेकिन ये ये कॉम्बिनेशन ऑफ एलसीआर सर्किट है, ठीक है। तो यहां पर आप रेजिस्टेंस नहीं बोलेंगे, आप इसको क्या बोलेंगे? इंपीडेंस। क्या बोलेंगे? इंपीडेंस। और इंपीडेंस के लिए हम अलग से एक टर्म बनाते हैं जिसको हम बोलते हैं Z। Z का मतलब क्या है? इंपीडेंस। Z का मतलब क्या है? इंपीडेंस। तो आप ये देखो, Z मतलब इंपीडेंस मतलब रुकावट। तो इंपीडेंस की का फॉर्मूला क्या बन गया? इंपीडेंस का फॉर्मूला बन गया under root R square plus X L minus X C का होल स्क्वायर। अगर आप ध्यान से देखना चाहें तो XL को हम ओमेगा एल लिख सकते हैं और XC को हम वन अपॉन ओमेगा सी लिख सकते हैं, ठीक है। तो एक बार फिर देखो, इंपीडेंस का फॉर्मूला क्या बना? एक्स इंपीडेंस का फॉर्मूला देखो जरा क्या बना, under root R square plus XL minus XC का होल स्क्वायर। अगर आप चाहते हो कि जो इंपीडेंस है, अगर आप चाहते हो कि ये जो इंपीडेंस है ये मिनिमम हो जाए, क्या हो जाए? ये इंपीडेंस मिनिमम हो जाए, ध्यान से देखना, for minimum impedance, minimum impedance, आप चाहते हो इंपीडेंस मतलब रुकावट जो है ये मिनिमम हो जाए, कम से कम हो जाए, सबसे कम, फॉर मिनिमम इंपीडेंस। तो ऐसे केस में आपको क्या करना पड़ेगा? ऐसे केस में XL और XC की वैल्यू को बराबर करना पड़ेगा। अगर अब जरा सोचो, अगर रुकावट मिनिमम कब हो सकती है? जब इस Z की वैल्यू मिनिमम हो जाए, ठीक है। तो R तो R तो कैंसिल नहीं हो सकता कैसे भी करके, लेकिन ये वाला टर्म जो है ये कैंसिल हो सकता है। कैसे? यदि XL minus XC, अगर XL और XC दोनों की वैल्यू बराबर हो जाए, मतलब कैपेसिटर के अंदर रुकावट और इंडक्टर के अंदर रुकावट, अगर ये दोनों वैल्यू बराबर हो गई तो ये पूरा ब्रैकेट जीरो हो जाएगा, और पूरा ब्रैकेट जीरो हो जाएगा तो सिर्फ बचेगा Z is equal to under root R square, और सिर्फ Z is equal to क्या बचेगा? R। क्लियर है? तो जब तो जब किसी सर्किट में, जब किसी LCR सर्किट में XL और XC की वैल्यू बराबर हो जाती है तो ऐसी कंडीशन में इंपीडेंस मिनिमम हो जाती है और करंट मैक्सिमम हो जाता है। ऐसी सिचुएशन को हम बोलते हैं रेजोनेंस। क्या बोलते हैं? रेजोनेंस। जैसे आप यहां पर देखेंगे, अगर स्लाइड लग जाए, क्योंकि आई पैनल सही से काम नहीं कर रहा है, बिल्कुल कर रहा है, ठीक है। <laughs> तो देखिए जरा, तो रेजोनेंस की कंडीशन क्या होती है? रेजोनेंस की कंडीशन का मतलब यह है, when current in LCR circuit will become maximum, जब एलसीआर सर्किट में करंट मैक्सिमम हो जाता है और और इंपीडेंस मिनिमम हो जाती है, तो ऐसे सिचुएशन को कहा जाता है कि LCR circuit is in resonance condition. तो रेजोनेंस कंडीशन में आप क्या देख सकते हैं कि भाई XL और XC बराबर हो जाते हैं। XL की वैल्यू ओमेगा L है और XC की वैल्यू वन अपॉन ओमेगा C है। तो आप यहां पर देखें कि L को नीचे भेज दिया तो ये बचा L C, omega square यहाँ पे हो रहा है, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया, ओमेगा यहाँ भेज दिया, एल यहाँ भेज दिया, तो omega square is equal to one upon L C, omega is equal to square हटा तो यहाँ पे स्क्वायर रूट लग गया, तो one upon root L C, one upon, अगर नीचे का दिखाई नहीं पड़ रहा है तो one upon root L C ये बन गया। ओमेगा की जगह पे हम लिख सकते हैं टू पाई न्यू। तो आप ये देखो एंगुलर फ्रीक्वेंसी क्या है, one upon root L C, और फ्रीक्वेंसी क्या हो जाएगी टू पाई न्यू और one upon L C, only frequency value बची one upon two pi under root L C. तो इसका मतलब यह है कि यदि इतनी फ्रीक्वेंसी अगर हमें दी गई, इतनी फ्रीक्वेंसी दी गई तो सर्किट में करंट की अगर इतनी फ्रीक्वेंसी हमें मिली तो सर्किट में आपको मैक्सिमम करंट मिलेगा, और जिस फ्रीक्वेंसी पे मैक्सिमम करंट मिलता है उस फ्रीक्वेंसी को कहा जाता है रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी या नेचुरल फ्रीक्वेंसी। क्या कहा जाता है? रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी या नेचुरल फ्रीक्वेंसी। एक बार फिर कहूंगा कि जब सर्किट में करंट हमें मैक्सिमम करना होता है एलसीआर सर्किट में, तो ऐसे केस में ये एक्सएल और ये जो एक्ससी वाला जो ब्रैकेट है उसको जीरो करना पड़ेगा, तभी रेजिस्टेंस किसके बराबर निकलेगी, आर के बराबर निकलेगी। बात समझिए। तो हमने इसको तभी बोलेंगे कि भाई ये रेजोनेंस वाली कंडीशन है, तो रेजोनेंस वाली कंडीशन में हमने एक्सएल और एक्ससी को बराबर रखा, तो ऐसे केस में जो फ्रीक्वेंसी की वैल्यू है वो आई one by two pi root L C. तो हमने कहा कि ये वही फ्रीक्वेंसी है जब करंट मैक्सिमम हो जाएगा और इंपीडेंस मिनिमम हो जाएगी। अच्छा जरा एक बात बताओ, जरा एक बात बताना मुझे कि अगर मैं आपसे ऐसा कहता हूं कि अगर मैंने z is equal to जो अंडर रूट आर स्क्वायर और ये XL minus XC का होल स्क्वायर चल रहा है, अगर मैंने XL और XC को बराबर रख दिया, ठीक है, इन रेजोनेंस, रेजोनेंस वाली कंडीशन में या मिनिमम जो है इंपीडेंस वाली कंडीशन में, तो यहां पर क्या बचेगा, सिर्फ under root R square, Z is equal to क्या बचेगा, सिर्फ आर। तो आप हमेशा याद रखेंगे कि रेजोनेंस की सिचुएशन में भले ही सर्किट में इंपीडेंस हम निकाल रहे हो, या ऐसा मैं कहूं रेजोनेंस की कंडीशन में भले ही सर्किट में कैपेसिटर, इंडक्टर और रेजिस्टर लगे हैं, लेकिन जो रुकावट हमें मिल रही है ये रुकावट सिर्फ और सिर्फ हमें मिल रही है, सिर्फ और सिर्फ हमें मिल रही है रेजिस्टेंस के द्वारा। तो याद रखिए कि in in under resonance condition only resistor will produce obstruction, only resistor will produce impedance. Clear है ये बात आपको समझ में आई? तो रेजोनेंस की कंडीशन किसे बोलते हो? रेजोनेंस हम उस सिचुएशन को बोलते हैं जब करंट हमारा मैक्सिमम हो जाए और आ, जो इंपीडेंस है वो मिनिमम हो जाए। रेजोनेंस की कंडीशन में जो एलसीआर सर्किट होती है ये बिहेव करती है लाइक प्योर रेजिस्टिव सर्किट, ठीक है। और इसमें, इस केस में जो पावर डिसिपेशन होता है, पावर का जो लॉस होता है ये मैक्सिमम होता है, क्योंकि इस केस में जो पावर का लॉस होता है ये कैसा होता है, maximum. Power loss, power loss होता है रेजिस्टर के कारण, रेजिस्टेंस के कारण, ठीक है। तो पावर लॉस होता है मैक्सिमम, क्योंकि पावर का फॉर्मूला क्या होता है, आई स्क्वायर आर।
तो ओनली रेजिस्टेंस है ना, तो आप यहां पर देखिए कि रेजोनेंस वाले केस में जो पावर लॉस है ये मैक्सिमम है। इसका एक और कारण है कि रेजोनेंस, आप मैं इसको ऐसे भी ऐसे बताता हूं वो ज्यादा ठीक रहेगा मेरे हिसाब से, कि पावर का फॉर्मूला होता है आई स्क्वायर आर। तो रेजोनेंस वाले केस में करंट की वैल्यू मैक्सिमम है, अब आई स्क्वायर मैक्सिमम का भी स्क्वायर, तो भाई पावर डिसिपेशन ज्यादा होगा, ठीक है। The LCR circuit is called acceptor circuit. LCR circuit को हम एक्सेप्टर सर्किट भी कहते हैं। इसको मैं आपको समझाऊंगा रेडियो ट्यूनिंग से। किससे समझाऊंगा? रेडियो ट्यूनिंग से। लेकिन इसके पहले हमें थोड़ी सी एक जरूरी चीज देखनी है जो कि है डायरेक्शन ऑफ रिजल्टेंट, क्योंकि जस्ट अभी हमने ये देखा था कि हमने इसका फेजर डायग्राम बनाया तो कुछ इस तरीके से बनाया था। ये हो गया था हमारे पास वी आर, ठीक है, यहां पर हमने करंट दिखाया, ठीक है, वी आर वेक्टर है, और यहां पर हमने दिखाया कि ये वी एल है, वी एल वेक्टर, ये थोड़ा सा ये वी सी वेक्टर दिखाया, तो रिजल्टेंट के तौर पे यहाँ पे V L vector minus V C vector बचा, ठीक है। यहां पर ये बन गया हमारे पास मेन रिजल्टेंट, ठीक है। फिर हमने बताया कि रिजल्टेंट जो है लेट से ये फाई एंगल पे है, तो रिजल्टेंट की जो डायरेक्शन होगी उस हिसाब से हम ये देखें तो डायरेक्शन हमेशा किससे निकाली जाती है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, मतलब टेन थीटा से। तो अगर आप इस डायग्राम में देखें टेन फाई, देखें डायरेक्शन ऑफ रिजल्टेंट, मतलब रिजल्टेंट की डायरेक्शन क्या होगी, तो आप किससे निकालेंगे, आप इससे निकालोगे वी एल माइनस, देखो परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो परपेंडिकुलर क्या है, ये वाली साइड, तो V L minus V C upon base क्या है, वी आर. क्लियर है? तो ये हो गया V R minus V L minus V C, और ये I X L minus X C upon में क्या है, ये क्या है, वी एल को हम क्या लिख सकते हैं, I X L minus I X C, ठीक है। और यहां से अगर हम इस आई को हमने कॉमन निकाल ही लिया है तो इस आई से ये आई कट जाएगा, तो X L minus X C upon R ये बन गया, ठीक है। अच्छा, हमें इंपीडेंस, एक एक और ट्रायंगल होता है जिसको हम बोलते हैं इंपीडेंस ट्रायंगल। क्या बोलते हैं, इंपीडेंस ट्रायंगल। तो आप यहां पर देखो इंपीडेंस ट्रायंगल की अगर हम बात करते हैं तो ऊपर क्या है, ऊपर क्या है, X L minus X C, X L minus X C, ठीक है। ऐसे देख लो, ये इस डायरेक्शन में वी आर, तो इस डायरेक्शन में हम आर को शो कर सकते हैं, और इस डायरेक्शन में X L minus X C, तो हम इसको यहाँ पे ऐसे शो कर सकते हैं। देखो ये वी आर है तो इसकी रेजिस्टेंस को हमने आर लिखा, ये यहाँ पे क्या है वी एल माइनस वी सी, तो हमने इसकी रेजिस्टेंस को हमने एक्स एल माइनस एक्स सी लिखा। तो यहाँ पर जो ये दिखाएगा आपको ये वाला एरो, इसको हम बोलेंगे जेड, जेड मतलब इंपीडेंस। तो यहाँ पर इंपीडेंस ट्रायंगल भी हम इस तरीके से शो करेंगे, तो z is equal to आपका X L minus X C upon R आ जाता है। क्लियर है, इतनी बात समझ में आ गई आपको, ठीक है। उम्मीद करता हूं ये आपको इंपीडेंस ट्रायंगल भी यहाँ पर समझ में आया होगा, इंपीडेंस ट्रायंगल है ये। क्लियर है, आगे बढ़ जाते हैं।
ठीक है, अभी देखो जरा यहाँ पर रेडियो ट्यूनिंग से जुड़ा हुआ एक क्वेश्चन हमें आता है, लेकिन पहले मैं आपको रेडियो ट्यूनिंग का कॉन्सेप्ट समझाता हूं कि रेडियो ट्यूनिंग का कॉन्सेप्ट क्या होता है। क्लियर है? चलो तो देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, रेडियो ट्यूनिंग, ध्यान से देखो, देखो रेडियो ट्यूनिंग क्या होता है एक बार इसको अच्छे से समझेंगे। रेडियो ट्यूनिंग में जो हमने एलसीआर सर्किट अभी पढ़ी है उसका यूज होता है, और एलसीआर सर्किट यहाँ पर एक्सेप्टर सर्किट की तरह यूज करती है। देखो मैं आपसे कहता हूं कि जो भी हम जैसे मान के चलो हमारा रेडियो है, ठीक है, या फिर हमारी टीवी है, क्लियर। अब इनमें क्या होता है, एलसीआर सर्किट का यूज होता है। ये इंडक्टेंस है, ये कैपेसिटर और ये रेजिस्टर है, ठीक। एलसीआर सर्किट मैंने कहा एक्सेप्टर सर्किट की तरह भी यूज हम इसको करते हैं, मतलब ये फ्रीक्वेंसी को या सिग्नल्स को एक्सेप्ट करने के काम आती है। तो देखो मान के चलते हैं कि हमारे पास ये जैसे कि ये एक एलसीआर सर्किट है, ठीक है, ये सभी एफएम रेडियोज में, मोबाइल्स में और टीवी में होती है, ठीक है। अब मान के चलो कि हम एक सिंपल एफएम की बात कर रहे हैं तो उसमें एक एंटीना भी लगा होगा, टीवी में भी रिसीवर्स होते हैं, है ना। तो आप यहाँ पर ये देखिए कि यहाँ पर क्या हो रहा है ना कि ये जो एंटीना है हमारे आसमान में फैली हुई सभी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स आकर के इससे टकराती हैं, और आप ये देखते हैं कि ये जो एलसीआर सर्किट को ये एंटीना सभी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की फ्रीक्वेंसी ऑफर करता है कि भाई जैसे मान के चलो कि एंटीना 92.7 या जो जो एफएम जो है हमारा लेट से 91.9 एफएम जो है, 92.7 एफएम है, 94.3 एफएम है, 95.0 एफएम आता है, 98.3 एफएम आता है, 98.3 एफएम आता है। तो देखो इतने सारे एफएम, इनकी फ्रीक्वेंसी लेट से मेगा हर्ट्ज या हर्ट्ज में हम मान लेते हैं। तो हमने कहा ये अलग अलग एफएम की फ्रीक्वेंसीज हैं, ठीक है। अभी क्या होता है कि ये एक्सेप्टर सर्किट है, हमारी टीवी के अंदर भी लगी है और हमारी एफएम के अंदर भी लगी है। अब जैसे मान के चलिए कि सिंपल मैं एफएम की बात कर लेता हूं अभी, तो अभी क्या होता है कि जैसे हम समझते हैं कि फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला है वन अपॉन टू पाई, ये रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला है, two pi root L C. Resonance frequency मतलब इस फ्रीक्वेंसी पर जो भी हमें करंट होगा वो मैक्सिमम होगा, क्लियर है। तो हम क्या करते हैं कि हर एलसीआर सर्किट में आप नॉब को घुमा के या टीवी से आ, के रिमोट से आप इस L या C की वैल्यू को चेंज कर सकते हैं, जिससे हमारी सर्किट की जो फ्रीक्वेंसी है, रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी है, वो चेंज हो जाती है। तो मान के चलो कि हमने नॉब को घुमा के या कैपेसिटेंस को घुमा के हमने क्या करा, जब हम नॉब को घुमाते हैं तो इस एलसीआर सर्किट में कैपेसिटेंस घूम जाती है, मतलब बदल जाती है वैल्यू। तो मान के चलो कि हमने अपने रिमोट से या नॉब से मैनुअली इसको जो है घुमा के इसकी फ्रीक्वेंसी को भी 92.7 मेगाहर्ट्ज कर दिया, ठीक है। तो अभी क्या हो रहा है कि इस सर्किट को तो बहुत सारी फ्रीक्वेंसी जो है मिल रही है, लेकिन ये ट्यूनिंग किसके साथ बिठाएगा, जिसकी फ्रीक्वेंसी इसकी रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी से मैच कर जाएगी। तो हम क्या देखते हैं कि हमें 92.7 मेगाहर्ट्ज का जो साउंड होगा ये बढ़िया सुनाई देगा और हम कहेंगे रेडियो हमारा ट्यून कर गया। अगर मान के चलो हमें चैनल बदलना होता है तो हम फिर से नॉब से या रिमोट से इसकी कैपेसिटेंस को चेंज करते हैं, जिससे हमारे इस सर्किट की जो नेचुरल फ्रीक्वेंसी की वैल्यू है, रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी की वैल्यू है, ये चेंज हो जाती है। ऐसा करने से लेट से हमारी जो फ्रीक्वेंसी हो गई, लेट से वो 91.9 मेगाहर्ट्ज हो गई, तो होगा क्या कि भाई ये इसको, इस सर्किट को तो बहुत सारी सर्किट, बहुत सारी फ्रीक्वेंसीज वाली वेव मिल रही है, लेकिन ये एक्सेप्ट किसको करेगा, इसको, और इसके करस्पॉन्डिंग जो करंट या जो साउंड होगा उसको मैक्सिमम रखेगा, तो हमें इसका साउंड सुनाई देगा, बाकी सबका साउंड नहीं देगा। इसी तरीके से आप इसको टीवी के केस में भी मान सकते हैं कि भाई मान के चलो कि स्टार प्लस हो गया या जी टीवी हो गई, उसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो हमें यहाँ पे मिल रही है, उसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो मान के चलो वो हमें यहाँ पे मिल रही है, समझना ध्यान से, ठीक है। तो मान के चलो कि अगर हमारी फ्रीक्वेंसी भी स्टार प्लस की फ्रीक्वेंसी के बराबर हो गई तो हमें स्टार प्लस का जो है पिक्चर सुनाई देगी, दिखाई देगी, ठीक है। अगर जी टीवी के फ्री हमने घुमा के टीवी के रिमोट से इसकी अपनी सर्किट की फ्रीक्वेंसी जी टीवी की फ्रीक्वेंसी के हिसाब से अगर सेट कर दी है तो फिर वो जी टीवी के साथ ट्यून करेगा। सर इन, इन फ्रीक्वेंसी को भेजता कौन है, तो जी टीवी का जो पावर स्टेशन जो कंपनी है वो अपने अपने चैनल के लिए फ्रीक्वेंसी जो है पूरे आसमान में भेज रही है, कैच कर लेंगे तो आ जाएगा। बात समझ में आ रही है, ठीक है, ये बात क्लियर हुई। तो अच्छा, यहां पर ना एक चीज होती है, आपने शायद नोटिस करा होगा, मैंने अभी आपको बताया, आपने नोटिस करा होगा कि यहां पर जो एफएम, एफएम के सिग्नल्स हो गए, एफएम की फ्रीक्वेंसी हो गई, या Star Plus, Zee TV, Sony TV, सब टीवी, इनकी फ्रीक्वेंसी हो गई, तो आप ये देखें कि अलग-अलग चैनल की जो फ्रीक्वेंसी है ना, इनके बीच में गैप है। 91.9 के बाद सीधा 92 नहीं है, 92.7 है। 92.7 के बाद अगला चैनल 92.8 नहीं होता, 94.3 होता है। इसका रीजन क्या है? इसका रीजन यह है कि मान के चलो कि आपने 92.7 से तो इसकी फ्रीक्वेंसी मैच करा ली, तो 92.7 के करस्पॉन्डिंग तो मैक्सिमम करंट फ्लो होगा, तो 92.7 का साउंड तो हमें सुनाई देगा। लेकिन मान के चलिए कि अगर 92.8 भी कुछ एफएम होता तो भले ही आपने 92.7 के साथ ट्यूनिंग करी है, लेकिन 92.8 फ्रीक्वेंसी का भी हमें कुछ साउंड सुनाई देता। क्यों? क्योंकि मान के चलो अगर हमने कहा कि, अगर हमने ऐसा कहा कि 92.7 पे आपको मैक्सिमम करंट मिल रहा है, मतलब ये जो फ्रीक्वेंसी है ये आपकी, ये आपकी कैसी फ्रीक्वेंसी है, ये फ्रीक्वेंसी आपकी रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी कैसी है? ये फ्रीक्वेंसी आपकी रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी है, मतलब ओमेगा नॉट हमने इसको नाम दिया। लेकिन आप समझते हैं सिर्फ ओमेगा नॉट ही नहीं, हमें कुछ और फ्रीक्वेंसीज भी सुनाई देंगी। जैसे कि मैं ये कह सकता हूं कि इसके आसपास की कुछ फ्रीक्वेंसी भी हमें सुनाई देंगी। इसको हमने बोला डेल डब्ल्यू, क्या बोला, सॉरी डेल ओमेगा, मतलब इसके आसपास की फ्रीक्वेंसीज भी हमें सुनाई देंगी। तो हमने कहा कि ओमेगा नॉट पे तो आपको मिलेगा मैक्सिमम करंट आई नॉट, ठीक है, तो ये तो आपको सुनाई देगा, बढ़िया से दिखाई देगा। लेकिन इसके आसपास की जो फ्रीक्वेंसी होंगी जो कि आई नॉट और I naught by root two की रेंज में लाई कर रही होंगी, इसके इसके आसपास वाली फ्रीक्वेंसी, उन फ्रीक्वेंसी भी की आपकी जो डिस्टरबेंस है मतलब वो भी आपको थोड़ी थोड़ी सुनाई देंगी। तो ऐसा भी हो सकता है कि 92.7 का सॉन्ग तो हमें बढ़िया सुनाई दे रहा है, लेकिन 92.8 का भी हमारे कानों में आ रहा है हल्का हल्का सा। क्यों? क्योंकि ओमेगा नॉट के आसपास की भी हमें कुछ सुनाई देगी, उसको हम नॉइज बोलते हैं। तो हम चाहते हैं कि हमें जो है, हमें सिर्फ एक ही फ्रीक्वेंसी सुनाई दे और इस रेंज में, और इस रेंज में, इस रेंज में, ये वाली रेंज में, ये वाली रेंज में ना कम से कम फ्रीक्वेंसीज आए, कम से कम फ्रीक्वेंसी आए। तो हम क्या करते हैं, इस कर्व को शार्प बनाते हैं। कैसा बनाते हैं? शार्प। शार्प बनाने का मतलब है ये कर्व कुछ ऐसा बनाते हैं, ऐसा कर्व। ऐसा क्यों बनाते हैं? ऐसा इसलिए बनाते हैं, ऐसा हम इसलिए करते हैं, ऐसा हम इसलिए करते हैं ताकि अगर यहां पर आई नॉट आया, क्या आया? अगर यहां पर आई नॉट आया, अगर यहां पे आई नॉट आया, ये आई नॉट, तो I naught by root two कहीं यहां पे आ जाएगा, I naught by root two कहां आ जाएगा? कहीं यहां पे आ जाएगा। I naught by root two का मतलब पॉइंट सेवन आई नॉट, ठीक है। तो आप ये देखेंगे I naught by root two करीब यहां पे आ गया, तो ऐसे केस में क्या होगा, ऐसे केस में ये होगा कि भाई इस वाले रीजन में, इस वाले रीजन में हम ये देखेंगे कि अब एक मिनट, चलो ठीक है, देखो तो हम क्या देखेंगे, तो हम ये देखेंगे आई नॉट, आई मतलब यहां पर इस जगह पे क्या है, ओमेगा नॉट, ठीक है। अब I naught by root two यहां आ रहा है, तो उसका मतलब है कि ये जो नॉइज जो होगा ना, मतलब आपको कम से कम आसपास की जो साउंड अब सुनाई देगी, ठीक है, आपको कम से कम, मतलब सिर्फ आपको इतनी साउंड सुनाई दे सकती है ना, इतनी साउंड आपको सुनाई दे सकती है ना। तो हम क्या चाहते हैं, कर्व हमारा कैसा बने, कर्व हमारा शार्प बने, कैसा बने, शार्प, ताकि जो नॉइज वाला रीजन है वो कैसा हो जाए, कम हो जाए, क्योंकि हमें, हमें आई नॉट मतलब मैक्सिमम करंट और मैक्सिमम करंट के रूट टू टाइम्स कम तक हमें ये सारे साउंड सुनाई देते हैं। तो हम चाहते हैं कि इस रीजन के अंदर कम से कम साउंड रखे जाएं, कम से कम साउंड रखे जाएं, ठीक है। तो हम इसको क्या बोलते हैं, हम इसको बोलते हैं क्वालिटी फैक्टर। तो क्वालिटी फैक्टर क्या होता है, क्वालिटी फैक्टर का फॉर्मूला होता है omega naught upon bandwidth. Bandwidth क्या होता है, बैंडविड्थ का मतलब है ये जो आसपास की फ्रीक्वेंसी देख रहे हो, ये हम इसको बोलते हैं ओमेगा नॉट। तो ये जो फ्रीक्वेंसी है, ये बैंडविड्थ जितनी छोटी हो जाएगी उतनी क्वालिटी जो है साउंड की बढ़ जाएगी। तो ओमेगा नॉट अपॉन, इसको हमने क्या बोला, del omega plus del omega, तो ये बन गया टू डेल ओमेगा। क्लियर है? चलिए, ये क्या है, मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी या कहें रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी। क्लियर है, बात समझ में आई? तो इसको हम बोलते हैं इसको हम बोलते हैं शार्पनेस ऑफ कर्व। तो शार्पनेस ऑफ कर्व, कर्व का कॉन्सेप्ट ये कहता है कि कर्व को इतना शार्प करो, इतना पतला करो। अब मान के चलो कर्व अगर शार्प ना होते हुए ऐसा चौड़ा हो जाए, ऐसा चौड़ा हो जाए, ठीक है, तो ये हो गया आपकी ओमेगा नॉट। तो भाई इस रीजन में, इस रीजन में क्या होगा, ये आई नॉट यहाँ पे है, I naught by root two यहाँ पे होगा करीब यहाँ पे, तो इस रीजन में तो बहुत सारी फ्रीक्वेंसीज आपको डिस्टर्ब करेंगी ना, तो हम चाहते हैं कि इस रीजन को कम से कम पतले से पतला रखा जाए, ठीक है। इसलिए हमने इसको क्या बोला कि हमने कर्व को कैसा बना दिया, शार्प बना दिया। कैसा बना दिया, शार्प। मुझे उम्मीद है कि मेरी बात आपको समझ में आई होगी। क्लियर है? ठीक है, चलो थोड़ा सा आगे बढ़, तो ये शार्पनेस ऑफ कर्व का कॉन्सेप्ट हो गया। क्लियर ना? अभी यहां पर आपको एक क्वेश्चन मिल जाता है, इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन आपको देना है, आ, मतलब आंसर आपको बताना है, बाकी जो छोटी मोटी चीजें हैं वो मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ, ठीक है, बात समझ रहा हूँ। मुझे उम्मीद है आपको रेडियो ट्यूनिंग और शार्पनेस ऑफ कर्व समझ में आया होगा। कर्व को शार्प क्यों रखा जाता है, कर्व को शार्प इसलिए रखा जाता है ताकि जो क्वालिटी है साउंड की या पिक्चर की वो बढ़े, हमें बाकी के आसपास के साउंड सुनाई ना दे। रेडियो सिग्नल को दूर दूर इसीलिए रखा जाता है ताकि आसपास के साउंड कभी डिस्टर्ब ना करें, ठीक है। नाउ देखिए जरा, ट्रांसमीटर है, ट्रांसमिट करता है वेवलेंथ कितनी फ्रीक्वेंसी, कितनी जो लेंथ वाली, 300 मीटर वाली, ठीक है। एक कंडेंसर मतलब एक कैपेसिटर है जिसकी कैपेसिटेंस कितनी है, 2.4 माइक्रोफैराड, ठीक, मतलब 2.4 ten to power minus six farad is being used. इसको हम यूज कर रहे हैं वेव्स को ट्रांसमिट कराने के लिए। The value of inductance of resonant circuit is approximately, हमें इंडक्टेंस की वैल्यू निकालनी है। सिंपल सी बात है, देखो यहां पर लैम्डा दिया है तो न्यू इज इक्वल टू होता है सी बाय लैम्डा, ठीक है। न्यू इज इक्वल टू क्या होता है, सी बाय लैम्डा। सी की वैल्यू कितनी है, सी मतलब speed of light, and three hundred power eight metre per second, three hundred power eight metre per second, ठीक है, और ये थ्री हंड्रेड है। तो अगर मैं इसको सॉल्व करता हूँ, थ्री थ्री कट गया, दो जीरो दो जीरो, तो टेन टू पावर सिक्स हर्ट्ज। ये फ्रीक्वेंसी आ गई, ये आपके पास क्या आ गई, ये फ्रीक्वेंसी आ गई, समझना अभी, ठीक है, फ्रीक्वेंसी और wave. Now value of inductance for resonant circuit, resonant circuit के लिए इंडक्टेंस की वैल्यू क्या होगी, तो देखो nu is equal to one upon two pi root L C होता है, two pi root L C होता है, ठीक है। सिंपल सा काम आप एक कर सकते हैं कि न्यू की वैल्यू हमारे पास टेन टू पावर सिक्स है, is equal to one upon two pi और ये रूट एल सी, ठीक है। हम एक काम करें, यहाँ पर ना, यहाँ पर दोनों साइड स्क्वायरिंग कर दें, दोनों साइड स्क्वायरिंग कर दें, तो one upon four pi square और ये एल सी बचेगा। यहाँ पे किसकी वैल्यू चाहिए आपको, यहाँ पर आपको वैल्यू चाहिए एल की, तो एल की वैल्यू क्या हो जाएगी, one upon four pi square, L की वैल्यू हमें चाहिए, न्यू स्क्वायर को इस साइड खिसका दिया और ये सी लिखा है। अब ये वैल्यू निकाल के आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बतानी है कि इनमें से आंसर क्या होने वाला है। L is equal to one upon four pi square की वैल्यू को आप टेन मान के चल सकते हैं, न्यू की वैल्यू को आप टेन टू पावर सिक्स या टेन टू पावर ट्वेल्व मान सकते हैं, सी की वैल्यू कितनी है, सी की value two point four ten to power minus six, तो यहां से एल इज इक्वल टू कितना हो जाएगा ये आपको मुझे बताना है। तो ये अपन कैंसिल करेंगे इसको, वन अपॉन ये फोर्टी हो जाएगा इंटू टू पॉइंट फोर लिखा है into ten to power six आ गया, ठीक है। ये एल इज इक्वल टू यहाँ पर ऊपर जाएगा सिक्स टेन सेवन हो गया, तो one upon nine point six, चौबीस चौको छियानवे, नाइन पॉइंट सिक्स और ऊपर जाके टेन टू the power ये माइनस का सेवन हो जाएगा, ये चालीस है, ये देखो ये ten to power six, ten to power seven, ten to minus seven, तो एल इज इक्वल टू कितना होगा, ये ऊपर नाइन पॉइंट सिक्स है तो अप्रॉक्स ये वैल्यू किस में आ जाएगी, ये ten to power minus eight the value of inductance, यहां पर ये value the value of inductance, value of inductance पूछ रहा है ना, तो ये वैल्यू किस में आनी चाहिए, ये वैल्यू हेनरी में आनी चाहिए, किस में आनी चाहिए, हेनरी में, तो ये वैल्यू हेनरी में आएगी, तो हर्ट्ज में तो नहीं आएगी, ये वैल्यू हेनरी में आएगी, ठीक है। तो ये वैल्यू कितनी हो सकती है, तो ये वैल्यू अगर हम इसको सॉल्व करेंगे वन अपॉन नाइन पॉइंट सिक्स से, तो ये अप्रॉक्स आपकी ten point ten to power minus eight hertz approx ये वैल्यू आ जानी चाहिए, ठीक है। मैं उम्मीद कर रहा हूं कि ये वैल्यू आएगी, ठीक। तो ये आपका हो गया, हम आगे बढ़ जाते हैं, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। नेक्स्ट टॉपिक जो हमें पढ़ना है that is average power consumed in AC circuit. देखो क्या होता है कि जैसे हमारे पास ये एक सर्किट है, ठीक है, ये मेरे पास एक एसी सर्किट है, ठीक। अब इसमें मान के चलो रजिस्टर वगैरह लगे हुए हैं, कुछ और भी एलिमेंट लगे होंगे, तो आप भी समझे कि जैसे अगर अकेली रेजिस्टेंस लगी है ना और ये एसी सर्किट है, तो ऐसे केस में क्या होता है ना, ऐसे केस में जो वोल्टेज और करंट है ये सेम फेज में होते हैं। लेकिन आप जानते हैं अभी तक कि अगर एक से ज्यादा एलिमेंट लगे हैं तो हो सकता है कि वोल्टेज और करंट सेम फेज में ना हो, क्लियर है। तो पावर का फॉर्मूला होता है वोल्टेज इनटू करंट। क्या होता है? वोल्टेज इनटू करंट, ठीक है। चलो अभी हम यहां से सेम कॉन्सेप्ट को ध्यान में रखते हुए एवरेज पावर हम निकालना चाहते हैं, ठीक है। तो देखो किसी भी सर्किट में जो इंस्टेंटेनियस वोल्टेज होगा वो क्या होगा, V naught sine omega t, और इंस्टेंटेनियस करंट होगा I is equal to I naught sine omega t. अब अगर कुछ फेज डिफरेंस है तो वो ओमेगा टी में कुछ प्लस या कुछ माइनस हो सकता है, हमें नहीं पता, जरूर थोड़ी ना कि हर बार 90 डिग्री हो, ठीक है। तो कुछ प्लस या कुछ माइनस हो सकता है। तो हमने कहा कि लेट से जो करंट है वो लैग कर रहा है, और कितना लैग कर रहा है, हमने कहा फाइव फेज डिफरेंस है दोनों के बीच में, ठीक है। माइनस फाइव क्यों ले लिया, क्योंकि फॉर्मूले वगैरह हमारे सही से काम कर जाए इसलिए, ठीक। तो देखो ये इंस्टेंटेनियस वोल्टेज और ये इंस्टेंटेनियस करंट, करंट यहाँ पर कुछ लैग कर रहा है बाय फाइव फेज, ठीक है। तो इंस्टेंटेनियस पावर अगर हम निकालेंगे, देखो क्या लिखा है, इंस्टेंटेनियस पावर यदि हम निकालते हैं तो फॉर्मूला क्या बनेगा, power is equal to voltage into current. ये इंस्टेंटेनियस वोल्टेज है, ये इंस्टेंटेनियस करंट है। तो यहां पर ये क्या हो गया, V naught sine omega t into I naught sine omega t minus phi, ठीक। अगर मैं यहाँ पर टू का इंटू टू का डिवाइड कर दूं तो आप क्या देखते हैं कि टू का डिवाइड, देखो V naught into I naught को एक साथ लिख दिया, टू का डिवाइड किया और टू का इंटू कर दिया, तो टू का इंटू करने के बाद ये क्या बन गया, two sine A, two sine A into into sine B, two sine A into sine B. तो two sine A into sine B का फॉर्मूला होता है cos A minus B minus cos A plus B. ये फॉर्मूला मैंने लिख रखा है यहाँ पे। ये ए की वैल्यू क्या है, ओमेगा टी, और बी की वैल्यू क्या है, omega t minus phi, omega t minus phi, साफ साफ दिखाई पड़ रहा है। ये क्या है, ये ए है, ये क्या है, ये बी है, क्लियर है। तो देखो यहां पर क्या बनेगा, अगला स्टेप, अगला स्टेप यहां बनेगा half V naught into I naught cos A minus B, तो A minus B, omega t minus phi था ना, तो ओमेगा टी माइनस फाइव था, ठीक है। तो माइनस साइन जो बाहर लगा है उसके कारण से अंदर के साइन पलट गए, तो क्या बना, minus omega t plus phi, ठीक है, माइनस ए प्लस बी, तो ए प्लस बी, बी की वैल्यू को ऐड कर दिया। तो यहां से हम ये देखा कि ओमेगा टी से तो ओमेगा टी कैंसिल हो गया, तो अंदर क्या बचा, सिर्फ ये कॉस फाई, और यहां क्या बचा, cos two omega t minus phi. तो अभी आप ये देखिए कि हमने पढ़ा था, हमने पढ़ा था कि भाई एवरेज वैल्यू कुछ चीज़ों की, कुछ टर्म्स की जो है जीरो होती है। जैसे कि हमने पढ़ा था cos two omega t, sine two omega t, sine omega t, cos omega t, ये पढ़ा था। इसी प्रकार से हम यहाँ पर बताते हैं कि cos टू, जब अभी तक ये चल रही है इंस्टेंटेनियस पावर, कैसी पावर, इंस्टेंटेनियस पावर। उसके बाद आप ये देखिए कि अब हमने क्या कहा कि cos टू ओमेगा टी की value cos two omega t minus phi की वैल्यू कंप्लीट साइकिल के लिए जो होती है वो जीरो होती है। तो हमने कहा average value of cos two omega t minus phi for complete cycle is zero, मतलब इसका अगर हम इंटीग्रेशन करेंगे जीरो से लेकर टी तक लिमिट पुट करके तो ये जीरो आएगा। तो यहां से अगले ही टर्न पे अगले ही स्टेप में ये इंस्टेंटेनियस पावर से बन गया एवरेज पावर, क्योंकि हमने एवरेज वैल्यू इसकी निकाली तो वो जीरो आई और इसको हमने एज इट इज पुट कर दिया। तो average power is equal to one by two V naught I naught cos phi, V naught I naught cos phi. अब हम देखो ये जो टू है दोनों के नीचे है ना, तो हमने टू को क्या लिख लिया, root two into root two, वापस से टू हो जाएगा तो V naught by root two I naught by root two, cos phi की जगह कॉस फाई। तो अब देखो जरा V naught by root two को हम क्या लिखते हैं भाई, पीक वैल्यू में रूट टू का डिवाइड कर दो तो आरएमएस वैल्यू बन गई, पीक वैल्यू में रूट टू का डिवाइड कर दो आरएमएस वैल्यू बन गई, कॉस फाई की जगह कॉस फाई रखा। तो आप यहां पर देखिए, आप यहां पर देखिए कि एवरेज पावर क्या निकल के आ गई, V R M S into I R M S into cos phi. Clear है, V R M S into I R M S into cos phi, ठीक। और ये जो कॉस फाई है ये क्या है, ये पावर फैक्टर है, ये डिसाइड करता है कि पावर कितनी मिलने वाली है, मिलेगी भी कि नहीं मिलेगी। जरूरी बात, बहुत जरूरी बात, देखो यहां पर समझिए कि अगर हमारे पास सिर्फ डायरेक्ट वोल्टेज होता तो डीसी सर्किट में क्या होता है, वोल्टेज इनटू करंट, वोल्टेज का करंट से इनटू कर दो, बस खेला खत्म, हमें पता पड़ जाता है कितनी पावर कंज्यूम होगी। लेकिन यहां पर क्या हो रहा है, यहां पर आप ये देखिए कि जब हम वोल्टेज का, जैसे मान के चलो आपको वोल्टेज की वैल्यू मिल गई, करंट की वैल्यू मिल गई, तो आप डायरेक्ट नहीं बता सकते कि पावर कंज्यूम होगी कि नहीं होगी, क्यों या कितनी होगी, क्योंकि इसको हम और क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं V R M S into I R M S क्या है, एपेरेंट पावर। एपेरेंट का मतलब है कि जैसी दिख रही हो लेकिन वैसी हो ना। जैसे कई बार क्या होगा, जैसे आप अगले ही अगले ही स्लाइड में पढ़ने वाले हो Choke Coil, तो आप क्या देखेंगे, Choke Coil क्या होती है, सिंपल एक इंडक्टर होता है। क्या होता है, इंडक्टर। तो इंडक्टर वाले केस में आ, आप वैल्यू देखेंगे फाई की, फेज डिफरेंस कितना होता है 90 डिग्री वोल्टेज और करंट के बीच में। 90 डिग्री पुट करने पे कॉस फाई की वैल्यू क्या हो जाएगी, कॉस 90 मतलब जीरो। तो एवरेज पावर, चाहे वोल्टेज कितना भी हो करंट कितना भी हो, एवरेज पावर क्या आने वाली है, जीरो। इसका मतलब ये हुआ कि सिर्फ वीआरएमएस मतलब वोल्टेज और करंट की वैल्यू डिसाइड नहीं कर रही कि पावर कितनी कंज्यूम होगी, यहां पर डिसीजन कौन ले रहा है, ये कॉस फाई। तो कॉस फाई कहलाता है पावर फैक्टर। क्या कहलाता है, पावर फैक्टर। तो एवरेज पावर का फॉर्मूला याद रखेंगे VRMS into IRMS into cos phi, ठीक है। चलिए जरा अभी देखो यहां पर मैं लिख रखा है कि cos phi is called power factor. अगर प्योर रेजिस्टिव सर्किट की बात करें तो यहां पर देखो कॉस फाई की वैल्यू क्या, कॉस फाई की वैल्यू क्या होगी, जीरो। प्योर रेजिस्टिव सर्किट में वोल्टेज और करंट सेम फेज में रहते हैं ना, तो फाई क्या होता है, जीरो। ठीक, ध्यान दो जरा। अगर हम बात करें रेजोनेंस सर्किट की, तो रेजोनेंस सर्किट में जो सर्किट है रेजोनेंस वाले केस में ये कैसे एक्ट करती है, प्योर रेजिस्टिव वाले केस में। तो हमने आपको बताया था कि प्योर रेजिस्टेंस में जो आ, पावर होगी वो मैक्सिमम कंज्यूम होगी, ठीक है। ये भी आपको एक रीजन मिल गया। अगर कैपेसिटिव सर्किट है, प्योर इंडक्टिव सर्किट है, तो ऐसे केस में फाई की वैल्यू 90 होने वाली है, तो एवरेज पावर कंजम्पशन कितना होने वाला है, जीरो होने वाला है। क्लियर है? मुझे उम्मीद है आपको ये पावर फैक्टर का जो सारा खेल आपको समझ में आया होगा। तो मान के चलिए अगर हमारे पास एक सर्किट है जिसमें जो इंडक्टर भी लगा है, कैपेसिटर भी लगा है और आ, क्या बचा हुआ है, रेजिस्टेंस भी लगी हुई है, और उनके बीच में फाई की वैल्यू जो फेज डिफरेंस आ रहा है वो कुछ 30 डिग्री आ रहा है। हमने निकाला था, हमने निकाला था tan phi is equal to V L C R circuit में V L minus V C upon R से, ठीक है, वी आर से ये निकाला था ना। तो यहाँ से आप फाई की वैल्यू निकाल सकते हैं, फाई की वैल्यू 30 डिग्री आ रही है, तो वहां से एवरेज पावर हम जो है निकाल सकेंगे। क्लियर है? चलो इसके बाद हमें समझना है Choke Coil. अभी देखो Choke Coil क्या होता है, बहुत सिंपल सी बात है, आधी बात तो मैंने आपको बता ही दी है। Choke Coil कुछ नहीं होता, बहुत सिंपल सा अरेंजमेंट है। जैसे जैसे क्या होता है, अगर हम आ, सर्किट में, जैसे अगर हम एसी सर्किट में सिर्फ रेजिस्टेंस करंट को रोकने के लिए, करंट को कम करने के लिए रेजिस्टेंस का इस्तेमाल करते हैं, तो अभी आपने ये देखा कि प्योर रेजिस्टिव सर्किट में वोल्टेज और करंट सेम फेज में होते हैं, जिससे फाई की वैल्यू जीरो डिग्री बनती है, और पी एवरेज जो हम निकालते हैं वो कॉस जीरो रखने से हमारा जो एवरेज पावर जो आती है वो ज्यादा निकल के आती है। मतलब आप ये मान के चलिए अगर आप एसी सर्किट में सिर्फ रेजिस्टेंस का, प्योर रेजिस्टेंस का यूज करते हैं करंट को रोकने के लिए या कंट्रोल करने के लिए, तो ऐसे केस में क्या होता है, तो ऐसे केस में होता यह है कि जो पावर का कंजम्पशन है ये बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, पावर लॉस जो होता है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। तो इसका सॉल्यूशन क्या मिला, इसका सॉल्यूशन मिला कि भाई हमें ना एक Choke Coil इस्तेमाल करनी चाहिए। Choke Coil क्या होता है, Choke Coil सीधी सी बात है कि ये एक इंडक्टर है और इस इंडक्टर के अंदर करंट फ्लो हम कराते हैं। अभी होता क्या है, ध्यान से देखो, अभी होता क्या है, अभी ये वोल्टेज हमने ऑल्टरनेटिंग वोल्टेज दिखाने के लिए हम यहाँ पर ऐसा साइन बना देते हैं ऑल्टरनेटिंग वोल्टेज का। अभी होता क्या है, इस, इस इंडक्टर के अंदर एक सॉफ्ट आयरन की कोर को इंसर्ट कराया था। देखो सॉफ्ट आयरन एक फेरोमैग्नेटिक मटेरियल है। अभी क्या होता है, जैसे मान के चलो कि यहां पर ना, यहां पर जैसे मान के चलो होता क्या है कि अगर आप चाहते हैं कि करंट की वैल्यू ज्यादा रहे, समझना करंट की वैल्यू ज्यादा रहे, तो इसके ना अंदर एक स्लाइडर होता है। क्या होता है, स्लाइडर, स्लाइडर समझना। तो अभी क्या होता है, ये सॉफ्ट आयरन की कोर है, इसमें करंट को कंट्रोल कैसे करा जाता है, इस इंडक्टर के अंदर सॉफ्ट आयरन कोर को स्लाइड करके अंदर डाल के बाहर निकाल के, अंदर डाल के बाहर निकाल के, समझना। इससे क्या होता है सर, इससे होता है, देखो Choke Coil क्या है, इंडक्टर, इंडक्टर के अंदर क्या होती है, जब भी करंट चेंज होता है जब भी करंट चेंज होता है तो करंट से मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होता है, तो मैग्नेटिक फ्लक्स के चेंज होने से इसके अंदर एक ऑपोजिट करंट बनता है, है ना, जो कि मेन करंट को अपोज करता है। ऐसे होता है। हमेशा हमने सेल्फ इंडक्टेंस नहीं पढ़ा था कि एक इंडक्टर के अंदर जब करंट फ्लो होता है तो उस करंट की वैल्यू में बदलाव होने के कारण से मैग्नेटिक फील्ड बनती है, वो मैग्नेटिक फील्ड इसकी अदर टर्न से टकराती है और इस कॉइल के अंदर सेल्फ इंडक्टेंस होता है जो कि मेन करंट को अपोज करती है, है ना। तो अभी समझिए, अभी यही फेनोमेना बस यहाँ पे है, लेकिन होता क्या है, इसके अंदर हमने सॉफ्ट आयरन की कोर रखी। सॉफ्ट आयरन एक फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस है जो कि मैग्नेटिक फील्ड लाइन को कैच करता है, बहुत ज्यादा अट्रैक्ट करता है। तो मान के चलो हम करंट को बहुत ज्यादा अपोज कराना चाहते हैं, तो हम क्या करेंगे, हम चाहेंगे कि इसके साथ ज्यादा से ज्यादा जो है मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हो। तो ज्यादा से ज्यादा मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज कैसे होगा, जब हम इस सॉफ्ट आयरन कोर को बाहर या अंदर खिसकाएंगे, क्योंकि सॉफ्ट आयरन कोर ये मैग्नेटिक फील्ड को बहुत अट्रैक्ट करती है। क्लियर है? तो यहां से हम करंट की वैल्यू को कंट्रोल कर सकते हैं। मैं आपको एक एक शब्द पढ़ा के यहां पे बता देता हूं। An inductor that is used to control the current in AC circuit is called choke coil. Choke coil कुछ नहीं, सिंपल एक इंडक्टर है, एक वायर को ऐसे ऐसे घुमा दिया, उसके अंदर सॉफ्ट आयरन कोर को हमने इंसर्ट करा, वही कहलाता है choke coil. When soft iron core is slided in और आउट, जब सॉफ्ट आयरन कोर को अंदर या बाहर स्लाइड कराया जाता है तो उससे मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हो जाता है, और ऐसा करने से जो करंट है उसको हम अपनी कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं। अच्छा, अगर हम बात करें, क्योंकि देखो ऐसा, तो अगर हम इस केस में यहां पर यहां पर देखें एवरेज पावर कितनी हो जाएगी इंडक्टर वाले केस में, करंट और वोल्टेज के बीच में जो फेज डिफरेंस होता है वो 90 डिग्री होता है, तो एवरेज पावर कंजम्पशन जीरो हो जाएगा। तो प्रैक्टिकली प्रैक्टिकली जीरो नहीं होता, क्योंकि कोई भी कॉइल ऐसी है ही नहीं जिसके अंदर रेजिस्टेंस ना हो, तो उस रेजिस्टेंस के कारण भाई लॉस तो होता है, अदरवाइज फिर लाइट का बिल ही ना आता। ठीक है, लेकिन आप सोचें कि लेकिन आप सोचें कि थ्योरेटिकली पावर लॉस नहीं होता। क्लियर है? ठीक, तो यहां पर क्या लिखा है आगे, the current which flows in pure inductive circuit. तो भाई ऐसी सर्किट जिसमें पावर का लॉस ही नहीं हो रहा है थ्योरेटिकली, ठीक है, तो ऐसी सर्किट मतलब ऐसे करंट को हम क्या बोलेंगे, ऐसे करंट को हम बोलेंगे the current which flows in pure inductive circuit या pure capacitive circuit does not does not cause any power loss. बोला कोई पावर का लॉस नहीं करता, और ऐसे करंट को हम बोलते हैं वॉटलेस करंट। क्या बोलते हैं भाई, वॉट का लॉस नहीं कर रहा है, इसका मतलब वॉटलेस करंट। क्या बोला, वॉटलेस करंट। तो ये हो गई Choke Coil की कहानी। क्या हो गई, Choke Coil की कहानी हमारी जुबानी। बताओ जरा, क्या आपको ये कहानी मेरी जुबानी समझ में आई? ठीक है, जरूर से कमेंट करके बताना, जरूर से कमेंट करके बताना। सारा खेल मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होने का यहाँ पे। नेक्स्ट अभी हम आ जाते हैं और हम समझते हैं ट्रांसफॉर्मर। भाई ट्रांसफॉर्मर बड़ी सिंपल सी कहानी है, जरा आप ट्रांसफॉर्मर को समझिए। देखो क्या होता है एक्चुअल में कि ट्रांसफॉर्मर एक ऐसा डिवाइस है जिसका काम होता है ऑल्टरनेटिंग वोल्टेज को बढ़ाना या घटाना। जैसे मैंने आपको आज शुरुआत में बताया था कि ये मेरे पास चार्जर है जो कि अभी भी यहीं पड़ा हुआ है। ये एक्चुअल में क्या है कि बोर्ड से, मेन सर्किट से 220 वोल्ट का करंट आ रहा है। कितना आ रहा है? 220 वोल्ट का करंट आ रहा है, 220 वोल्टेज आ रहा है, ठीक है। लेकिन मेरे मोबाइल में 220 वोल्ट जाएगा तो खराब हो जाएगा, मैं नहीं चाहता मेरा मोबाइल खराब हो, इसलिए मैंने इसमें एडेप्टर लगाया है। एडेप्टर लगाया है, ये इसका दो काम है। इसके अंदर ट्रांसफार्मर लगा है जो 220 वोल्ट को मेरे मोबाइल के 8 या 12 वोल्ट में कन्वर्ट करता है, है ना। तो बस यही मेन पॉइंट अभी हमें पकड़ना है कि ट्रांसफार्मर ऐसा डिवाइस है जो कि ऑल्टरनेटिंग वोल्टेज को कम या ज्यादा कर सकता है, ठीक है। तो दो टाइप के ट्रांसफार्मर होते हैं, दो टाइप के ट्रांसफार्मर होते हैं। अगर हमें वोल्टेज बढ़ाना होता है तो उसके लिए यूज होता है स्टेप अप ट्रांसफार्मर, ठीक है। और वोल्टेज अगर कम करना होता है तो उसके लिए यूज होता है स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर। तो सर ट्रांसफार्मर में क्या-क्या होता है थोड़ा सा हमें विस्तार से बताइए। तो देखो ट्रांसफार्मर में कुछ भी नहीं होता। आप ऐसे मान के चलें कि ट्रांसफार्मर में ये इस तरह से सॉफ्ट आयरन की कोर का इस्तेमाल करा जाता है, मतलब सॉफ्ट आयरन से बनी हुई इस तरह से प्लेट्स का इस्तेमाल करा जाता है। फिर से सवाल ये आता है सर सॉफ्ट आयरन का ही क्यों? सॉफ्ट आयरन एक फेरोमैग्नेटिक मटेरियल होता है, ये मैग्नेटिक फ्लक्स में का लॉस नहीं होने देगा, ये मैग्नेटिक फील्ड को ज्यादा से ज्यादा पकड़ के रखेगा, होल्ड करके रखेगा, ठीक है। अब इस ट्रांसफार्मर के अंदर दो कॉइल होती हैं, दो कॉइल होती हैं, इसको हम कहते हैं प्राइमरी कॉइल और इसको हम कहते हैं सेकेंडरी कॉइल, ठीक है। अगर मुझे, अगर मुझे सेकेंडरी, मतलब इसको हम बोलते हैं सेकेंडरी कॉइल, अगर मुझे वोल्टेज बढ़ाना है तो सेकेंडरी में नंबर ऑफ टर्न्स को बढ़ा दूंगा, अगर मुझे वोल्टेज कम करना है तो सेकेंडरी में नंबर ऑफ टर्न्स को कम कर दूंगा। तो आप यहां पर अगर देखें, आप यहां पर देखें स्टेप अप ट्रांसफार्मर में सेकेंडरी में नंबर ऑफ टर्न्स ज्यादा होते हैं और प्राइमरी में कम होते हैं। स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर में क्योंकि डाउन करना है ना वोल्टेज डाउन, तो सेकेंडरी में जो टर्न्स होंगे वो कम होंगे और प्राइमरी में ज्यादा होंगे। क्लियर है, बात समझ में आ रही है? तो ये कैसा ट्रांसफार्मर हो गया, ये नंबर ऑफ टर्न्स इसमें प्राइमरी में ज्यादा है और सेकेंडरी में कम है, सेकेंडरी में कम, आउटपुट में कम, मतलब ये स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर हो गया। क्या हो गया? Step down transformer. समझना बात को। अभी होता क्या है कि ये मेरे पास इस तरह से इनपुट वोल्टेज कुछ आया, अब इनपुट वोल्टेज आएगा, अब समझना इनपुट वोल्टेज आएगा, अभी क्या होगा कि इस वोल्टेज, जब ये करंट इस सर्किट में फ्लो होगा, इस कॉइल में, प्राइमरी कॉइल में फ्लो होगा, तो भाई ये क्या बनाएगा, ये ऑल्टरनेटिंग मैग्नेटिक फील्ड बनाएगा। ये ऑल्टरनेटिंग मैग्नेटिक फील्ड जाके ये सेकेंडरी टर्न से कनेक्ट होगी। सेकेंडरी टर्न का जब मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा तो फिर क्या होगा, तो इस कॉइल में ईएमएफ इंड्यूस होगा। ईएमएफ इंड्यूस होगा मतलब इसमें भी वोल्टेज बन जाएगा, ठीक है। अब जरा सोचो, हमने टर्न्स को कम कर दिया, इसका मतलब है कि कम फ्लक्स चेंज हो रहा है, देखो फ्लक्स का फॉर्मूला होता है ना एन बी ए। अगर हमने नंबर ऑफ टर्न्स को कम कर दिया तो अब कम फ्लक्स चेंज होगा, कम फ्लक्स चेंज होगा मतलब कम वोल्टेज बनेगा। तो इस तरीके से इसके अंदर ये मैग्नेटिक फ्लक्स के चेंज होने से इसके अंदर म्यूचुअल इंडक्शन के कारण ईएमएफ इंड्यूस होता है। तो हम बोलते हैं कि भाई इसके अंदर भी वोल्टेज आ चुका है। फिर हम कोई भी डिवाइस वगैरह चला सकते हैं और वोल्टेज जो है अब हमें कम मिलेगा। बताओ जरा, क्लियर है? तो ये जो ट्रांसफार्मर है ये किस प्रिंसिपल पर बेस्ड है? तो आंसर है it is based on mutual induction. It is based on on mutual induction. ये म्यूचुअल इंडक्शन के प्रिंसिपल पर बेस्ड है, म्यूचुअल इंडक्शन के प्रिंसिपल पर बेस्ड है, ठीक है। अब देखो, अब इसमें क्या होता है ना, इसमें कुछ पॉइंट्स हैं, कुछ बातें हैं जो आपको समझनी चाहिए। जैसे कि मान के चलते हैं इसमें कुछ पॉइंट्स, इसमें कुछ जरूरी बातें हैं। जैसे आप ये देख रहे हो कि हमने जो है ये जो शीट्स यूज करी हैं ये लेमिनेटेड कोर के फॉर्म में है। लेमिनेटेड मतलब हमने इसको पीसेस में, पतली पतली स्ट्रिप में यूज करा है। एक पूरा का पूरा एक बंडल भी तो ले सकते थे सॉफ्ट आयरन का, तो वो क्यों नहीं लिया? वो इसलिए नहीं लिया, आपने पढ़ा है एडी करंट, शायद वो पिछले साल था। तो एक्चुअल में क्या होता है कि जब किसी जब किसी आ, जब किसी मेटेलिक पीस से मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होता है तो उसके अंदर एडी करंट बनते हैं। एडी करंट का मतलब है उसके अंदर हीट लॉस होता है। मैग्नेटिक फ्लक्स का उसके अंदर क्या होगा? हीट लॉस होगा, एनर्जी का लॉस होगा। बात समझ में आ रही है? तो यहां पर एडी करंट लॉसेस से बचाने के लिए यहां पर इसको लेमिनेट करा जाता है, है ना। बस यही तो बात है कि एडी करंट आपके सिलेबस से हटा दिया था, हम पढ़ा दें तो आप कमेंट सेक्शन में चिल्लाओगे कि जरा आपने ज्यादा पढ़ा दिया, और ना पढ़ाएं तो फिर आगे वाले आने वाले टॉपिक्स में फिर जरूरत पड़ जाती है, ये दिक्कतें होती हैं फिर, ठीक है ना। चलो, तो मैं अभी उम्मीद करूंगा कि आप एक बार फिर से मेरी बात को समझने की कोशिश करेंगे। अगर मैं पूरा का पूरा एक पीस लेता हूं तो उसमें क्या होता है, एडी करंट ज्यादा बनते हैं। एडी करंट जैसे नॉर्मल एक वायर में फ्लक्स चेंज होने से करंट बनता है ना, ठीक है, जो कि मेन करंट को अपोज करता है, हाँ आप समझिए। इसी तरीके से अगर हमारे पास कोई वायर नहीं है, कोई एक पूरी शीट है, तो इसके अंदर भी करंट बनेगा, लेकिन इसके पास प्रॉपर पाथ नहीं है, तो इसके अंदर जो करंट बनता है ये बनता है इस तरह से सर्कुलर लूप के फॉर्म में, इसको हम बोलते हैं एडी करंट, ठीक है। तो हम चाहते हैं कि करंट जो है इस एडी करंट को रेजिस्टेंस मतलब रुकावट मिले, इस एडी करंट को सीधा सीधा रास्ता ना मिल जाए, तो हम एक वो पूरा जो बंडल जो होता है ना उसको पीसेस के फॉर्म में डिवाइड करके ऐसे चिपका देते हैं। समझ में आई बात? तो इसलिए हम इसको लेमिनेटेड कोर में यूज, लेमिनेटेड मतलब टुकड़ों में यूज करते हैं, ताकि इसके अंदर एडी करंट कम से कम बने और एनर्जी का लॉस कम से कम हो, ठीक है। बाकी कुछ लॉसेस को रोकने के, जैसे इसके अंदर लॉसेस, एक तो एडी करंट लॉस हो गया, दूसरा मैग्नेटिक फ्लक्स लीकेज होता है कि भाई हंड्रेड परसेंट मैग्नेटिक फील्ड पूरी तरह से यहां से जो बन रही है वो यहां तक नहीं पहुंच सकती, कुछ एयर में भी लीकेज हो जाती है। लेकिन इसका सबसे बेस्ट सॉल्यूशन क्या है? बेस्ट सॉल्यूशन इसका होता है कि भाई आप सॉफ्ट आयरन कोर का इस्तेमाल करें ताकि ताकि जो सबसे ज्यादा से ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड लाइन को अट्रैक्ट कर पाए और लीकेज कम से कम हो। और इसका एक और जो तरीका होता है वो क्या होता है, वो ये होता है कि आप इनको ऐसे रखें कि दोनों कॉइल्स एकदम पास पास में हो ताकि ये लॉसेस वगैरह कम हो। इसमें कुछ लॉसेस जैसे कि आ, जैसे कि हीटिंग लॉस होता है, भाई अब करंट फ्लो होगा तो हीटिंग तो होगी होगी, ठीक है। इसके अलावा इसमें कौन से लॉस होते हैं, इसमें होते हैं हमिंग लॉसेस, साउंड वगैरह, ये लॉसेस वगैरह होते रहेंगे, ठीक है। बिन बनाने की इनकी जो आवाज़ है वो आती ही रहेगी, ठीक है। तो कुछ लॉसेस हैं, ठीक। आप इसके बारे में थोड़ा सा और पढ़ सकते हैं आपकी बुक में डिटेल में, बाकी सारी चीजें आ जा नहीं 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 मैं आपको कुछ और बताना चाहता हूँ, उसमें बहुत जरूरी चीज जो रह गई है, क्या रह गई है इसमें जरूरी चीज, आप जरा यहाँ पे देखिए। तो देखो एक Transformer के अंदर हमेशा याद रखो, Transformer कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी पर डिपेंड करता है। तो हमेशा याद रखिए जो जैसे जो भी पावर इनपुट होती है ये वोल्टेज को चेंज करता है लेकिन पावर को सेम रखता है। तो इनपुट पावर और आउटपुट पावर ये हमेशा सेम रहने वाला है। इनपुट पावर और आउटपुट पावर हमेशा सेम रहने वाला है, आप इसको चीज को याद रखें। भले ही देखो जैसे इनपुट पावर क्या है, वोल्टेज इनपुट, जैसे मान के चल सकते हो सेकेंडरी, ये प्राइमरी है तो primary voltage into input voltage, secondary voltage into secondary current. बात समझना। अभी आप यहां पे देखो कि Transformer भले ही वोल्टेज को बहुत चार गुना ज्यादा बढ़ा दे, Transformer भगवान है क्या, है क्या नहीं? ये क्या करता है, Transformer भगवान थोड़ी ना है। अगर इसने वोल्टेज को बढ़ा दिया, आपने नंबर ऑफ टर्न्स इसमें बहुत ज्यादा लगा दिए तो वोल्टेज बढ़ जाएगा। अगर इसने वोल्टेज को बढ़ा दिया तो करंट को कम करना पड़ेगा। एनर्जी कंजर्वेशन का प्रिंसिपल ये कहता है भाई साहब, ठीक है। तो आप यहां पर समझिए, आप यहां पर समझिए कि मैं आपसे कह रहा हूं कि यहां पर क्या है, यहां पर क्या है कि VP into IP is equal to is equal to VS into IS, ठीक है। तो आप यहां पर समझिए कि अगर मैं यहां पर बताना चाहता हूं आपको वोल्टेज का रेशो, तो VS upon VS upon IS, sorry VS upon VP अगर मैं करूंगा और तो यहां पर क्या हो जाएगा, IP अपॉन IS, क्या हो जाएगा, IP अपॉन IS, ऐसे हो जाएगा। तो आप यहां पे देखिए करंट और वोल्टेज एक दूसरे के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। अच्छा, यहां पर देखो आप जितने गुना वोल्टेज को बढ़ाना या घटाना चाहते हैं वो कैसे पता पड़ेगा अपन को, NS अपॉन NP से। इसका मतलब यह है कि मान के चलो कि प्राइमरी में सेकेंडरी में अगर सेकेंडरी में अगर 100 टर्न्स हैं और प्राइमरी में अगर ऐसे मान के चलो ऐसे मान के चलो प्राइमरी में अगर 25 टर्न्स हैं और सेकेंडरी में आपने अगर 100 टर्न लगा दिए तो इसका मतलब ये हो गया, इसका मतलब ये हो गया कि अगर आप यहां से N S upon N P करते हैं तो ये आता है हंड्रेड बाय फोर। इसका मतलब ये हो गया कि नंबर ऑफ टर्न्स आपने सेकेंडरी में बढ़ा दिए ना, कितने गुना बढ़ा दिए आपने, चार गुना बढ़ा दिए, आपने चार गुना बढ़ा दिए। देख रहे हो एन एस बाय एनपी की वैल्यू कितनी आई, फोर। तो इसका मतलब है चार गुना वोल्टेज बढ़ जाएगा और चार गुना करंट कम हो जाएगा। तो N S upon N P क्या है, इसको हम बोलते हैं ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो। क्या बोलते हैं, ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो। मतलब वोल्टेज को कितने गुना बढ़ाया जा सकता है, कितने गुना कम कराया जा सकता है, ये हमें नंबर ऑफ टर्न्स का डिवाइड करके पता पड़ जाता है। बहुत सिंपल सी बात है। तो ये हमारा हो गया Transformer. मुझे उम्मीद है आपको इसके बारे में चीजें समझ में आई होंगी, ठीक है। तो चार गुना वोल्टेज बढ़ गया सेकेंडरी में, चार गुना करंट कम हो जाएगा सेकेंडरी में, ये बात आप याद रखेंगे। क्लियर है? अच्छा, अभी हमें पढ़ना है Alternating current. क्या पढ़ना है? Alternating current. तो Alternating current के लिए आप याद रखें फ्लेमिंग का right hand rule, Fleming sorry AC current generator, ठीक है। एक्चुअल में ये हमारा टॉपिक है कि Alternating current जनरेटर कैसे काम करता है, आप इसको समझिए जरा। तो इसके लिए हमें समझना होता है Fleming right hand rule, Fleming का राइट हैंड रूल हमें समझना है। ध्यान देंगे जरा, फ्लेमिंग का राइट हैंड रूल क्या कहता है, इस पर थोड़ा सा हम ध्यान देंगे कि फ्लेमिंग के राइट हैंड रूल में ये देखो, थंब जो होता है, थंब, हमारे राइट हैंड का जो थंब है वो बताता है मोशन ऑफ कंडक्टर। क्या बताता है? मोशन ऑफ कंडक्टर। ध्यान देंगे। उसके बाद हमारे राइट हैंड की जो फिंगर है, फोर फिंगर, ये बताएगी मैग्नेटिक फील्ड। और जो हमारी मिडिल फिंगर होगी, मिडिल फिंगर ये बताएगी इंड्यूस्ड करंट की डायरेक्शन, इंड्यूस्ड करंट की डायरेक्शन। ये तीन चीजें मैंने लिख दी हैं। देखो, अगर हम बात करें कि Alternating current जनरेटर या एसी जनरेटर कैसा होता है, तो बहुत सिंपल सी बात है। देखो इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर यहां पर दो मैग्नेटिक पोल्स होते हैं, ये नॉर्थ पोल हो गया और ये साउथ पोल हो गया। इसके अंदर एक कॉइल होती है। जब भी हम इस कॉइल को इस तरह से घुमाते हैं, कॉइल को घुमाया, देखो कॉइल को घुमाना तो पड़ेगा ही, तो जब भी हम इस कॉइल को घुमाते हैं तो इस कॉइल को घुमाने से मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होता है। आप समझिए कि मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होता है तो ईएमएफ इंड्यूस होता है। मैग्नेटिक फ्लक्स तीन चीजों पर डिपेंड करता है, N B A cos theta, ठीक है। ध्यान दो जरा। तो नंबर ऑफ टर्न्स हम चलती कॉइल में बदल नहीं सकते, मैग्नेटिक फील्ड बदल नहीं सकते क्योंकि पोल्स फिक्स हैं। इसके अलावा एरिया ऑफ कॉइल बदल नहीं सकते, तो बदलता क्या है फिर? एरिया बदलता है। क्या बदलता है? एरिया बदलता है। ध्यान देंगे जरा, क्या बदलता है? एरिया बदलता है, ठीक है। ध्यान दो जरा, ध्यान दो। तो अभी इस कॉइल के अंदर, मतलब इसके अंदर कनेक्शन कैसा होता है कि ये हमारे पास ये इस तरह से कॉइल है, ठीक है।
और यहां पर ना हमारे पास कनेक्टेड होती हैं ऐसे स्लिप रिंग। क्या कनेक्ट होती है? स्लिप रिंग। ये स्लिप रिंग्स है और ये रेजिस्टेंस लगी होती है। देखो बहुत सिंपल सी बात है, एक्चुअल में क्या होता है, जैसे मान के चलो अगर मैंने किसी जनरेटर को या किसी कॉइल को ऐसे घुमाया, अब मैं घुमाऊंगा तो एंगल बदलेगा इस कॉइल का और मैग्नेटिक फील्ड का। अगर एंगल बदलेगा तो फिर वहां पर ऑब्वियस सी बात है फ्लक्स चेंज होगा, फ्लक्स चेंज होगा तो ईएमएफ इंड्यूस होगा, उससे करंट बनेगा। ठीक है, बस वही चीज मुझे समझनी है, यही। तो एसी जनरेटर का जो बेसिक प्रिंसिपल है that is based on electromagnetic induction. ठीक है, अभी ध्यान देना कि इसके अंदर करंट कैसे किस डायरेक्शन में इंड्यूस होता है। देखो सिंपल सी बात आप यहां पे समझो कि अगर मैं अगर मैं ऐसा कहता हूं कि इस कॉइल को मैं सिंपल सिंपल दो वायर से कनेक्ट कर देता हूं, ऐसे दो वायर से ऐसे कनेक्ट कर देता हूं, ये रेजिस्टेंस लगा दी, कोई भी डिवाइस हो सकता है। अब मैं इस कॉइल को अगर घुमाऊंगा, कॉइल को घुमाऊंगा ताकि इसके अंदर ईएमएफ इंड्यूस हो जाए, तो फिर ये रेजिस्टेंस भी तो घूमेगी, साथ में वायर भी तो घूमेगा, तो फिर ये तो सिस्टम खराब हो गया। तो हम चाहते हैं तो हम चाहते हैं कि भाई कुछ ऐसा हो जाए कि रेजिस्टेंस, ये बाहर वाली रेजिस्टेंस ना घूमे। तो इसलिए हमने क्या करा, इसलिए हमने बहुत सिंपल सा काम करा कि भाई यहां पर ना जुगाड़ कर दी। क्या जुगाड़ कर दी कि यहां पर हमने लगा दी स्लिप रिंग। क्या लगा दी? स्लिप रिंग लगा दी। स्लिप रिंग क्या होता है? स्लिप रिंग मतलब इस पे जो वायर है, एक्सटर्नल जो सर्किट है स्लिप होती रहे, खिसकती रहे, मतलब बस टचिंग कांटेक्ट में आए, स्लिपिंग कांटेक्ट में आए, मतलब कुछ इस तरीके से कि अभी क्या होगा, सिर्फ ये कॉइल घूमेगी और इसके साथ ये स्लिप रिंग घूमेगी और ये बस कनेक्ट ऐसे कॉइल, ये ये वाली सर्किट देख रहे हो, ये, ये ऐसे कनेक्ट है और ये स्लिप रिंग ऐसे इस पे घिस रही है, ऐसे ऐसे घूम रही है, इस तरीके से ऐसे घूम रही है, ऐसे पूरे चक्कर के बाद ऐसे घूम रही है। तो इसका मतलब है ये स्लिपिंग कॉन्टेक्ट में है, जो भी करंट बनेगा इसके अंदर ऐसे फ्लो होगा। ठीक, अब करंट की डायरेक्शन के बारे में थोड़ा सा समझ लेते हैं। तो मेरे पास ना यहाँ पर एनसीईआरटी की बुक रखी है, मेरे पास यहाँ पर एनसीईआरटी की बुक रखी है, मान के चलो। देखो अभी इसमें किस डायरेक्शन में करंट फ्लो होगा ये समझना, ध्यान से देखना। ये मेरे पास सर्किट है, तो इसमें ना मैं कहता हूं कि ये वाला सिर्फ एक कंडक्टर को देखो, सिर्फ एक कंडक्टर मान के चलो ये ना ऐसे रखी हुई है, ये कॉइल ऐसे रखी है, इसमें चार साइड है, चारों को नहीं देखना अपन को, कंफ्यूज हो जाओगे। चार साइड है, चारों को मत देखना। मैं आपको बता रहा हूं कि जनरेटर कैसे एसी करंट को बनाता है, कैसे ऑल्टरनेटिंग डायरेक्शन में करंट बनाता है। तो हमने क्या देखा कि थंब क्या बताएगा, मोशन ऑफ कंडक्टर। ठीक, थंब बताएगा मोशन ऑफ कंडक्टर। मान के चलो ये कॉइल ऐसे है, ठीक, कॉइल ऐसे है। अब ये कॉइल घूमते हुए पहले ऊपर आई, कैसे आई, ऊपर आई। तो मैं क्या करूंगा, अपने राइट हैंड के थंब को ऊपर रखूंगा, ऐसे ऊपर रखूंगा, ऐसे ऊपर रखूंगा। मैग्नेटिक फील्ड नॉर्थ से साउथ जा रही है, मतलब इस साइड। तो देखना जरा, तो ऐसा कुछ हो रहा है, कि ये वाली नीचे वाली साइड देखो, ये ऊपर की साइड आ रही है, ऊपर की साइड ये कंडक्टर ये ऊपर की साइड आ रहा है, तो राइट हैंड का थंब ऊपर की साइड, मैग्नेटिक फील्ड इस साइड है, तो मेरी जो मिडिल फिंगर है, ये वाली जो फिंगर है, ये कहां जा रही है, अंदर की साइड। इसका मतलब ये हुआ कि अभी करंट इनवर्ड डायरेक्शन में फ्लो होगा इस वाले में, ठीक है, जब तक ये ऊपर जा रहा है। अब इसी कंडक्टर को देखो, अब ये नीचे जा रहा है, नीचे जा रहा है, नीचे जा रहा है, नीचे जा रहा है, तो जब ये कंडक्टर नीचे जा रहा है तो मेरा थंब नीचे, मैग्नेटिक फील्ड इसी नॉर्थ टू साइड डायरेक्शन में, और मिडिल फिंगर बाहर। मिडिल फिंगर बताता है डायरेक्शन ऑफ इंड्यूस करंट। तो पहले जब ये वाला, ये वाला जो कंडक्टर है जब ये ऊपर जा रहा था तो मैग्नेटिक तो करंट जो है वो इनवर्ड इंड्यूस हो रहा था। जब ये कंडक्टर नीचे जा रहा है तो करंट आउटवर्ड इंड्यूस हो रहा है। बात समझ में आई? तो इस तरीके से हम ये देखते हैं कि किसी भी एक साइड को पकड़ लो भाई, पहले मान के चलो इसमें इनवर्ड फ्लो हुआ तो इन सभी में तो इन सभी में जाएगा ना ऐसे ऐसे। फिर अगली हाफ साइकिल में क्या हुआ, अगली हाफ साइकिल में जब ये ये ऊपर वाली साइड ये नीचे को गई तो फिर ऑपोजिट डायरेक्शन में करंट फ्लो हुआ। तो इस तरह से जो करंट है ये ऑपोजिट डायरेक्शन में एक साइकिल में आप ये देखते हैं कि भाई दो बार इसकी डायरेक्शन बदल जाती है, एक बार कॉइल ऊपर जाएगी, एक बार कॉइल नीचे जाएगी। और इसका जो मैग्नीट्यूड होता है करंट इंड्यूस करने का, ये मैग्नीट्यूड क्या है भाई, I is equal to I naught sine omega t, ठीक है। और E क्या है, या ईएमएफ की बात करें तो E naught sine omega t। तो भाई बताइए जरा कि कब कब मैक्सिमम और मिनिमम करंट हमें मिलेगा। तो जब ओमेगा टी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 90 डिग्री हो जाएगी, मतलब जब plane of coil magnetic field के पैरेलल होगा तो थीटा के पैरेलल कह रहा हूं, plane of coil, plane of coil magnetic field के कैसे होगा, पैरेलल होगा। तो यहां पे फ्लक्स मैक्सिमम चेंज होगा कि मिनिमम, ध्यान से देखो जरा भाई, फ्लक्स का फॉर्मूला क्या होता है, फ्लक्स का फॉर्मूला होता है N B A cos theta. Theta किस किस के बीच का एंगल है, बी वेक्टर और ए वेक्टर। तो अभी आप ये देखो, अभी आप यहां पे देखना कि जब जब कॉइल जो है मैग्नेटिक फील्ड के पैरेलल होगी तो एरिया वेक्टर और मैग्नेटिक फील्ड का एंगल 90 डिग्री बनेगा, 90 डिग्री बनेगा। तो ऐसे केस में जो फ्लक्स है वो मैक्सिमम चेंज हुआ, जहां पर फ्लक्स मैक्सिमम चेंज हो रहा है वहीं पर वहीं पर क्या हो रहा है, वहीं पर आपको करंट जो है मैक्सिमम जो है मिलेगा। क्लियर है? तो इस तरह से आप करंट कब मैक्सिमम होगा कब मिनिमम होगा ये सारी बातें बता सकते हैं। वीडियो का टाइम का, काफी बड़ा हो गया है, करीब चार घंटे की वीडियो मेरे हिसाब से हो चुकी है, इसलिए थोड़ा सा मैंने इसको शॉर्ट रखा। काम की बातें इसमें मैंने आपको सारी बता दी हैं, तो उम्मीद करूंगा यह आपको समझ में आया होगा। और इस वीडियो के लिए बस इतना ही रखूंगा। अगर आप चाहते हैं कि आप फिजिक्स में बहुत अच्छा स्कोर करें तो आप जो बुक है हमारी उसको भी ऑर्डर कर सकते हैं, इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, जरूर से आप ऑर्डर करें। और इस चैप्टर के जो सभी जो नोट्स हैं वो आप डाउनलोड कर सकते हैं टेलीग्राम चैनल से। टेलीग्राम चैनल आप सभी को मिल जाएगा Abhishek Sahu sir Physics के नाम से, तो जहां से आप जो है इसको ज्वाइन करें।
और जो एक लाख से ऊपर बच्चे हो चुके हैं आप भी उनके साथ ज्वाइन हो जाएं। आप बस एक काम कर सकते हैं कि जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतना बढ़िया होगा आपके लिए। तो कमेंट सेक्शन में मैं जानना चाहूँगा कि ये जो मेरी चार पाँच घंटे की मेहनत है, क्या ये आपके काम आ पाई, ये वीडियो आपकी कितनी हेल्प कर पाई, ज़रूर से मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। आज के लिए, अभी के लिए बस इतना ही। मिलेंगे आपसे बहुत ही जल्द नेक्स्ट वीडियो के साथ, जिसमें हम पढ़ेंगे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। तो अभी के लिए बस इतना ही। Thank you so much guys, thanks a lot, see you again in the next video, thank you.